नमस्कार मैं आसीज पाठक आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार परिक्षा प्लस में सभी लोग एक बाद जोड़दार तरीके से सेसर कर दें शेयर कर दें मैं लाइफ आ चुका हूँ सभी लोग एक बाद शेशन को सेयर करिये महाकाल का नाम लेकर एक बाद सभी लोग जल्दी से सेयर करिये शेशन को फिर आज इकदम धुआधार क्लास होगी कंप्यूटर के MS Office Suit का खात्मा होगा तो जो भी बच्चे JCA का एक्जाम द के सितंबर में 26-27 को एक्जाम डेट दे के आप लोगों को एकदम आश्चर चेकित कर दिया है तो आपको इसमें क्या करना है कि एक स्टेटेजी अपनाना है और उसी स्टेटेजी से आपको तयारी करना है कि जो कंप्यूटर है क्योंकि यहां कंप्यूटर को यह वालों के लिए है उतना ही यूपी पीसीर वालों के लिए तो एक बार सभी लोग सेशन को जरूर सेयर करिए हमीशा जी गुडिवनिंग मिश्टर नायक सर कंप्यूटर मस्त करा दो उसके यह निश्चिंत रहो पूरे एसाई वालों से पूछ लेना रिपोर्ट एकदम सही मिलेगी पूरे पूरे और पूरे वह देखके गए तो उनका पूरा का पूरा और कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ी थी तो मागाल का नाम लोग एक बार सब लोग सेहर करो और पहला प्रशन आपके स्क्रीन पर आ रहा है इसका आंसर कमेंड करिए क्या साही होगा Which of the following best describe the MS Word software इसमें से सबसे best तरीका क्या है MS Word को describe करने का जल्धी रता हो निमलिकित में से कौन सा MS Word Software को सबसे अच्छा उडन करेगा ठीक है मादेओ का नाम लो नहीं आपार हो जाएगी कितना भी समस्या हो strategy अपना हो अच्छी कि इस 25 question में मुझे किसी हालत में 23 plus करना है क्या करना है 23 plus करना और English में कितना करना है आपको कम से कम जो 50 question है 46 plus करना है इसमें इंगलिस में यही दिलाएगा selection चलो बहुत बढ़ी अस्था बोल रहें word processor होगा एकदम जहीं सी बाद firmware क्या होता है firmware एक प्रकार का software होता है ठीक है जो आपके hardware के साथ जैसे mouse है तो mouse के अंदर उसका software परा होता है उसको कैसे function करता है तो ऐसे software को firmware काते है जो hardware के साथ होते हैं embedded होते हैं इसको firmware काते है तो यहां इसका क्या होगा GUI होगा sorry word processor होगा GUI का मतलब क्या graphical user interface based operating system जैसे आपका windows है यह सभी आपके क्या है graphical है हाँ रोम हुआ यहां देको system software system software में operating system आ जाता है ठीक है और क्या utility software आ जाता है ठीक है compiler होगे interpreter होगे loader होगे linker होगे सब किसके है system software के part है MS Excel का यह प्रस्ण है आपका कि इसका solution क्या होगा अगर MS Excel का यह formula लिखा हुआ है किसी में तो इसको कैसे solve करोगे सब divide का है तो जब equal priority होती है तो हम कैसे solve करते हैं question left to right करते हैं तो एक बार सभी लोग share करो English GS aptitude मिला कर एक cut up बनेगी computer की अलब cut up clear करनी पड़ेगी फिर overall दोनों mix की जाएगी share करो share करो बुना बोले एक class पढ़लो और तेजी से answer भी बताओ 64 होगा हमकूर भीम बता रहें D C answer वागीज जी बता रहें और सभी लोग note करते रहना कितना सही कर रहे हो आज 4 बता रहें I use जी C R I maximum बच्चों के C R A कुछ लोग 64 पे जा रहे है 256 को 8 से divide करोगे कितना आएगा 8 3 के 24 और 8 दुनी 16 32 आएगा 32 divided by फिर 4 करोगे तो कितना आएगा 4 बते 32 आठ फिर 8 divided by 2 करोगे तो कितना आएगा 4 तो last में answer कितना आएगा 4 आएगा भाई ऐसे divide करते चलेंगे एकदम 4 वाले एकदम सही होते हैं C वालोग मिलता है हमारे तरफ से इनाम की सबका सेलेक्शन होगा अगला प्रस्ण यह रहा Which of the following function की Can be used Edit as cell on MS Excel यह मैंने आपको पढ़ाया है और question भी कराया है कि अगर Excel का cell है इस cell को अगर edit mode में करना है तो हम function के किस की से कर सकते हैं बहुत बढ़े आयूस, शुभाम, शचीन, राहूल, शिमरन, शुभाम, शचीन, अवनाश, अंकूर, प्रदुमन, शचीन, सिव सब एक ही repeat हो रहा है F2 function की क्या किसलिए होता है F7 किसलिए होता है Spelling के लिए होता है Gramatical के लिए होता है और F2 किसके लिए होता है F2 जो होता है वो edit के लिए होता है C answer एकदम जबरदस तरीके से सही answer है आप सभी का C answer एकदम सही है ठीक है anchor cell के लिए होता है anchor cell के लिए आपका क्या होता है F4 होता है MS Excel workbook must contain जो workbook होता है आपका खुला होता है at least कितने worksheets कम से कम कितना worksheets contain कर सकती कम से कम बोला है कम से कम कितना worksheets contain कर सकती है नहीं three worksheets तो by default होता I use language पे जाना must contain at least at least मतलब कम से कम हाँ बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत जबरदस्त एक होगा कम से कम एक तो रहेगा ही रहेगा इसका answer by default तीन होते हैं ठीक है आ जाओ which of the following statement is true यह सभी previous year question है कौन से statement true है in MS word a text cannot be both italized and bold italic हो सकता है cannot be both italic और bold नहीं हो सकता है in MS word a text cannot be font size less than art बोल आया कि font size किसी भी font का art से कम नहीं हो सकता ऐसा होता है क्या जल्दी से बताओ इसका सही जबाब क्या होगा अगर हम कहें बात तो यह थोड़ा सा question बिवादित तरीके पर जाएगा बतलब कि कुछ इसमें अलग होगा क्यों क्योंकि अगर जो आपका drop down वाला होता है format जो command group है आपका font का उसमें जो आप font बे जाओगे तो minimum जो आता है आपका 8 होता है और maximum जो होता है वो बात्तर होता है जो यह drop down वाला होता है ठीक है लेकिन आप manually उसको 1 font size हो सकता है 1 हो सकता है 2 हो सकता है ठीक है minimum 1 size हो सकता है font का तो यहां बोला है 8 से less than 8 नहीं होगा होगा क्यों नहीं होगा ना तो पहला ना तो दूसरा लेकिन हमें इसको सोचना ऐसा है कि जो formatting type का होता है उसमें कि 8 से कम जो है नहीं जाता है उसमें तो उसके recording देखें तो ये आपका second सही हो जाएगा लेकिन ये depend करता है देखो ये आया हुआ question है इसलिए मैं इसका answer बता रहा हूँ आयोग ने इसका answer माना था only second क्योंकि इसने ये बताया नहीं clear नहीं किया कि वह font size क्या है यहां वाला ड्रॉप डाउन वाला है या manually है तो हम इतना मान के चलेंगे जो हमें दिखता है 8 और 72 उससे कम नहीं कर सकते लेकिन यह actually हो सकता है यह गलत है statement ठीक है बोथ रांसर एकदम सही होगा इस पर objection भी डेली पुलिस का यह question है डेली पुलिस में आया हुआ question है SSC के जवारा जो कराये जाता है गलत नहीं हो कोई भी लेकिन मेरे हिसाब से यह विबादित है इस पर मार्क मिलना चाहिए सबको चलो कि आयोग के आंसर की में बोला गया था कि सिकेंड सही है only second लेकिन आप जब मेरे हिसाब से यह दोनों होना चाहिए क्योंकि यहां जिक्र नहीं किया गया है इसलिए मैंने आपको बता दिया what is the keyboard shortcut to select all content of a document in MS Word MS Word में सभी document के जो भी आपके हैं उसको select करने के लिए कौन सा shortcut की use करते हैं एक बाद सभी लोग share करो जोड़दार तरीके से बाई यह तो एकदम simple है सभी के answer आ जाने चाहिए इसमें तुम लोग के गलत नहीं होना चाहिए पूरा select करने के लिए क्या दवाते हो इसका answer तो एकदम आसानी से दुभाई है हाँ यह तो एकदम रटा होना चाहिए control A से हम कोई भी चीज पूरा select कर लेते हैं ऐसी छोटी गलतियां करोगे तब तो दिक्कत हो जाएगी तो यह गलतियां नहीं होना चाहिए control A, control C से copy होता है which of the following is not a valid paragraph alignment in MS Word MS Word में जो alignment होता है left, right, center और justify यही alignment होते हैं X को किदर align करना है दाएं, बाएं, center में यह justify पूरे दोनों तरफ से तो इसमें क्या मोला है which of the following is not a valid paragraph alignment कौन सा इसमें से valid paragraph alignment नहीं है एकदम तुम लोगों में image खीच के पाया हूँ एकदम कि यह देखो, nagging की तरह यह रहा, यहाँ, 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 ठीक है तो वो गलती न करना, top इसमें नहीं होता है, top alignment एक्सल में पाया जाता है या MS Word के किसमें पाया जाता है बच्चो, table जब बनाओगे ना, तो table की content को इधर उधर जब align करना होता, क्योंकि table एक्सल में भी बनता है और table आप जब word में भी बनाओगे, तो उसमें भी alignment आपका top हो जाता है, center हो जाता है, bottom हो जाता है ठीक, तो यहाँ पर top alignment नहीं मिलता है हमें अगला प्रस्ण है, the font size of 36 point in MS Word 2007 is equal to how many inches यहाँ पर version लिखेगा, 2007, 2010, 2016, 2013, कुछ भी उसका मतलब नहीं निकालना है तो एक बार share करो सभी लोग, be answer, इसका क्या होगा अगर 36 point पर कोई font है, तो बोलना हो, इंच में कितने के बराबर होगा बताओ, देखो total क्या होता है आपका, 72 maximum size होता है, उसका font का जो drop down होता है तो actually एक का 1.72 होता है, तो 36 into 1 upon 72, लंग सम, यह करेंगे तो 36 दुनी बातर, जितना भी font size हो, उसको 1 by 72 से क्या करते है, multiply करेंगे तो 36 दुनी बातर मतलब 1 by half, मतलब 0.5 आपका क्या हो जाएगा, वो आपका क्या होगा, उसका inch होगा उतने inch के बराबर होगा, तो D answer correct होगा, यह भी question पूछा हुआ है 0.25 नहीं, सुभा हम 0.5 होगा, 1 by 72, maximum जो आपके drop down में आता है, उससे हम क्या करते हैं, उसको divide करते हैं, जो भी आपका font size हो, तो कुछ भी पूछ सकते हैं होँआ पे, अब बोला, which of the following is not a text function of MS Excel 2007, 2007 में कौन सा MS Excel का text function नहीं है, mid, left, या right, या combine, combine, combine नहीं होता है, same day होगा, typing test, एक दम सही है, आसीजी, same day ही होगा, इसका answer बताओ, सब लोग बी बी जा रहे हैं, combine कोई भी फंसन नहीं होता, मैंने आपको एक अलग से PDF upload कराई है, उसमें पूरा abbreviation है, shortcut key है, और क्या है आपका, Excel का formula है, जो मैंने आपको JCA में Excel दिया है, और UPPCL में मैंने वो अलग से Excel का formula दे दिया है, कि भाईया, रट मारो ये सब, ठीक है, तो ये आपका formula नहीं होता है, middle value के लिए होता है, left value के लिए होता है, right value के लिए function use होते हैं, ये सभी formula है, तुम लोग share नहीं कर रहे हैं एकदम मन से, लग रहा हैं मन से पहाई नहीं कर रहे हो, by default, how many worksheets are there in the MS Excel workbook, हाँ, ऐसा प्रशना आजाए, 2007 में, देखो, क्या होता है, जब आगे बरोगे, 2007 लिखा है, सही बात है, क्योंकि जब आप 2015 सूला में जाओगे, तो एक मिलेगा, ठीक है, यहाँ पर by default, 2007 में MS Excel का default worksheets कितना होता है, तो यहाँ अंसर दोगे, कि तीन होगा, एकदम सही बोले हो, एकदम सही पकड़े हो, चलो, बहुत बढ़िया, अगला प्रशन यह रहा, which of the following is not an option of a sale alignment in a table in MS Word 2007, साथ, देखो, MS Word के table 2007 हो, 10 हो, 16 हो, 13 हो, कोई मतलम नहीं, ठीक है, यह ध्यान रखो, 2000 कुछ भी हो, आपको कोई मतलम नहीं है, ठीक, अब इसमें पूछ रहा है कि कौन सा alignment table में नहीं होता है, align bottom right, align center, align top left, या align across, तो मैंने बताए, MS Word में जब आप table बनाओगे, तो top, bottom, center, left, right सभी alignment होते हैं, 3, 3, 6, 3, 9 होता है, जब आप जाओगे न, table पे क्लिक करोगे, तो जब उसका layout आएगा, तो उस पे देखना, ठीक है, तो उसमें सिर्फ align across नहीं होता है, D answer इसका सही जबाब होगा, align across, सुभम जी, कुलदीब जी, भीम जी, सभी का आणसर आ गया है कि D answer होगा, सिवांगी जी, करन जी, कामनी जी, आसीज जी, एर भारती जी, रहुल जी, सभी लोग ने D के साथ आंसर दिया, अगला प्रस्ण, which of the following is not a option of Minubart in MS Word 2007, ठीक है, 2007 हो चाहे, 2015 हो चाहे, 16 हो चाहे, 1900, कौन सा इसमें से menu नहीं होता है, एकदम फोटो दिखाया था तुम लोगों को पढ़ाते समय, याद करो वो फोटो जब पढ़ा रहा था मैं तुम लोगों को MS Word, तो क्या नहीं था उसमें insert होता है, page layout होता है, लेकिन internet कहां से आ जाएगा भाईया, home होता है, तो internet नहीं होता है, इसलिए मैंने कहा एकदम, जो किस तरह होना चाहिए, आखें, आखें ऐसी होनी चाहिए, नागिन की तरह जो देखो, खीच लो फोटो, अगला प्रस्ण रहा ये, इसको match करना है, ऐसे प्रस्ण भी मिल सकता है, NTA करा रहा है तो, थोड़ा सा बड़ा प्रस्ण मिल सकता है, तो घबडाना नहीं है, बोला है enter, इंटर को क्या होगा, shift plus tab, arrow की, बोलना, move you to the next cell to the right, move you to the next cell to down, move you in the direction of the arrow, move you in the next cell to the left, जल्दी से बताईए, इसका सही answer, सही मिलान क्या होगा, सही मिलान इसका क्या होगा, एक बार सभी लोग share करते रहिए, और इसका answer comment करिए, क्या सही होगा, देखो, इसमें क्या है, enter, इंटर से क्या होगा, आपका किसमें दिया है, यह देखो, यह cell, editing cell की बात कर रहा है, excel की बात कर रहा है, excel की बात कर रहें, तो अगर इंटर दबाओगे, तो move you to the next cell, अगले cell में चले जाओगे, एक cell से, दूसरे cell में चले जाओगे, तो पहले का B होगा, इसमें भी है, उसमें भी है, उसके बास से shift plus tab जब दबाओगे, तो यहाँ पर क्या move you to the next cell to the left, लेफ्ट में, कहाँ पर, लेफ्ट में हम, जब shift होते हैं न, cell के लेफ्ट में, तब हम लोग shift tab से shift होते हैं, और जब हम लोग right में shift होते हैं, तो यह वाला पहले का B, दूसरे का D, ठीक है, और तीसरे का A answer वाला होगा, यही option B होगा, and fourth का जो arrow की होगा वो क्या बोलेगा move you in the direction of arrow जो arrow की होगा जैसा arrow का direction होगा अब down वो ऐसे move करेगा ठीक है? सभी लोग ध्यान देना B answer correct होगा एक दो चलो अगला प्रस्ण border and setting आता है ऐसे ऐसे करके photo खीचा होगा table वाले में आता है जहां border को आप अलग color दे सकते हो option in a table property can be used to apply which of the following in ms word 2007 mailing, margin, orientation या border तो इसी पर border होता है इसी पर जब करोगे setting वाला border and setting तो पूरा एक dialogue box खुल के आता है यहाँ पर आपको दिया रहता है border के option double, dotted उसके बास से यहाँ color color दिया रहता है तो वो क्या हो जाएगा border option पे होता है किसमें होता है border पे होता है तो इस बार सभी लोग से करो आसी जी डी answer दे रहे है सभी का सही है बाई अपना अपना correct लिटते जाना अगला प्रस्शन रहा which of the following display of both the name of the application and the name of the speed seat in ms excel ठीक है title bar और कहां पर आपका display करता है क्या क्या name of the application application का नाम और spread seat का नाम excel का नाम कहां पर display करता है title bar में tool bar में task bar में menu bar में अब by default excel का जो आपका खुलता है excel वाला spread seat खुलता by default उसका file का name क्या होता है वो भी प्रस्ण पूछा है कही बार तो कहोंगे book one ठीक है क्या होता है book one होता है उसके बास से ये किस पर होता है title bar में होता है नाम जो होता है वो कहां होता है title bar में होता है जबरदास एकदम banker तो share करो कहा है नहीं share कर रहे हो आजाओ अगले प्रस्ण पर आते है which of the following is false with the reference of cell editing in MS Excel MS Excel में cell editing के लिए कौन सा आपका गलत है select the cell click on the formula bar and edit the content edit the cell by double clicking the cell where the content is located select the cell and paste F2 function key on the keyboard to edit the content of the cell select the cell and paste F5 function key on the keyboard to edit the content of the cell क्या बोला क्या false है with reference to the cell editing देखो cell editing के बारे में cell को select करो formula bar पर जाओ edit करो यह भी हो सकता है double click करोगे तभी भी आपका cell edit हो सकता है F2 से तो होता ही होता है लेकिन यह F5 से कहा होने लगा तो यही false है आपका यहाँ पर answer D correct हो जाएगा अगला प्रस नहीं है रहा which of the following can be used to change the width of the column in a table in MS Word जो width है आपका चोड़ाई जो है column की table की MS Word में वो कहां से change कर सकते हो insert से translate से define से या table property से तो कहां से करोगे बच्चो इसका answer बताओ insert से नहीं insert नहीं देना है insert से table insert कर सकते हो insert से table insert कर सकते हो D answer आगा easy सिमराण आसीस टापिंग टेस से मडे होगा सूरज डी बता रहे है सचीन सिमराण डी बता रहे है सूरज जी अविनाओ जी चलिए अविनाओ सभी ने D बता टेबल प्रापार्टी एकदम जबर दस्त हो D सही answer होगा D एकदम सही answer होगा जब ओपेन हो जाएगा टेबल वाला उस पे जब क्लिक करते हो तो उसके प्रापार्टी में जाके उसके विट्थ को हाइट को एरेंज कर सकते हो Which of the following shortcut is used to select sentence in a paragraph in MS Word एक sentence आपको paragraph में लेना है तो कैसे लोगे क्या shortcut की होगा Alt click on a sentence to select it Triple click on a sentence to select it Control click on a sentence to select it Double click on a sentence to select it क्या इसमें सही answer होगा कभी ऐसा किये हो देखे हो कि आपको मासूस हुआ हो कभी ऐसा किये हो Control के साथ अगर click दबाते हो तो पूरा sentence एक sentence आपका क्या हो जाएगा Select हो जाता है MS Word में और triple click कर दोगे तो पूरा paragraph select हो जाता है किसी paragraph पे रखके triple click कर दोगे न मास का तो पूरा paragraph select हो जाता है इस बात को देहां लखना The alien function in MS Excel belong to which of the following category अभी उसी दिन MS Excel के जब MCQ करार आता तो ये function बताया था किसलिए होता है किसी भी text का length निकालने के लिए alien use किया जाता है कि length कितनी है उसके लिए होता है तो वही बोला है आपसे किस से belong करता है financial से, logical से, text से या math और technometry से ना ही math technometry का function है ना ही logical है, ना ही financial है ये text का है क्योंकि text की length निकालने के लिए use होता है PDF मिलेगी एकदम जबरदस्त मिलेगी टेंसन ना लो पहले यहां पढ़ लो PDF के चक्कर में ना पढ़ो ठीक है तो C answer इसका जबरदस्त तरीके से सही होगा Under which of the following menu tag page setup option page का setup जो option आता है available in ms word 2007 चाहे 2007 हो, 8 हो, 10 हो page setup किस में आता है जो आप देखे होगे उपर कौन सा menu बार होता है बताओ एक बार सभी लोग जल्दी से बताओ home होता है, insert होता है उसके बाद वाला कौन सा होता है page layout उसी में page setup कर सकते हो बंदू B answer सही होगा एकदम जबरदस्त सभी के answer आ रहे है 21, which of the following is not a character character formatting का, formatting का मतलब उसका style बदलना, रंग बदलना color बदलना, बड़ा छोटा करना font से related चीज़े कौन सा character formatting में नहीं आता है font style, font, size, alignment एकदम आख बंद करके मारो इसका answer आकास बोलना है alignment होगा एकदम जबरदस्त font कैसे होगा सिमरन बोला character formatting एक करेक्टर को format करना हो तो उसका font भी देखना पड़ता है calibrary है, nirmal है, ठीक है aerial black है, ठीक है यह से font देखना पड़ता है तो यह भी होता है, formatting में यह भी होता है alignment तो आपका paragraph के command section में होता है formatting section में नहीं होता है command group जब paragraph में जाओगे वहा alignment होता है which of the following feature of MS Excel is used to quickly copy and paste content to adjacent cell in the same row or column जैसे कभी आप देखते हो कि यहाँ पर आपका क्या है, column है यहाँ से इसमें अगर कोई चीज copy करना हो तो करसर से खीच देते हैं ऐसे तो वहाँ पर भी copy हो जाता है चाहाँ column में करना हो तो ऐसे खीच देंगे तो वह चीज खीच देंगे तो यही चीज इसमें copy हो जाती ही mouse से drag करने पर उसको क्या कहते हैं, यही पूछ रहा है simple से, तो clear formatting नहीं clear formatting में आपका जो भी format होगा text का, वो हट जाएगा simple text हो जाएगा format printer में नहीं format printer में एक बार जो formatting आपने text में रख लिया, वो कई बार use करना है तो उससे use कर सकते हो ठीक है, आटो format नहीं fill handle काते हैं उसको क्योंकि बाकि सब format के part है fill handle मतलब यही से सब्दारा की fill करने का काम आएगा तो D answer correct होगा एक बार जितने live वो live तो जरूर करो यार, चलो which of the following refer to intersection को क्या कहते हैं एक बार जभी लोग share करो जबरदस तरीके से बोलो हर हर महा देओ स्बावग बनिया यह तो जन्रल साथ cell कहते हैं भाई, column and row के intersection को MS Excel में cell कहा जाता है which of the following shortcut key is used to paste the clipboard contained in MS Word document MS Word document में कौन सा shortcut use करने के लिए paste का shortcut use किया जाता है किस से paste करते हैं Ctrl V से Ctrl V से आपका क्या होता है paste का option होता है चलो यह तो सभी को पता है Ctrl X से कट जाता है which of the following used to create a small letter above the line of text किसी text के small letter अगर करना हो उस पर तो उसको क्या कहा जाएगा उसको क्या कहा जाएगा जल्दी से बताईए हाँ गलत देखो एक टेस्ट के ऊपर छोटे अच्छर लिखना है तो जब कोई चीज ऊपर लगता है तो उसको क्या कहा जाता है सूपर स्क्रिप्ट कहा जाता है बंधू सूपर स्क्रिप्ट सब स्क्रिप्ट नीचे लगता है नीचे जो लगता है उसको सब स्क्रिप्ट का जाता है विच अप दे फॉलोइंग सॉटकट इस यूज़ तू सेलेक्ट ए पैरग्राफ इन एमस वर्ड पैरग्राफ सेलेक्ट करने के लिए मैंने बताया था क्या करोगे ट्रिपल क्लिक ओन ए पैरग्राफ पैरग्राफ पर अगर ट्रिपल क्लिक कर देते हो तो पूरा पैरग्राफ सेलेक्ट हो जाता है पूरा पैरग्राफ सेलेक्ट हो जाता है मैंने बताया अभी इसलिए नहीं मैं बताता हूँ डीटेल में बाकी ओप्शन क्योंकि उससे मैं question बना के लाता हूँ आप लोगों को MS Excel किसी share के सुत्र में ये लिखा हुआ है तो program क्या होगा तो 16 2 की power 2 carat 3 लिखा हुआ है तो यहाँ पर periodic किसकी है इसकी है तो पहले इसको solve करेंगे तो 2 की power 3 क्या हो जाएगा एक और यहाँ 16 है तो 8 डुनी 16 हो जाएगा आंसर क्या होगा इसका 2 आंसर होगा आंसर इसका 2 आएगा इसका आंसर 2 आएगा यह ध्यान रखना इसकी priority high होती है इससे इसलिए हम पहले उसको solve करेंगे which of the following is true with the reference of opening and closing document in MS Word 2007 2007 के reference में closing और opening document के अंतरगात कौन सा इसमें से true है to close a document click minus in the upper right corner of the window for opening a new file click on a new window button the shortcut key of opening document is control F by default MS Word document contain no pages when it is open इसमें से कौन सा सही है आपका जल्दी से बताओ इसमें से क्या सही है बोला क्या सही देखो यह वाले इससे आपका कोई भी opening closing नहीं होता है यह किसके लिए होता है minimize के लिए होता है तो यह उससे संबंधित नहीं है वाड़ से opening of new file control new window button एकदम सही बात है कि आप new से control से n से आप क्या करते हो नया open करते हो फाइल यह सही है उसके रिस्पक में लेकिन यह आप ए control F से कहा open करते हो भाई कोई यह तो shortcut की नहीं है न control N हो क्या है CTR plus N है shortcut की control N by default MS Word जब आपका open होता है तो कोई page नहीं होता है page होता है तो यह भी गलत है तो B answer correct होगा state whether the following statement is related to MS Word are true or false MS Word के बता रहा कौन सा true या कौन सा false होगा when you open a new file in MS Word by default it has a landscape orientation जब हम MS Word में file खोलते हैं तो उसका orientation by default landscape होता है नहीं मैंने क्या बता है क्या होता है portrait होता है landscape किसमें होता है power point में होता है when you open a new file in MS Word by default it has a portrait orientation yes यह सही है यह गलत है पहला आपका क्या है false है और दूसरा आपका क्या है true है B answer correct होगा C कैसे दे रहे हो तुम लोग C कैसे होगा B होगा ना ऐसे गलती करोगे एकदम बोला consider दो formula A3 plus B4 इन्हें cell 5 cell 5 है कोई इसका address जो है cell 5 A5 है इसमें formula लगा है A3 plus B4 ठीक है B4 यह address क्या है A5 का address है तो आपसे बोला अगर यही चीज copy करके मैं E9 में ले जाओ E9 जो cell address होगा उसमें ले जाओ तो क्या होगा देखो जब A5 है तो A5 से यह कितना कम है A3 और B4 है तो उसी हिसाब से जब हम यहां पर ले आएंगे तो E9 से कितना कम होगा जब E मेल आएंगे तो यहां पर हो जाएगा E9 से आपका यह 5 से 2 कम है ना तो यहां से 2 कम होगा तो E7 और यह B जो है कितना कम है यह कम है तो F कितना हो जाएगा F8 E7 F8 हो जाएगा क्या हो जाएगा E7 F8 हाँ E7 F8 B8 नहीं F8 बढ़ जाता है वो जैसे यहां A में है तो A B को साथ में लिया है उसी तरह यहां पर E है तो EF रहेगा साथ में अगला Which of the following is not a valid change case option in MS word lower case होता है लेकिन Pascal case नहीं होता है बंदू यह आपका change case में यह नहीं होता है चलो अगला Which of the following appear as a part of the editing command group within the home menu in a recent version of MS word such as 2016 2010 में भी है वो चीज 16 लिख दिया तो आपको tension नहीं लेना है कौन सा बोला editing command group में home menu के recent में डाला गया है तो आप जब home में जाओगे last में command group editing का आता है जहां find, replace ठीक है यह सब होते हैं ठीक है find, replace यह सब होते हैं वहां पर आपका बोला है कि किसको डाला गया है देखो change case उसमें नहीं होता है यह format में होता है font color भी नहीं होता है format वाला भी एक clip ad में होता है तो replace आपका जो है ना यह find, replace उसी में है editing वाले में ही है find, replace और select editing command group में जाओगे find, replace और select का आता है option ठीक हाँ तो replace वाला होता है उसमें यह ध्यान डखना option से कर सकते हो अब यह एक formula लगा दिया factorial 0, factorial 3, factorial 5 की value क्या होगी factorial 1, 0 की value होती 1 3 की value होगी 3 into 2 into 1 और factorial 5 की value होगी 5, 4, 3, 2, 1 ठीक है 3 दो नीच्छे यहां हो जाएगा अच्छे और यह क्या हो जाएगा 5 factorial की value होती 120 120 प्लस 26 प्लस 1 127 इसकी value हो जाएगी ठीक है 127 बहुत बढ़े है जबर्दस, C answer correct हो जाएगा अगला प्रस्ण है which of the following keyword shortcut can be used to indent a paragraph indent मतलब left or right में MS word document ठीक है, indent के लिए अगर उसको indent करना हो तो कौन सा shortcut की use करेंगे alignment नहीं है, indent छोड़ना हो paragraph वाले में indent भी आता है मैंने आपको बताया था, increase indent decrease indent, ठीक है तो उसके लिए shortcut की क्या होगा हाँ, वहुद बने है किसी ने दिया control M से indent होता है बाकिस समय मत जाना आई लगा हुआ है तो indent आपका किस से होगा control M से होगा when you open a new workbook in MS Excel which of the following appear on the topmost portion of the screen topmost portion screen पर क्या आपका आएगा horizontal score bar, vertical status bar या title bar क्या आसो करेगा जल्दी से बताइए सबसे topmost क्या होगा जब कोई भी workbook खोलोगे तो title bar आता है जहां पे उस document का title लिखा होता है in MS word which of the following keyword shortcut should be used to align a paragraph in a center center में align करने के लिए MS word में कौन सा shortcut की use किया जाता है control J से justify होता है control C से क्या होगा copy होता है center मत बोल लेना control E से center का alignment होता है control E से center alignment होगा अगला प्रशन what is the default horizontal alignment of text in the cell of MS Excel ये भी मैंने करा है था MS Excel के cell में अगर कोई text हम लिखते हैं तो by default alignment उसका क्या होता है तो by default alignment उसका left होता है किसी text का जो होता है वो क्या होता है left होता है या right होता है जल्दी बताओ text का क्या होता है by default हाँ by default इधर होता है text by default left होता है और number कहा होता है number का by default right होता है हाँ तो क्या होगा इसका answer C, एक बार share करो सबी लोग अब देखो इसका answer बताओ MS Excel formula में 4 power 2 carat 3 इसका answer क्या होगा देखो priority सेम है तो left to right solve करेंगे इसको ठीक है इधर से मझे solve करना तो left to right solve करोगे तो पहले इसको solve करो ठीक है तो इसको solve करोगे तो 16 हो जाएगा 4 का square 16 अब 16 का cube है ना यहाँ पर power 3 लगा हुआ है तो 16 का cube क्या होगा 16 into 16 ठीक है 4096 होता है 16 का cube 4096 होगा 16 का cube बहुत बढ़िया देखो ये तो power है 4 की power 2 की power 3 तो जब किसी में priority सेम हो दोनों power सेम चीज़ लगा है तो आप left to right solve करो बहुरमाउस तो यही बोलता है हाँ unit disease से आप कर सकते हो what will happen when you select a cell of MS Excel work sheet and press the F2 key ठीक है work sheet में अगर आप किसी cell को हो और F2 key press कर दिये तो क्या होगा the content of the cell will be deleted नहीं the background of the color of the cell will change नहीं the font color of the content of the cell will change the cell will be switched to editing mode यह भी नहीं होगा editing mode में चला जाएगा F2 से F2 से editing mode में चला जाएगा एक बार सभी लोग सेशन को share कर भाई कहां चले जाते हो चलो next question tapping paper उसी दिन होगा which of the following feature is used to type a very small letter or number just above the line of the text ठीक है same चीज पूछ रहा है आपसे same चीज अभी मैंने question कराया था वही प्रशन आपसे फिर से पूछ रहा है क्या होगा इसका answer super script होगा क्या होगा super script what is the keyword shortcut to cut select the text in ms word cut करने के लिए क्या होता है control x use होता है ठीक है control x use होता है cut करने के लिए which of the following statement is false कौन सा इस में से false है ऐसे question आ रहा है in ms word the same paragraph can have both left as well as right alignment क्या एक ही paragraph left और right alignment दोनों हो सकता है जल्दी से बता हो बोलना कौन सा इसमें false है नहीं दोनों alignment नहीं हो सकता है एक ही paragraph पर in ms word paragraph is created by pressing control enter control के साथ enter दबाओगे तो page break होता है ना की paragraph होता है क्या हो जाएगा page break हो जाता है ठीक है तो ये भी गलत है दोनों के दोनों false है both first and second false निदर्न और कहां से आ जाएगा बंदू बी answer क्यों होगा वो पूछा false कौन सा है तो false ये भी है ये भी है ऐसे ही गलत करते हो तुम लोग ऐसे ही गलती करोगे which of the following view option in ms word show the content of a document as a bullet points ठीक है किसमें बोला है ms word में किस वाले layout में जो आपका document होगा वो bullet point में show करेगा draft में, web layout में outline में या print layout में देखो, power point में बैता है एक outline view होता है वहाँ पर भी चीज़े क्या bullet के form में show करती है और कोई format नहीं होता तो वो outline view यहाँ पर भी होता है जो नीचे जब आपके खुले होते है view में जब जाओगे view में जब जाओगे तो वहाँ view होता है print, web, ठीक है bullet option में दिखती है आजाओ 44 नंबर अगला प्राशन which of the following does not appear as a part of clipboard command group under the home menu in a recent version of MS Word 2016 कौन सा clipboard के अंदर इसमें से नहीं आता है format, enter, cut, paste यह सभी आते है clipboard में मैंने आपको दिखाया था वो 16 नहीं 10 में भी होता है 7 में भी होता है so hide का option नहीं होता है उसमें so or hide का option नहीं होता है बहुत बढ़िया जबरदास तरीके से answer दियो यह जो को NTA में question का trend यह चल ला है इस प्रकार से true and false वाला NTA में जो question का trend चल ला है यही चल ला है परग्राफ can have the right alignment in a mess word all paragraph cannot have the same hanging position hanging position भी मैंने आप लोगों को बताया था कि क्या होता है जल्दी से बताईए इसका सही answer क्या होगा in a mess word all paragraph can have the right हाँ पूरा paragraph right align हो सकता है एकदम सही है in a mess word all paragraph cannot have the नहीं paragraph hanging alignment hanging मतलब एक line आपकी यहां से शुरू हुई है दूसरी आपकी यहां से होगी ऐसे होता है तो वो सभी hanging में नहीं हो सकता है तो यह गलत होगा पहला true दूसरा false हो जाएगा बी answer correct होगा अगला which of the following statement is about ms word table is false बोलना which of the following statement about ms word is false कौन सा false है two or more consecutive cell of a column can be merge merge कर सकते हैं हाँ कर सकते हो दो को उठाओ और उसमें माता है right click करोगे merge cell हो जाएगा two or more consecutive cell of row merge कर सकते हो column को भी कर सकते हो row को भी कर सकते हो alternate cell of a row or column cannot be merge alternate cell or जो column होगा वो merge नहीं हो सकता जाहिर सी बात है एक column यहाँ पे है और एक छोड़के दूसरा इसको कैसे merge करोगे जब select करोगे तो आपका पूरा select हो जाता है तो यह चीज आप नहीं कर सकते हो यह भी सही ही बोला है the first and last cell of a table can be merge नहीं first और last cell भी हम merge नहीं कर सकते हैं क्योंकि जब select करेंगे तो पूरा row select हो जाएगा पूरा column select हो जाएगा तो D answer false होगा merge नहीं हो सकता है अगला साहे तालीस नमबर निमलिखित में से कौन सा MS Excel में वर्क सीट से इस पर दिखाई देता है मतलब अब बताओ इसमें तो वर्क सीट इन MS Excel MS Excel में सबसे टॉप पर क्या दिखाई देगा अभी option change हो गया इसमें अब इसके इससाब से बताओ दोखो status बार नीचे होता है जहां पर आपके number of seats दिखाते हैं यह सब status बार में होता है horizontal और vertical scroll जब आपका यह सब menu वाला होता है तो यहां पर आपका horizontal होता है और इधर vertical होता है लेकिन उपर सब menu होता है तो उसके उपर formula बार होगा option के coding क्या जाओगे D answer सही होगा A नहीं होगा सुरज status बार नीचे होता हमेशा इध्यान दखना horizontal और scroll बार जब आपका page होता है यहां देखो यहां title बार होता है यहां menu होता है command group होता है ठीक है उसके बाद formula होता है उसके बाद से यहां पर आपके page में आपका यहां पर scale लगा रहाता है ruler जो यह scroll बार है वो यहां होता है ऐसे ऐसे तो formula बार होगा इसका answer अगला प्रस्म which of the following key is used to select a range of continuous sales in MS Excel work sheet continuous आपको अगर sales चूज़ करना है तो इसमें से कौन सा shortcut key यूज़ करोगे हाँ बहुत बढ़िया shift से आप continuous कर सकते हो पूरा का पूरा save क्या कर सकते हो select कर सकते हो ceiling function मैंने पढ़ाया है बताओ ceiling function की value क्या होगी बैच्चो ceiling function की value क्या होगी चल्दी से बताओ 7 होगा क्यों ceiling में क्या होता है जो यह दिया है इसका nearest value इससे उपर होनी चाहिए ceiling मतलब ceiling मतलब छत होता न तो इसकी nearest value जो इससे उपर हो जाके देखना मैंने ceiling function पढ़ाया है आप लोगो पांच का multiple जो यह ceiling होता है इसका कौन सा value multiple होगा जो इसकी cell इससे उपर value होगा repeat कर दे हाँ app में class complete हो गया है app में class complete हो गया है आपका किसी ने answer दिया पांच का multiple क्या होगा जो 7 के आसपास गिरेगा 8 7 का multiple है यह बताओ 8 जो है आपका वो 7 का multiple है क्या ए मतलब 5 का multiple है नहीं है ना भाई तब कैसे का सकते हो ठीक है यह significance value होती है 5 का multiple जो 7 से उपर हो 5 कम 5 तो कम है एक वाला multiple 5 दूनी करोगे तो 10 हो जाएगा तो 10 ही आपका उसका जो 7 के उपर value आ रही है बाकी तो यह कम है यह आपका लेना नहीं क्योंकि एभी 5 का multiple नहीं है यह भी नहीं है तो answer B आपका होगा अगर यहाँ पे floor होता अगर floor होता तो अगर यहाँ पे कोई और value होती तो उसके नीचे उसका multiple देखते है floor का मतलब होता है नीचे अगला पचास number और last question आपका जल्दी से बताओ इसका सही answer क्या होगा typing और paper एक ही दिन होगा state whether the following statement related to MS word are true or false a document file can have both bullet and number जाहर सी बात है page margin in MS word document can be customized एकदम एकदम customize कर सकते हो ठीक है margin जो है आप जब drop down करोगे तो customize margin आता है तो आप page की margin को customize भी कर सकते हो और bullet और number दोलो हो सकता है तो both true होगा the answer correct हो जाएगा इसका तो 50 question आपके हो गए पूरे इतना समय तक आप लोग है लेकिन हाँ तुम लोगों लग नहीं रहा exam है इतने admission लियो लेकिन पढ़ने कोई नहीं आ रहा ऐसा क्यों है भाई एक कहावत है मन के हारे हार है और मन के जीते जीत अगर पहले ही हार मान जाओगे भूमी छोड़के भाग जाओगे तो और रेड़ी जो लोग है मैक्सिमम बच्चे यही mood बना लिए हैं कि हम नहीं जाएंगे exam देले यह अच्छी बात है आप दो महिने से तयारी कर रहे हो तो आप जाओ लेकिन स्टेटेजिक तरीके से खेल कर आओ GS नहीं पढ़ोगे तबी भी 10 question करके आओगे guarantee है लेकिन यह सब पढ़ लोगे तो 24, 25, 23, 24 तो भी हो सकता है English अच्छे से पढ़ो दो ही चीज़ तो मैं बोल लाओ पढ़ने के लिए देखो descriptive के बारे में कुछ का नहीं सकते है थोड़ा clear हो जाए है क्योंकि 26, 27 सब के जो आपका exam CT वाला आया है आपका mail उस सब में 26, 27 लिखा है लेकिन most of the chance है कि descriptive आपका बाद हो में होगा number of candidate जादे है इसलिए दो दिन exam हो रहा है JCA वाले या UPPCL वाले ना confuse होना JCA वालों की typing उसी दिन होगी English typing इंकी है एकदम high code की तरह 50 में 42 सही बहुत बढ़या देखो भाई computer का एक ही है tips computer में आप का पढ़ो Microsoft Office Suite के जितने भी मैंने आपको paid class में MCQ दिया है सब कर डालो अभी मैं जितना कराऊंगे last के 10 दिन वो सब पर डालो और मोका मिले तो जाओ ASI के लिए question कराया हूँ देर सारा उसको भी पर डालो मैं बता रहा हूँ कि वहाँ एक भी धर उधर आज़े तो बताना इसके question को हम discuss करेंगे आवाज clear आ रही है एक बार आप लोग बता दें ठीके एक बार सभी लोग बता दें कि आवाज clear आ रही है एक बार सभी लोग session को share करिये जुरदार तरीकेशे सब कुछ clear है आडियो वीडियो तो एक बार share करिये और बोलिये भोले नात कीज़े क्यों सुरद जी गुड इवनिंग सुरद जी सोनी जी रितुराज जी काजल जी आयूज जी सभी का स्वागत है वेरी वेरी गुड इवनिंग PDF जो है मेरा target था 100 question ठीक है तो 100 question हो जाने तो PDF मिल जाएगी आपको सभी का स्वागत है very very good evening सभी लोग एक बार session को share करिये फिर question को हम start करते हैं सिमरन जी गुड इवनिंग आयूज जी रूचिका जी दीपक कुमार जी very very good evening सभी का स्वागत है सभी लोग एक बार session को share करो बिंद्या जी गुड इवनिंग पापा जी आ चुके हैं भई यहाँ पर गुड इवनिंग सभी का स्वागत है हाँ तो चलिए भोले नात का नाम लेते हैं हर हर महा दे और question को start करते हैं 50 question कल हो चुके थे ठीक है आगे बढ़ते हैं 51 question आपके screen पर आ चुका है 51 question जो है आपका यह सभी MS office से ही question बन रहे हैं चलिए MS office से ही question बने है तो इसको एक बार सभी लोग answer comment करिए क्या इसका सही जबाब होगा शिवांगी जी वेरी वेरी गुड इवनिंग आरुन अरेन जी गुड इवनिंग कामनी जी गुड इवनिंग एस्वीर जी खुश रहे है मस्त रहे है स्वस्त रहे है जबरदस्त रहे है रितुराज जी रितिक राज जी दे रहे है ए आंसर होगा इसका एक बार सभी लोग session को share करिए आसी जी नॉर्मल मिस्टर निक भी आंसर दे रहे है हिमान सुजी गुड इवनिंग आसी जी नॉर्मल बोले हर हर महादे चलिए वेन यू ओपें ए निव फाइल क्या बोला है हाँ वेन यू ओपें ए निव फाइल इन दा निवर वर्जन आफ MS वर्ड सच एज वर्ड 2016 डिफॉल्ट पेज मार्जीन इस सेट एज तो आपका चाहे नू वर्जन हो चाहे वर्ड वर्जन हो जो भी आप फाइल ओपें करते हो MS वर्ड में तो आपका जो मार्जीन होता है पेज का वो मार्जीन कौन सा होता है वो normal margin होता है आप जाके चेक करना वो कौन सा margin होता है normal margin होता है ठीक है तो answer क्या दोगे normal दोगे ठीक है narrow bar में उपको set कर सकते हो customize कर सकते हो page के margin को तो b answer देने वाले सभी लोग सही होते हैं ठीक है चलो अगले प्रस्वन पर बढ़ते हैं which of the following appears at the extreme right position of a work seat in MS Excel MS Excel की जो work seat होती है ठीक है MS Excel की जो work seat होती है इस work seat में क्या आप से पूछ रहा है कि at the extreme position of a किस extreme extreme right में तो right side यह एगा extreme right position पे क्या होता है status bar नहीं यह bottom पे होता है vertical score bar horizontal score bar horizontal जो होता है वो base status की थोड़ा सा उपर होता है menu bar उपर होता है यहाँ पर होता है menu bar ठीक है और जो आपका vertical scroll bar है ऐसे vertically scroll करने के लिए अप down करने के लिए यहाँ पे होता है extreme right में होता है तो answer क्या दोगे be correct answer होगा be correct होगा vertical scroll bar होगा सभी लोग कहां चले गए भाई एक बड़ सभी लोग session को share करो जुरदार तरीके से चलो अगला question है consider a formula dollar d dollar 3 plus dollar c dollar 5 in a cell b4 if the cell b4 is copy and paste it to f10 ठीक है f10 वाले cell में f10 जैसे लिखा रहता है b और 4 b4 का मतलब b क्या दर साता है आपको b आपको दर साता है column column क्यूंकि a b c d से लेका x f d थथ आपका क्या होता है column होता है x f d थथ क्या होता है column होता है अब उसी के बाद अगर हम बात करें तो ऐसे ये क्या दर साता है ये row दर साता है तो वही आपसे पूछ रहा है कि अगर इस formula को हम f10 वाले cell में f10 क्या cell address होता है जो भी ये ऐसे लिखा रहता है before इसको क्या बोले जाता है cell address बोला जाता है ये भी पूछ सकता है आपसे ये क्या चीज़े है तो ये cell address होता है सभी के comments हो रहे है क्या है एकदम बवाल मचाय हो सभी के comments हो रहे है सभी लोग एक बार share करो class अपने time पर चालूआ 7 बजे तो answer क्या होगा इसका जल्दी से बताओ f10 में paste करोगे तो एक बात को ध्यान डखना है यहां पर जो लिखा गया है आपका यह dollar sign जो होता है वो value को क्या करता है fix करने के लिए होता है row और column को यह column को fix कर दिया यह row को fix कर दिया तो यहां पर आपका change नहीं होगा जब आप f10 में भी paste करोगे इस चीज़ को तो आपका formula वही रहेगा क्योंकि यह absolute cell reference है क्या है absolute cell reference होता है यह पढ़ाया है absolute, relative, or mixed यह तीनों cell reference मैंने आपको बताया है ठीक है तो इसको ध्यान डखना है यह पूछ रहा सकता है absolute cell reference है यह तो यह change नहीं होगा हाँ same as a question होगा which of the following does not appear as a part of the paragraph command group within the whole menu in a recent version of MS Word ठीक है बोला आपसे किसमें कौन से command group की बात कर रहा है paragraph command group जब आपको मैंने पढ़ाया था menu कि यह देखो यह menu है इन menu में अंदर command group होते हैं और उस command group में command होती है ठीक है तो इसमें से कौन सा paragraph के अंदर नहीं आगा bullet भी paragraph command group में आता है multi-level list भी आता है numbering भी आता है alignment भी आते हैं लेकिन change case जो होता है वो font style वाले में आता है change case जो होता है वो font style वाले में आता है तो यह आपका d answer क्या होगा इसका correct होगा चलिए अकाजी सभी c बोले है c नहीं हो सकता है numbering होती है numbering नहीं करते हो bullet के form में वही चीज़े वो बोला रहा है चलो आजाओ अगला प्रस्नी यह रहा what will be the result of the following MS Excel formula इस MS Excel formula का result क्या होगा जल्दी से बताईए yes जी सस्त्रियकाल प्यूस जी one बता रहे है इसका answer one होगा बहुत बढ़े है राहूल one answer बता रहे है और किसी का answer D answer होगा इसका इसका B होगा हिमानसु जी B सिमरन जी one बता रहे है चलो इसका सही जवाब क्या होगा प्रगती जी one बता रहे है रूचिका जी सताक्षिश इनहा जी चलिए सभी लोग बता रहे है one होगा यह factorial five minus four लिखा है तो यहाँ पर जो factorial होगा आपका one हो जाएगा one factorial की value one ही आएगी तो B answer आपका correct होगा बोला है which of the following keyword shortcut equivalent to control s to save an open file in ms word ms word में save file करने के लिए और किस method से control s से तो होता ही है बाकी और किस method से आपका control s होगा save करोगे जल्दी से बताइए जल्दी से बताइए और कैसे आप save करोगे क्या answer दे रहे हैं सभी D one आ रहा है किसी का answer B answer आ रहा है और किसी के शिवांगी जी D answer दे रही है देखो simple size में जो control s काम करेगा वही आपका shift f12 काम करेगा shift f12 से भी save as कर सकते हो save कर सकते हो फाइल को आप shift f12 भी आपका वही काम करेगा ध्यान रखिएगा अगला प्रशन आपका है what is the keyboard shortcut to perform paste operation in ms word paste किसे होता है control plus v से होता है यह एकदम repeated question है control v से होता है अगला which of the following components of work seat display the address of the selected cell cell address कहां दिखता है आपको cell address जो होता है work seat में आपको कहां दिखता है एक बार जल्दी से बताओ cell address आपको कहां दिखता है सबसे बताओ formula बार में दिखता है या कहीं और दिखता है बताइए जल्दी से जल्दी से बताईए चलिए खुश रही है फार्मूला बार में नहीं फार्मूला से पहले फार्मूला बार वाला तो आपका यहां पर राता है उससे पहले जो होता है उसको कहा जाता है नेम बॉक्स यह जो होता है उसके बाद यहां फार्मूला वाला होता है वहां फार्मूला बारी स्टार्ट ह तो इसको क्या कहा जाता है, नेम बॉक्स कहा जाता है, नेम बॉक्स में होगा, फर्मूला वाले में नहीं होता है, समझ में आया, चलो, अगले पर आते हैं, सी आंसर करेट होगा, अगला, which of the following mouse click can be used to select a paragraph in ms word, ms word में कौन से mouse click में पूरा paragraph सेलेक्ट हो जागा, ट्रिपल, कहों सा, left click, तीन बार left click करोगे ऐसे, जो आपका mouse बटन होता है, इस पर left click करोगे तीन बार, तो आपका पूरा paragraph सेलेक्ट हो जाएगा, ये भी मैंने कल करा रखा था, what is the smallest number of row that a table in ms word can be, ms word में टेबल की सबसे कम संख्या क्या होगी, वो भी किस शीच की पूछा है आप से, छोटी पंक्तियों की संख्या क्या होगी, रो की सबसे कम संख्या क्या होगी, जल्दी से बताओ, सबसे कम रो क्या हो सकता है, मिनिममम एक हो सकता है, ठीक है, मिनिममम क्या हो सकता है, यहाँ आज़ो, MSXL इसका solution क्या होगा, इसका solution क्या होगा, इसवाले का answer बताइए क्या होगा, इस वाले का आंसर बताईए क्या होगा MS Excel आपके कमेंट है में नहीं दिख रहे हैं क्योंकि आगे का हमारा जो यंत्र है वो बंद हो चुका है इसको आप लेफ्ट से राइड क्योंकि सेम प्रियोटी है आपे solve करेंगे 8 4 को solve करोगे तो यहां आ जाएगा 4 4 upon 2 करोगे यहां 2 upon 2 है तो यहां से आपका आ जाएगा 2 और यहां से आपका कितना आ जाएगा ठीक है यहां भी 2 होगा ना 4 दूनियार तो 2 upon 2 हो जाएगा और यहां पे आ जाएगा 1 और यहां पे 1 1 – 1 कर दोगे तो 0 हो जाएगा तो इसी में डिस्टर्ब करने मुझा है ठीक चलो तो आंसर क्या होगा इसका जीरो होगा अगले क्वेश्टन पर बढ़ते हैं तब तक आपका ओन हो रहा है कर वेन यू इंटर वैलू इन्हें अगर आप किसी में वैलू इंटर कर रहे हो सेल में और आपने इंटर दबा दिया तो अब आपका क्या होगा जल्दी से बताओ इंटर दबाने के बाद क्या हां पहुंच जाओगे इंटर दबाने के बाद आप कहां पहुंच जाओगे इसका आंसर बताईए क्या होगा देखो इंटर दबाने के बाद आप्शन पढ़ लो और आंसर बताओ बोला है the cursor selected box will move to the upper cell the cursor selection box के पास से will move to the lower cell the cursor selection box will move to the right cell left cell light left को कुछ नहीं जाएगा सीधे इंटर दबाओगे वहां से तो आपका lower वाले में चला जाएगा कहां चला जाएगा lower में चला जाएगा दो मिनट का समय दो तब तक अगले question पर आते हैं which of the following statement is are true in ms word a word can have both lower case and upper case letter हाँ जाहिर सी बात है true है in ms word the first word of a paragraph cannot be made bold ऐसा कहां हो सकता है क्यों नहीं कर सकते हो bold आप जिसको चाहों तिसको bold कर सकते हो यह बोला नहीं कर सकते हैं इसलिए गलत हो जाएगा तो पहला सही है only first आपका क्या है प्रू है आपका इसमें only first आपका क्या हो जाएगा प्रू हो जाएगा चल अब अगले question पर आते हैं कमेंट आपके दिख नहीं रहें इसलिए आपके नाम नहीं ले रहें यह फॉर्मूला जब हम एक्सल में लगाएंगे इवेंट थ्री प्लस और एक तो इसकी वैलू क्या आएगी अब आए हो अब दिखे हो तुम लोग ते बार भोले नात का नाम लो और सेयर करो सब्लो इसका अंसर बताईए क्या सही होगा जल्दी से बताओ ग्यारा होगा इसका ग्यारा तेरा आपके आंसर आ रहे हैं अच्छा इवेंट यहां पर जो दिया है जब भी यह फॉंसल लगाओगे तो इवेंट वैलू इसके बाद इसके प्रोक्सी इवेंट वैलू क्या होगी इससे उपर तो चार होगी even value 3 से उपर और odd value 8 से उपर कौन से होगी 9 होगी तो प्लस 9 प्लस शार कितना हो जाएगा 13 हो जाएगा तो 13 answer होगा इसका ठीक है 3 के बाद आपकी even value कौन से होगी और 8 के बाद odd value क्या होगी तो यह होगा सही 13 एकदम बहुत बढ़िया सुभा अर्मान, सोनी, राहूल, मिस्टर, निक ठीक है सभी के answer क्या रहे है 13 तेरा आ रहे है अगला प्लस consider a formula B2 प्लस 4 in a cell A1 if cell A1 is copy and pasted to D4 then what will the formula of D4 तो आग जैसा मैंने एक प्लस इसमें बताया था कि यहाँ कोई भी ऐसा row और column को static करने के लिए नहीं लगा हुआ है कि आप fix कर दो तो B2 4 लिखा है किसमें A1 cell address में cell address है A1 लिखा है यहाँ पर B2 अगर मुझे D4 में करना है चीज तो क्या करेंगे देखो यह A से एक बढ़ा है B तो हम क्या करेंगे D से बढ़ा देंगे E और यहाँ से 4 यहाँ एक था तो एक बढ़ गया था यहाँ चारे तो यहाँ एक बढ़ जाएगा 5 तो E5 प्लस 4 हो जाएगा क्या हो जाएगा E5 प्लस 4 option C correct हो जाएगा option C आपका correct हो जाएगा D नहीं D नहीं option C correct हो जाएगा चलो यहाँ आज़ो नेक्स कोश्चन इन MS Excel जूम ऑप्शन एपियर इंदा जूम ऑप्शन कहां होता है एक्सल में जूम ऑप्शन कहां पर होता है नीचे वाले में होता है यहां आपकी सीटे होती है और यहीं पर स्टेटस बाहर होता है और इधर जब जाओगे तो क्या होता है आपका जूम होता है क्यों होता है कि नहीं खोल के देखेऊ कि नहीं Excel अक्सल जब कुल के देखे हो गई सब पता चल जाएगा जो आपका जहाँ स्टेटब ओर सीटu यहां पर सीट होता है one two three और यह आपका ready लिखाना यहां पर और यहीक पर आपका क्या होता है जूम वाला है यही पर view होता है है यही पर जूम होता है तो maximum जूम आपसे अगर मैं पूछ हो, excel में maximum June कितना होगा excel में maximum June कितना होगा और minimum क्या होता है और minimum क्या होता है, 10% होता है, ठीक है, by default कितना होता है, by default जब Excel खोलते हो, तो कितना होता है, 100 होता है, 2010 में, चलो, अगला प्रस्न, which of the following appears as a part of the paragraph command group within the home menu in a recent version of MS Word, such as Word 2016, paragraph command group में से, कौन सा है, इसमें से, कौन सा command, जो है, आपका paragraph command group में दिखता है, copy, replace, format printer या bullet, bullet दिखता है, बाकी सब किसमें दिखता है, आपके clipboard वाले में दिखता है, किसमें, clipboard वाले में दिखता है, ठीक है, C answer इसका correct हो जाएगा, अगला है, state, whether the following statement related to MS Word are true or false, MS Word के बारे में कौन सा true or false है, in landscape orientation, the height of the page is larger than width, बोलना अगर landscape है, आपका ऐसे है, तो बोलना height जो होगी, वो आपके width से जादे होगी नहीं, ऐसा कहा होता है, यहाँ पर जो आपकी width, height जो होती, वो कम होती, जादे नहीं होती है, in portrait orientation, the width of the page, अगर portrait की बात किया जाए, तो यहाँ पर जो चोड़ाई बोला है, और larger than the height नहीं, यहाँ पर कम होती है, height जादे होती है, तो यह भी गलत बोला है, तो दोनों के दोनों गलत बोला है, तो क्या answer हो जाएगा B option सही हो जाएगा, आपका, बी option से ही होगा एक बर सभी लोग share करिये बोलिए हर हर महा दे चलो false हाँ दोनों false हो जाएगा अगला है which of the following keyboard shortcut can be used to insert a hyperlink कई बार ये भी प्रसनाब से examों में पूछा गया है hyperlink insert करने के लिए shortcut की क्या है तो क्या कहोगे control plus k से हम hyperlink link कर सकते है hyperlink जिसमें लगाते हैं उसको क्या बोलते हैं जिस text में लगाओगे उसको hypertext बोला जाता है ठीक तो यहाँ पे control के आपका सही answer होगा अगला प्रसन while printing MS word एक मुझे और प्रसन का रवाद दो gutter margin क्या होता है ये भी कई बार examों में पूचा है gutter margin क्या होता है बताना मुझे while printing MS word document we can set the number of copy to be printed by default you will have copy of the document कितनी copy आँगी by default एक दो तीन या आठ क्या होगा अगर प्रिंट करोगे तो by default कितनी copy आँगी चलो extra space for winding बहुत बढ़िया gutter margin extra space for binding page के लिए left side में छोड़ा जाता है ठीक है बहुत बढ़िया बैतरीन है तुम लोगों की knowledge यहाँ पर by default one page होगा एक प्रती जो है आपकी copies जो है वो निकलेगा print में जब तक आप उसको set नहीं करोगे कितने चाहिए हमें यहाँ पर 71 number question देखो is a reusable sample file ठीक है एक simple file होती है जैसे बोला जैए डेमो फाइल जिसको कह सकते हो that include a background layout coordinate fonts and other design elements that work together to create attractive finish slide show ठीक है यह एक तरह से जो पहले से predefined बना हुआ जिसमें आपका layout भी रहेगा font style भी रहेगा design भी रहेगा तो उसको क्या कहा जाता है watermark कहा जाता है animation कहा जाता है template कहा जाता है या thizers कहा जाता है यह तो dictionary का काम करता है animation हम किसमें लगाते हैं slide के text में लगाते हैं transition जो होता है slide to slide लगता है तो यहाँ आप लोग सही जवाब जो दे रहा है कौन सही जवाब दे रहा है जो C option चूज किया है template जो होता है template एक बना बना format होता है बस उसमें आप कुछ change किये बाकि उसका design उसके text font उसके color सब पहले से रहेंगे B वाले एकदम गलत है C answer correct होगा यहाँ पर C answer correct होगा उसको template काते है which shortcut key used to make a duplicate of a slide किसी slide का duplicate बनाना हो या कोई नई slide add करना हो दोनों का shortcut की मुझे बताओ अगर आपको कोई नई slide add करना हो तो कैसे add करोगे और duplicate बनाना हो slide को तो कैसे करोगे 72 का answer B दे रहे हैं सभी अच्छा control D से duplicate हो जाएगा एकदम सही लेकिन नई slide add करने के लिए क्या होगा वागीस तिवारी जी बता रहे है control N नहीं control N से नया power point presentation खुल जाएगा येसी गलती के होजे से मैंने पूछा था control M से एक slide बना जोड़ों के और उसमें तो slide जोड़ने के लिए होता है control N से नयाज खुल जाएगा ना कि आप slide जोड़ पाओगे सभी लोग ध्यान देना अर्मान जी control D होगा इसका answer to set a fixed column width on the tab उसके बाद tab in the group selected your table click auto fit and select fixed column width क्या होगा इसमें to set a fixed column width on the tab in the किस group में select your table and click auto fit and select the fixed column width इसका सही answer क्या होगा बोला है यहाँ पर option design या sell size to set a fixed column width on the किसमें layout में जब sell के किसी भी layout में जाओगे तो वहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा sell size group select your table click auto fit and select the fixed column width तो यह सी answer होगा layout में जाओ फिर sell size group में जाओ फिर वहाँ पर आटो fit कर दोगे तो आपका हो जाएगा C answer इसका correct होगा अगला प्रस्न है MS power point view date display only text and bullet यह आपको word में भी मैंने बताया था और power point में भी जब आपका slide open करते हो यहाँ slide दिखता है और यहाँ पर आपके slide होता है और यहाँ पर एक आपका outline होता है क्या होता है जब outline पर करोगे तो सिर्फ text और bullet दिखता है तो इसी को क्या कहा जाता है outline view कहा जाता है outline view खाली बोला है title and bullet बोला है आपसे slide कहा से हो जाब एक कली पढ़ाया हूँ और आज ही करबर्द कर रहे हो word में यही चीज बताया हूँ चलो d answer correct होगा 75 number पर आज हो what is the correct way to refer a bracket a 10 from the seat 1 on seat 3 अगर आपको seat 1 के ठीक है a 10 को represent करना है a 10 excel address हो गया किसमे seat 3 में ठीक है आपको अगर जैसे 3 seat होती है seat 1, seat 2, seat 3 तो वही बोला है what is the correct way to refer to a bracket a 10 from the seat 1 to seat 3 अगर आपका कोई a 10 पे कोई चीज है ठीक है उसको आप refer करना चाहते हो seat 3 में तो वह कैसे refer करोगे कि यहाँ पर कोई click करे तो seat 3 पे पहुंच जाए ठीक है उसके लिए क्या सही होगा उसके लिए होगा लिखोगे क्या seat 3 यह marks आपका दोगे और यहाँ पर लिख दोगे a 10 तो यह a 10 seat 3 से क्या हो जाएगा connect हो जाएगा refer कर दोगे ठीक है इसको answer D आपका सही हो जाएगा connection इससे बनता है आपका अगला प्रसन है आपका which shortcut key is used to find replace in notepad replace हो कुछ भी हो find or replace के लिए चाहे word हो चाहे notepad का आपसे पूछ रहा है तो shortcut की हमेशा क्या होगा वही होगा find replace का control H control H से हम क्या करेंगे find and replace दोनों आपको आपर मिल जाएगा हाँ चलो 77 आपका in MS Excel formula which symbol specify the fix column and row row और column को fix करने के लिए कौन सा symbol यूज किया जाता है आपसे ये भी पूछा जाता है formula को शुरू करने के लिए कौन सा symbol यूज किया जाता है तो equal to का sign अगर किसी row और column को fix करने के लिए जो आपका sign होगा वो आपका dollar sign होता है कौन सा होता है B answer एकदम सही जबाब होगा ठीक चलो next प्रसन आपका in MS Excel which command is used to display only the current date कौन सा command आपको current date के बारे में बताएगा पॉने जी खुश रहो मस्त रहो स्वस्त रहो जबरदस्त रहो एक बार बोलिए सभी लोग हर हर मा दे और session को share करो जबरदस्त तरीके से बताओ तुरंत का आपका अगर current आपको समय और क्या दिखाना है current date दिखाना है ना used to display only the current date तो वो आपको कौन दिखाता है जल्दी से बताइए गलत बता रहे हो गलत बता रहे हो भाई सब के सब गलत बता रहे हो कोई काराट date होगा formula अला पड़े नहीं हो time होगा कोई now बता रहा है कोई today बता रहा है क्या इसमें होगा सही जबाब बताओ सिर्फ date बताना है now में time और date दोनों आ जाता है और today जब करोगे न तो today में आपका क्या आएगा सिर्फ आज का क्या बोला command use to display only the current date आज का चाहिए तो today यूज करो बाकितों के लिए date और time तो आई है और now में करोगे तो now में date और time दोनों आता है today होगा ना की date होगा चलो in ms word automatically move the text to the next when it reaches the right edge of the screen it is called ms word में जब हम automatically क्या करते है move कर देते है text को to the next when it reaches right edge of the screen it is called उसको क्या कहेंगे carriage return, text wrapping, inter या text forming जब हम लिखते लिखते जाते हैं तो फिर अगला letter फिर यहां से लिखना start कर देता ना जैसे edge पर पहुंचते हैं तो उसको क्या कहा जाता है उसको text wrapping कहा जाता है वो पूरा एगदम wrap करके यहां से फिर अगले से start हो जाता है इसी को text wrapping कहते है in ms excel macros can be inserted using the क्या, कौन से time में macros होता है design में, view में, layout में या developer में बताओ, macros किस में होता है क्या answer दोगे इसका ms excel में macros किस में होता है view tape में होता, एक कदम सही जबाब दिये हो किस में होता है, view tape में होता है आजाओ अगला in ms word 2010 control shift f1 is used for 2010 में control shift f1 से हम क्या करते है to print a paragraph to exit a word to choose a print command to unlock area इसका सही answer क्या होगा print जल्दी से बताओ क्या होगा इसका control shift f1 control के साथ shift f1 दबाओगे क्या करोगे control shift f1 में d बता रहे है बच्चे अच्छा d होगा a होगा देखो बोला इसमें to print a paragraph किसी अनुछेत को मुद्रित या करने के रहे to exit word to choose print command to unlock area अगर आप अगर आप control shift f1 दबाओगे d होगा सभी बोलें d होगा to unlock area कौन सा अनुछे अनुछे अरिया करने के लिए होता है कुछ a बता रहे हैं कुछ d बता रहे हैं देखो control shift जो f1 होता है यह आपका print का alternate command होता है control p का ठीक है alternate command क्या होगा control shift f1 होगा ठीक है print का alternate command होता है एक तरह से बोला जाया चलो दो मिनट रुको ठीक आजाओ उस पर करोगे तो वहाँ पर आजाता है आपका एक search वाला इधर जब control shift करोगे नहीं यहाँ पर तो यह आपका यह वाला जो पोर्शन यहाँ पर खुल जाता हो document के बारे मुझे बताने लगता है देखो एक बार करके एक बार करके देखो मुझे भी कुछ लेकिन होता है control shift f1 होता है आपके लिए होता है ठीक है देखो प्रिंट हो रहा है कि नहीं जल्दी से बता हो control shift f1 प्रिंट हो रहा है कि नहीं प्रिंट हो रहा है ठीक है अब यहां पर जो को control shift यहां तो कुछ question में गलबल हुआ है यहां पर f1 नहीं होना चाहिए इसका question देखना पड़ेगा इसको क्यूंकि f1 के साथ नहीं हो रहा मैंने भी system पर देखा ठीक है यहां तो यहां पर hide जो होगा hide वाला होगा कुछ hide हो जाएगा इससे control shift f1 से इसका print वाला नहीं होगा इसको एक बार देखेंगे control shift f1 से क्या होगा ठीक है तो अभी यहां पर exit word नहीं कर सकते हो option भी साथ यह गलब पेस्ट हो गया कुछ तो गलब हुआ है चाहे f1 नहीं होगा वाँ पर चाहे option उसके according नहीं होगा इसको देख लेंगे बाद में to split a table in MS Word 2010 place your mouse pointer on the row from which you want to split the table click on the मतलब जहां से आप split करना चाहते हो table को वहाँ पे जाओ pointer को रखो उस रो पर then which you want to split the table click on the क्या tag and then click on the किस पर tag करोगे किस पर tag करोगे click on the कौन सा टेव when then click on the जल्दी से बताओ इसमें तो यहाँ पर क्या करोगे जब आपको split करना है table को और split तो करना है तो split तो होगा ही break होगा नहीं तो layout split table होगा page layout नहीं होगा page layout तो लग हो गया insert या split table होगा यहाँ पर क्या करोगे layout करोगे फिर split table करोगे be answer correct होगा ठीक है यहाँ पर click on the layout tab and then click on the split table ठीक है see आपका be answer correct होगा इसका the object on the slide holding the text is card मतलब अब यह बोलना चाहिए था कहां पे power point में power point में power point में जो आपका slide होता है इसे लिख दिया slide तो बात बराबर होई जो slide holding जो text आपका hold करता है slide उसको क्या कहा जाता है ठीक है उसको कहा जाता है place holder क्या कहा जाता है डी इसका कैसे दे रहो इमेज होल्डर नहीं होगा आपका place holder होगा अगला प्रस्न यहां देखो what is the shortcut key to start presentation from current slide in ms powerpoint current के slide से अगर आपको presentation करना होगा slide सो करना होगा तो कौन सा shortcut कुझी अपना होगे जल्दी से बता हो a a a a a आ रहा है कुछ लोगों का b आ रहा है presentation में current slide से अगर करना होगा तो वैसे तो आप क्या करोगे f5 से कर सकते हो slide सो लेकिन आपको किसी current position पर बैठे हो तो वहाँ से shift f5 से करोगे किस से करोगे shift f5 से करोगे अब यह किस का आ गया dash is a system of transmitting information between electronic musical instrument यह अलग से आपका है musical instrument digital interchange is a system of transmitting information between electronics musical instrument इसमें से क्या सही होगा देखो यहां होगा musical instrument digital interface musical instrument digital interface is a system for transmitting information between electronics and musical instrument ठीक है जो musical instrument digital interface है वो क्या करता है वो आपका information को transmit करता है इलक्रानिक से musical instrument में जो प्यानो वानो टाइप के होते हैं वो सब इसी केडिगरी में आएंगे 86 number question the following step are used to add or border to a paragraph in a document created using MSWord 2010 कौन सा step जो हैं यूज करेंगे to add a border to a paragraph paragraph में border add करने के लिए देखो select the paragraph text that you want to format click on the home tag click the border and setting button border command to add and remove border ठीक है कौन सा option इसमें किस sequence में चलेंगे select the option give the correct sequence of the step बताओ paragraph में अगर border लगाना हो तो कैसे चलेंगे जो भी दिया एकदम सही दिया है क्या बोला है select the paragraph text you want to format जिस भी paragraph को आपको border लगाना उसको select कर लो फिर आप home tab पर जाओ और फिर क्या करो border and setting button border command to add and remove border आपको add और remove वाले पर करना है फिर वो आपका खुलके आजाएगा border लगा देना तो 1,2,3 आपका जो sequence है वही होगा 1,2,3 जो sequence है वही होगा in notepad which shortcut key used to access the help option help option ऐसे question mark बना रहता है ना किस shortcut key से आप use कर सकते हो help option को help option किस से आता है जल्दी से बता हो F1 से आता है या F2 से आता है help वाला F1 से आता है या F2 से आता है हाँ तो answer क्या दोगे F1 से आता help help का जो आता है एक dialogue box खुलके आ जाता है और यहां लिखा रहता help ठीक है जो भी आपको help लेना notepad से वो ले सकते हो which shortcut key is used to copy text formatting and then paste same text formatting formatting यह बात ध्यान रखना है यहां पर इसका इसलिए पूछा है कि मालोग कोई text आपने लिखा है actually लिखा इसकी formatting की हो italic है पूरा bold है कोई और format में है है इसको copy किये और चार जो formatting इसमें है जो color है same चीज आपका paste हो तो उसके लिए आपका shortcut की क्या होगा formatting के साथ करना है तो shift आजाता है बस control shift c से copy होगा अब control shift v से वही चीज paste हो जाएगा बस a option answer हो जाएगा इसका a option answer हो जाएगा the part of chart like legend, title, data table, data label और आर नॉन, chart में जब जाते हो तो बार ग्राफ चार चार चाहिए पाई बनाते हो तो उसका आपका data table होता है, title होता है, ठीक है उसके बास उसका legend होता है, यह सभी चीजे होती है वो किस में होती है, उसको क्या कहा जाता है, chart figure कहा जाता है चार्ट element का जाता है, section का जाता है या type बोला जाता है तो वो सब चार्ट के क्या होते हैं बार गोलो, चाहे पाई खोलो वो सब element होते हैं चो data वाला हो गया, चाहे कुछ भी हो गया तो B answer आपका सही होगा क्या लिख रहे हैं यार भारती जी एकसेल फिल्ड के नाम की अधिक्तम लंबाई क्या है, 16, 32, 64, 128, करेक्टर जल्दी से बताओ, एक क्वेशन पूछे हैं यार भारती जी ने, एकसेल फिल्ड में एक नाम की अधिक्तम लंबाई कितनी हो सकती करेक्टर एक कितना हो सकता है बताओ कोई चलो यहां पर आजाओ अच्छा एक्सेल में नंबर आफ करेक्टर कितने होंगे एक्सेल के चलो एक नो ने पूछ दिया मुझे याद आ गया वही चीज़ है एक्सेल में नंबर आफ करेक्टर कितने होंगे एक्सेल में नंबर आफ करेक्टर कितने होंगे कैसे पता करोगे इसको कि जल्दी से बताइए बताइए फिर हम आगे बढ़ते हैं कि दो सो चपन होंगे कि दो सो चपन तुम लोग अलग दे रहे हों सर अभी एक्सल खोलो उस पे लगाओ क्या ल, इ, य, य, और ये लगा दो सेल तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा कि इसकी लेंट कितनी हो सकती है सेल की दो सो चपन वो फाइल का नाम है वो क्या होगा आपका फाइल का नाम होगा चला बत्तिस सही है यह होगा बत्तिस हजार साथ सो संसट जो होगा यह सही है इतने नंबर अफ करेक्टर इसमें हो सकता है वो बढ़ता बढ़ता चला जाएगा और जो दो 255 में लिख सकते हो ठीक है और रही बात जो एक कुछ लोग 16384 बोल ला है यह 16384 क्या है कोई बताएगा मुझे 16384 क्या है क्यों तो कॉलम की संख्या कितनी होगी तीन में कॉलम की संख्या कितनी होती है तीन में 2003 की बात कर रहा हूँ रो की वैलू या कॉलम की वैलू है रो की वैलू है या कॉलम की वैलू है बल्दी बताओ रो इन एक्सल कितना होता है 2003 में बताओ और 2003 के बाद बताओ यह पड़ाया पेड़ क्लास देखना मेरी पेड़ क्लास देखना यह क्या है 16384 जो है आपका यह आपका कॉलम है यह साथ कॉलम है आपका और जो रो है 10484567 ऐसा है देख लेना इस फिगर को दस और अगर यह दो अजर तीन के बार है यह दो अजर साथ वाले में यह चीज़ दो सो चप्पान जो कॉलम होता है वह आपका वह दो सो चप्पन होता है हम 65536 नहीं 65536 रो जो है वह आपका किसमे है वह आपका 2003 वाले में है और उसके बार आओगे तो 448456 और और कॉलम 16384 और 2003 में कॉलम की संख्या साथ 256 होता है देख लेना हाँ यह याद कर लेना पूछता भी है वाट इस दर मेक्स मिनिमम और मैक्सिमम जूम में मिनिमम और मैक्सिमम जूम क्या होता है 255 होता है यह एक बर क्लियर करो 255 होता है 256 होता है मुझे तो लग रहा है 256 होता है 256 होता है आप लोग क्या है देख लेना उसको 256 ही होता है साथ यहाँ देखो अगर मैं बात करूँ मिनिमम और मैक्सिमम जूम वर्ड की बात कर रहा है तो वर्ड में 10 और 500 परसेंट होता है और पावर पॉइंट और एक्सेल में 400 परसेंट होता है तो यह बी आंसर आपका क्या होगा करेक्ट होगा इसका बी आंसर करेक्ट होगा 256 नहीं होता है तो तुम्हीं लोगों में से कुछ लोग बोल लाएं 256 होता है चेक कर लो 256 होता है 256 होता है चेक कर लो तो उसको क्या बोलते हैं बता हू वो फीचर माइक्रोसाथ पावर पॉइंट का क्या काल आएगा जब हम किसी एनिमेशन जो अल्रेडी एक्जिस्ट है किसी में उसको हम कापी करके दूसरे अबजेक्ट में पेस्ट कर दें वो क्या काल आता है एनिमेशन रिपीटर एनिमेशन कॉपीर एनिमेशन सेलेक्टर या एनिमेशन पेंटर यह मैंने क्वेश्चन भी करा है आप लोगों को कहां चिक्की हो ओसीस कहां चिक्की हो किस पर देखे हो कि 255 होता है 256 होता भई authentic जो होता है 256 होता है Microsoft की साइट खोल लो Microsoft की साइट खोल लो वहाँ देख लो Microsoft की जो साइट होती है वहाँ पर आपको देखेगा पूरे वर्जन का दिया हुआ है 256 होगा ठीक एनिमेशन पेंटर होगा इसका विच शॉटकट की इस उस्टो इंटर दा करेंट टाइम एंडेट इन डॉकुमेंट क्रियेटेड उजिंग नॉटपेड और नहीं हो तो किसी के पास 2003 हो तो देख लोई स्क्रॉल करके यहाँ आजा नॉटपेड विच शॉटकट की यूज़ तो इंटर दा करेंट टाइम एंड डेट डॉकुमेंट क्रियेटेड उजिंग नॉटपेड नॉटपेड में करेंट और डेट और टाइम आपको बताना हो तो किस सॉटकट की से होगा Microsoft की देखो साइट में जो भी authentication information लेना खास कर यह सब road, table, column ठीक है कैसे कैसे change हुए 16 तक तो यही है और निस में क्या change हुआ अभी उतना नहीं पता है लेकिन मुझे लग रहा है जितना इधर है उतना इधर भी होगा इसका क्या answer होगा इसमें answer बताब which shortcut की used to enter the current time and date in a document in notepad notepad में आपको अगर current document आपको date or time करना हो तो कौन सा shortcut की अपना होगे F5 चलो ठीक है तो answer क्या होगा F5 से आप क्या करोगे note which shortcut is used to enter the current time and date in a document created using notepad ठीक है तो F5 से होगा अगरा क्या है when a typing text the right margin is faced to the insertion point will automatically return to the beginning the text this frame is called बोला जब हम type करते हैं text को right margin is faced to insertion point will automatically return to the beginning the text this frame is called drop cat word wrap word art और या clip art वो क्या कला आएगा word wrap कला आएगा जो आपका right side में जो margin छूटता है वो wrapping ही कला आती है तो उसको word wrap ही कहा जाता है आट रोब तो और clip art तो ये नहीं होगा drop cat क्या होता है जब किसी का पहला letter बड़ा होता है जैसे ऐसे newspaper में देखे होगे तो इसी को drop cap कहते है तीन होता है by default the meaning of character operator in ms excel इसका क्या meaning होता है operator का इस operator का तो इसका meaning होता है exponential ठीक है exponential ये power होता है अगला है ये person 96 upper clean में लिखा है तो ये क्या हो जाएगा upper clean में यहाँ पर ये type करने वाले ने गलत लिख दिया यहाँ यहाँ पर ऐसे होना चाहिए ऐसे था upper clean में ऐसे होगा तो इसको upper case में बदल देगा किस में बदल देगा upper case में बदल देगा तो ये clean में हो जाएगा option a si हो जाएगा ये clean में होगा उसको upper में बदल देगा ऐसे clean में होगा ठीक है 97 देख लो ms power point which of the following effect would you use to dotted appearance of a new slide through the old slide क्या कहा जाता है power point में which of the following effect would be used for dotted appearance of a new slide through old slide show जब dotted करके एक आता है जब एक slide show से दूसरे slide show में जाते हैं तो वह जीब साथ dotted dotted करके जब आता है dotted appearance दिखता है transition दिखता है उसको क्या करते हैं उसको dissolve करते हैं क्या करते हैं dissolve करते हैं which is smallest and largest font size available in the font size tool जब आपसे font size tool की बारें बात करें तो आप minimum art maximum भागतर बोलोगे 99 the style of drawing horizontal line through each word is card हर एक word पर मालने यहां पर मैंने name लिखा और यहां पर एक horizontal line खीच दिया तो इसको क्या काते हैं इस सीज को क्या कहा जाता है strike throw कहा जाता है इसको क्या कहा जाता है strike throw कहा जाता है the bullet style can be selected from the menu ठीक है the bullet style can be selected from the menu किस menu से करते हो view edit insert या format जल्दी से बताओ जो bullet होता है आप कहा वो किस menu से करते हो जो बुलेट क्या बुलेट क्या बुलेट style can be selected from the menu view, edit, insert या format क्या answer दोगे इसका देखो bullet आपका home वाले में होता है और कहां होता है bullet और कहीं होता है और कहीं होता है format में देखो यहाँ पर बोला कि किस में होगा the bullet style can be selected from the format menu कहां से format menu से आप क्या करोगे select करोगे format menu से select करोगे आप चलो तो यह 100 questions आप के रहे ठीक है इसमें क्या करोगे format menu से आप select करोगे format menu आपको दिखता नहीं है जब आप dialogue box खोलोगे न format वाला तो उसमें आपको आएगा dialogue box जो होता है font वाला उसमें आपका format menu आता है ठीक आजाओ तो यह आपके 100 questions नहीं बाकी कोई दिक्कत कोई समस्या हो कल और भी इससे question करेंगे चुरुआत करते हैं हम लोग यहां पर देखिए पहला आपका question आ चुका है आपके screen पर इसका answer comment करिए क्या सही जबाब होगा इसका answer comment करिए क्या जबाब होगा which of the following is not a type of section break section break का कौन सा इट प्रकार नहीं है खेस और पेरएं उच्छ पेस पेज कहलन या इवेंट पेज शेक्सन ब्रेट लाको तकर को अपका पृट नहीं है कौन सा टाइप नहीं सेका सब्रेक्स करते करें अमिज जी बता रहें घौ होगा यार भारती जी बी बता रहे हैं निर्मल जी सी बता रहे हैं सौरब जी बी बता रहे हैं हमिज जी बी बता रहे हैं राहुल जी कॉलम को बता रहे हैं चलिए देते हैं section break जो आपका जहाँ page break होता है उसी मोट है लेकिन column break even page next page old page होता है break का लेकिन column break नहीं होता है तो c answer आपका क्या हो जाएगा सही जबाद हो जाएगा section break जहाँ आपका क्या होगा break पे जाता है एक पोट्रेट होता है और एक आपका कैसा होता है लेंड इसकेप उसको क्या बोलते हैं लेंड इसकेप मोड कहते हैं तो दो प्रकार के आपके पेज का उरियंटेशन होता है सभी लोग एक बार सेहर करिए बहुत बढ़िया ए आंसर निर्मल जी, सौरब जी, राहुल जी प्रगती जी, अमिज जी सभी लोग एक के साथ जा रहे हैं एकदम सही जवाब है तीन नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रिन पहे the status bar is display on the Microsoft Word विंडो ठीक है, status bar कहा होता है टॉप में, लेफ्ट में, बॉटम में या राइट में ये कॉश्चन कराये गया है तो ये बॉटम के ही होता है जो status bar होता है यस जी, सस्त्रियकाल आसीज जी का answer A है भारती जी का B, सोनी जी का C है प्रेम जी का CS सभी लोग इसमें C के साथ सही जा रहे है बोला MS Excel what is the use of auto sum feature auto sum feature का क्या use होता है, to get the total sum value of a value in the range of numeric say to get the total count of row, to get the total count of say, to get the total count of column, जल्दी से बताए इसमें क्या सही जवाब होगा इसका सही जवाब क्या होगा, to get the total sum value of a value in the range of numerical cell, जो भी cell आपका दिया होगा, जो भी आप मालो यहाँ पर आपका cell बना है, ठीक है और यहाँ पर आपने auto sum लगाया है तो जो भी range का यह sum होगा वो यहाँ पर आपको क्या करेगा उस्सो करेगा, तो a answer आपका क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा, जितने लोग a के साथ जा रहे है सभी लोग एक बार session को share करिए, कामनी जी, सिमरन जी, आसीज जी अमित जी, निशु जी a answer होगा d वाले नहीं होगे, column को नहीं करता है, चाहे वो रो हो, चाहे column हो, जो भी range आप select करोगे, उसका आपका answer देगा what is the following reference type, यह कैसा reference है mix reference, absolute column या relative कैसा reference है यह बताओ अरे या, class तो हो रही है, आप कौन सी class होगी आपकी, maximum तो हो चुकी है आपकी, अप practice करो यह एकदम absolute है, क्योंकि dollar sign column के बाद भी लगा हुआ है और row के बाद भी लगा हुआ है तो यह क्या हो जाएगा, यहाँ पे two होगा, ठीक है, be two होगा यह mix हो गया है, तो यह absolute होगा क्या होगा, absolute reference होगा absolute reference होगा, ध्यान रखिएगा ठीक है, absolute reference, two या three होगा यहाँ पर, यह आपका छूड गया है यहाँ बोला है कि output क्या होगा इस excel formula का output क्या होगा जल्दी से बताइए इस excel formula का output क्या होगा जल्दी से बताइए इसका सही जवाब क्या होगा एक बर सभी लोग share करिंए प्रगती जी निरमल जी अमित जी इसका सही जवाब क्या होगा IUS G 4 होगा 6 का C होगा B होगा 4 होगा B आ रहा है, 4 आ रहा है, B आ रहा है कुछ लोग बोलें 4, देको लेंथ यह क्या होता है जो भी आपके टेक्स होता है उसका लेंथ निकालता है तो यहां पर नेम में कितने करेक्टर हैं एक, दो, तीन, चार करेक्टर है न तो इसका answer क्या हो जाएगा? 4 सही हो जाएगा बहुत बने है? 4 सही होगा जिसने दिया है answer 8 कैसे होगा? MS PowerPoint presentation help you throw the presentation off MS PowerPoint presentation का माध्यम से, किसे के माध्यम से? caption के माध्यम से? wizard के माध्यम से? font या color? ms powerpoint presentation help you through the presentation of क्या क्या होगा answer font नहीं होगा शिमरें जी ये बोला ms powerpoint presentation help you through the presentation of caption का presentation करता है wizard wizard का मतलब होता है जो predefined आपके text होते हैं as a template मान सकते हो wizard में auto content होता है उसी का क्या करता है present करता है जो आपके wizard बना उसी को करता है b answer सही होगा अगला प्रस्न है ms word allow to user to type a text directly inside it जो ms word होता है वो आपका किसमे जो है text को जो है लिखने के लिए आजादी देता है cable में print में callouts में या number only में देखो यहाँ पे जो option होगा वो callout होगा callout का मतलब ऐसे जो आपका बनता है ना कभी देखे होगे कि यहां पर कोई है और कुछ बोलना चाह रहा है ठीक है तो वह उसको डोनेट करके यह वाले जो आपका सिंबल बनता है callout बोलते हैं इसको ठीक है इतनी इसमें आप direct text लिख सकते हो तो वही बोला callout में आपका क्या होता है टेक्स्ट आप इंटर कर सकते हो callout see answer होगा इसको मैंने आपको उस वाले में भी कराया हुआ है which of the following is not a page margin इसमें से कौन सा page margin नहीं है हाँ जैसे comic में होता है जैसे comic में होता था ऐसे वाला सिंबल किसी को बुलाने के लिए कोई कुछ बोलता है तो आप newspaper में देखे होगे तो उसी को बोला जाता है which of the following is not a page margin page margin क्या नहीं है top left right center center का margin नहीं होता है center जो होता है वो margin में नहीं होता है भाई साथ center का top में left में right में margin आपका क्या page है यह और page का margin क्या होगा यह होगा उपर चुटा रहता इधर चुटा रहता और इधर चुटा रहता यहीं तो margin होता है आपके चारो साइड में तो center में कोई margin नहीं होता है D answer हो जाएगा आजा अगला question what is the minimum number of row and column in what table can be जो वर्ड में आप table बनाते हो इसमें row और column के number of संख्या minimum क्या हो सकता है minimum एक और रो भी एक हो सकता है minimum row और column एक एक हो सकता है सोनी जी इसकी PDF आपके paid class में लगा दी गई है ठीक है आप फ्री class आपको YouTube पे जो PDF है वो paid वाले बच्चों को मिले कुछ तो हमें difference करना पड़ेगा न आज spread seat consist of जो spread seat है आपका वो क्या consist कितने column रहते हैं बताओ 257 254 256 255 जब option में आपका ऐसे है तो समझ लो किसके बारे में पूछ रहा है 2003 के बारे में पूछ रहा है ना कि 2007 से उपर पूछ रहा है कि ठीक है कि क्या answer दोगे देखो इसमें extension भी जो 2003 की file होती थी उसमें Excel का extension लेकिन अब क्या है एक्सलेक्स है ठीक है यह है 2007 के बाद से ठीक तो यहां पर 256 अभी कली हमने जिक्र किया था तो सी और इसका answer 256 करेक्ट होगा ठीक है यह द्यान नखिएगा यह 256 होगा आजाओ बोला यहां पर बारे नमबर इस यूज़ तो expand the first letter of a paragraph into one or more line बताओ एक पारग्राफ को एक से ज्यादे लाइन में expand करने के लिए इसमें से क्या यूज़ किया जाता है टेबल यह तो नहीं हो सकता कैप्स नहीं हो सकता ड्रॉप या मार्जिन मार्जिन भी नहीं हो सकता ड्रॉप कैप ठीक है पारग्राफ को जैसे होता है किसके वाज़ास होता है ड्रॉप कैप के हो जासे होता है एक बार सभी लोग सेर करो भाई सेशन को जोरदार तरीके से ऐसे कैसे काम चलेगा Microsoft Excel इस विंडो बेस्ट पैकेज जो Microsoft Excel विंडो बेस्ट पैकेज है क्या होता है स्प्रेड सेट प्रिंट स्टाइल सीट या प्रिजेंटेजन तो इसमें आपके स्प्रेड सिट होती है ठीक है आंसर क्या हो जाएगा एक करेक्ट हो जाएगा यह आपका एकदम सही है जब अस्दर्स्ट मादेयो का नाम लेकबर सेशन को सेयर करो Microsoft Windows allow user to type a file name up to a character including spaces spaces को लेकर कितने character तक किसी file का नाम हम रख सकते हैं अभी कली हमने जिक्र किया था कली जिक्र किया था file का नाम कितने character तक हो सकता है maximum minimum एक और maximum कितना होगा minimum आपका एक हो सकता है और maximum 205 character हो सकता है 205 character हो सकता है ए आंसर आपका सही हो जाएगा किसी भी file का जो नाम होगा save करने के लिए वो अगला एदा special effect used to introduce slide in a presentation archive किसी कोई भी special effect हम जब slide में डालते हैं तो उसको क्या कहा जाता है उसको क्या कहा जाता है जब slide to slide डालोगे किसी text में नहीं डाल ले हो तो वो कालाएगा आपका क्या transition कालाएगा और किसी text या image में डाल ले हो तो वो animation कालाएगा which shortcut key are used to open the font size box font size box जो आता है उसको open करने के लिए कौन सा shortcut की लिए ते हैं कल एक question थाम लोगा control shift f1 वो f1 नहीं f12 होगा control shift f12 टाइप राइटर ने गरबर कर दिया था तो यह आपका print के लिए होता है किसके लिए होता है print के लिए होता है और जो कुछ लोग कर रहे थे control f1 जो होता है न यह आपका hide करने के लिए होता है आपर excel में रिबन को तो आंसर इसका क्या होगा control shift p के साथ आपका font का dialogue box खुल जाएगा font का dialogue box control shift p के साथ open हो जाएगा अपका MS Word 2013 sort by option is used for जो sort by option होता है वो किसलिए use होता है 2013 में to delete the content of the table नहीं to update the content of the table यह भी नहीं होता अपडेट के लिए नहीं हो तो sort का मतलब होता है आप increasing order में या decreasing order में कोई data offset कर रहे हो तो इसके लिए sorting वाला जो option होता है वो दिया जाता है आजा बोलना what is the shortcut key show and hide ribbon बारिंग Microsoft Excel वहीं आ गया ना Microsoft Excel में ribbon को hide करने के लिए और show करने के लिए कौन सा shortcut key होगा हां सी में पढ़ा था ना sorting bubble sort hip sort merge sort क्यों पढ़ाएगी नहीं है सब हां तो यहां क्या होगा जल्दी से बताओ यहां control F1 अभी मैं बताया हूं control F1 से ribbon जो होता है आपका एक्सल में वह हाइड और सो होने लगता है अगला परसन देखो यहां पर क्या होगा वाट में दा MS Excel output of the following function और लिखाया ऐसे और का मतलब अग इससे अगली वैलू और क्या होगी इससे अगली वैलू और क्या होगी जल्दी से बताओ 45 के बाद 46 और नहीं होता है 47 और होगा क्या होगा 47 और होगा 347 होगा नहीं false क्यों आएगा false क्यों आएगी वैलू नहीं point में तो इससे थोड़ी मतलब कि false आएगा बोला which of the following is a correct formula to check whether the value is cell A1 is event or odd whether the next display the according to if mod is close to event पे क्या होगी तीन सो छी आलिस जल्दी से बताओ इसको लो हट जल्दी से लो अग के इसका रोगा इसको क्या होगा which of the following is a correct formula to check whether the value is cell A1 is even or odd and whether the next is display according to बता कौन सा होगा if mod a1 is 2 is close to 0 or even यह तो नहीं होगा ना अगर 2 equal to 0 हो जाए अगर इसकी वैलू 2 से डिवाइड करने पर 0 आ जाएगा तो वो odd थोरी होगा यह formula तो गलत हो गया अगर 0 होता तो event print करेगा नहीं 0 होता तो odd print करेगा ठीक है देखो थोड़ा मुला कर लो तो यह बी वाला option सही होगा अगर mod a1 की value 0 होती है तो event otherwise odd यह formula गलत है क्योंकि 0 होगया तो पहले true क्योंकि यह true condition होती है यह false होती है तो यह true होगा यह false condition होगा तो अगर यह condition true होई तो true वाला value निकालेगा तो जीरो तभी होगा ना जब even होगा तब यह print होना चाहिए तो इसलिए यह वाला formula गलत तरीके से लिखा हुआ है हाँ करके देख लो बया नहीं भी स्वास है हमारे परता पावरपोइंट विंडो विद आउट तो यू स्वीचिंग दा फुल स्क्रीन इन Microsoft PowerPoint 2016 अलाओ तो प्ले ए श्लाइड शो बताइगे क्या होगा रीदिंग विव नोट पेज स्लाइड मास्टर या आउटलाइड विव बिना मोर्ट स्वीच किया आपका फुल स्क्रीन बोला आप प्लेड विंडो विदाउट तो यू स्वीचिंग दा फुल स्क्रीन इन Microsoft PowerPoint 2016 अलाओ यू तो प्ले शो तो क्या हो जाएगा कौन सा रीडिंग विव विव विदाउट रीडिंग विव तो यू स्वीचिंग दा फुल स्क्रीन बिना रीडिंग विव पे जाए हम स्लाइड सो नहीं कर सकते हैं तो यह यह हो जागा ठीक है बिना उसके स्लाइड सो की सुविधा कौन देता है यहीं देता आउट अप दा फॉलोईंग ग्राफिक लिस्ट लिमिट एमस्वर्ड वाजर सोलाव प्रोसेस रेंज अफ दा प्रोसेस डाइग्राम तो मोर कंप्लेक्स ग्राफ और्गनाजेशन डाइ जैसे क्या हो गया मैंने कहा कि आपको और भी अफुड डाइग्राम हो गया वल्डाइग्राम हो गया हुं छत्या región और cultural टाइप में किसमें होता था स्मार्ट में जितने भी चीजे ओति है what is one thing that all formula in MS Excel have in common क्या इस में से एक चीज होता है MS Excel के formula में common they all give the text in the result नहीं, they all give integer in the result नहीं, they all start with an at the rate sign नहीं they all start with equal sign यह आपका सम्में common होता है कि जितने भी formula होंगे वो किसे start होगा, equal to sign से होगा लग रहा है आप लोग को अब exam देना नहीं है इसलिए पहले दिन class में अच्छे खासे लोग थे लेकिन अब आप लोग के जो पढ़ने का मन है वो हट रहा है, तो अगर आपके पढ़ने का मन हट जाएगा तो हम भी हट जाएंगे आपके पीछे से मेहनत करने में तो ऐसा ना करो, आपके लिए इतनी मेहनत की जाती है कि questions को ढूड़ा जाता है previous year, फिर आपको कराया जाता है तो फिर क्यों admission लेते हो तुम लोग courses में the place in MS Excel that display the content of the current sale along with the content of same sale is card बोला है कि MS Excel का वो अस्थान जो वर्तमान sale के विशे वस्तु को उसी प्रकार प्रदर्शित करता है एक तरह से बताओ किसमें the place of MS Excel that display the content of the current sale along with the content of the same sale is card उसको क्या कहा जाएगा जोको formula बार में जाओगे तो जो cell का address रहगा वही cj formula में भी दिखाता है तो वो हो जाएगा formula बार a answer होगा formula बार in the run command dialogue box run command जब आप window के साथ window बटन के साथ क्या दबाते हो r दबाते हो तो ऐसे command कुल के आता है window ठीक है run command अब इसमें आप क्या लिखोगे कि आपका Microsoft word खुल जाए तो इसमें लिखोगे win word क्या लिखोगे win word तो यहां पर win word भी लिखोगे तभी खुल जाएगा win word.exe भी लिखोगे तभी खुल जाएगा ठीक है answer आपका b correct होगा 26 नमबर प्रशना आप आजएगे प्रगती जी निक जी आसी जी अच्छा इसका answer बताओ which of the following is a correct way to represent a cell c1 so that both the column and the row are absolute बताओ c1 को कैसे किया जाए कि row और column absolute हो इसमें से बताओ कौन सा सही होगा absolute बनाने के लिए इसमें से कौन सा सही होगा देखो अगर आपको column को absolute बनाना है तो यह column होगा इसके आगे dollar लगा दो रो को लग बनाना है तो रो के आगे dollar लगा दो तो यह sign जहां होगा वही absolute होगा यह d answer correct होगा d answer correct होगा the shortcut key to enter auto sum function auto sum function 2000 मलब excel में लगाने के लिए क्या shortcut key है हाँ dollar आगे होगा auto sum लगाने के लिए कौन सा shortcut key है auto sum हाँ एकदम सही जब आप कौन दिया है एक पड़ देख लें iu zi art plus equal to से auto sum formula लग जाता है यह आपका c answer सही होगा 28 नंबर question आजाओ to underline only word in a sentence leaving space between the word you can press मतलब जान लो जैसे यह लिखा हुआ Microsoft word तो इसको underline करें इसको underline करें इसको underline करें इस space को छोड़कर जो word है उसको underline करने के लिए कौन सा shortcut key use करेंगे यह पढ़ाया है मैंने class में आप सभी को जल्दी से बताओ क्या होगा हाँ सभी लोग u को देखे नहीं तो u का मतलब underline होता है और मैंने यही बताया था class अच्छे से देखना एक mcq भी जो कराया हूँगा उसमें भी यह question मैं कराया हूँ सब के सब d के साथ जा रहे है लेकिन सिमरन ने अपना answer बदल दिया c के साथ जा रहे है d पग जी b के साथ जा रहे है भारती जी c तो c वाले सही है control shift w होगा u के साथ मत जाओ control u से underline होता है लेकिन वो पूरा underline होता है आ जाओ control shift u नहीं होगा control shift w होगा करके देखो ठीके control u से underline होता है आ जाओ in ms word 2010 which type consists of the option of changing background color of a page page का background color करने के लिए किस option में जाओगे बताओ इसमें क्या सही answer होगा बहुत बढ़िया page layout में जाओगे तो वही पर page layout के बाद आपका क्या होता है एक command group होता है कौन सा होता है page layout में जहां आपका page का color दिया होता है page background command group होता है उसी में page color होता है उसी में आपका ऐसे page बना होता है और ऐसे आपकी बाल्टी ऐसे लटकी राती है ठीक है तो वही page color होता है यह ध्याँ रखना चलो अगले question पर आते हैं इसका बता हो अब file with the file extension is a word open in xml macro enabled document file macro enabled document file का extension क्या होता है जो macro होता ना recording वाली file उसका extension बोला अगर enable हो तो उसका document file क्या होगा जल्दी से बताइए क्या होगा इसमें do dot docm होगा dot docm जो होता है m jol होता ना macro enable बताता है क्या बताता है macro enable in ms word control home is used किसके लिए use होता है move the cursor to the beginning of document जो cursor है उसको शुरुआज से करने के लिए या move the cursor to the beginning of line या paragraph of line या all of the above control plus home से क्या होगा चलो a answer direct them सही move the cursor to the beginning of the document होगा a answer आपका सही होगा इसका what does control shift plus control shift plus plus की effect इससे क्या होता है control shift plus plus से क्या हो जाएगा ये भी मैंने आप लोगों को पढ़ाया था और question भी कराया है हाँ भी एकदम सही super script लगेगा क्या लगेगा मालो x की power square लिखना है तो super script लगे लगा to update the formula in a table press कोई भी formula अपडेट करना है table में तो क्या प्रेस करोगे कहा design tab में है option कहा है वहाँ पर design है option के साथ जाउनर आई कहां गया एक ही चीज़ बेट लगा के बैठे हो यहां design tab कहा है बताओ कहां design है option में जो रहेगा वो तो दावबे 2010 की का 2013 और 16 में design tab आया है नया यहां option में है design क्या रॉंग information दे रहा हूं यह बताओ जाओ 2010 खोल के देखो 2010 खोलो एक बर यहां option में क्या दिख रहा है तुम्हें design दिख रहा है साब साब page layout में जाओगे theme होता है page setup होता है और page gate ground होता है जादे चलाक न बना करो जैसा option हो ऐसा किया करो फिर जाब बहुत जादे ग्यानी हो तो आते हूं क्यों class में कि एच के भक्ति सागर जी क्या है बताई क्या रॉंग information है बताओ बताओ क्या है क्या जानते हो कोई यहां पर चीजे चीजे मेंसन किया गया है कि कौन से वर्जन से पूछा गया है दिमाग घांच चरने गई है तुम्हारा आता जाता कुछ नहीं है बस कहदो करने के लिए जाना ऐसे करना वहां पर फिर एक्जामिनर तुम्हें बताएगा अच्छे से मिलेगा नमबर चलो इनको लगता है कभी वर्ड खोल के देखे नहीं होंगे मैं स्वर्ड कैसा दिखता है लेटेस्ट बर्जन की बात करें वहांना बर्जन लिखा ने कुछ लिखा ऑप्शन के कॉर्डिंग आंसर दोगे कि अपने कॉर्डिंग आंसर दोगे आजाओ एक एक टाइम से मैं कॉर्चन खूज के लाता हूँ कि आपको एक्स्प्लेंड ना करना पड़े कहां कहां से कॉर्चन बन सकता है तो अप्डेट है फार्मूला इने टेबल ट्रेस दा कौन सा बटनाम क्रेस करेंगे F9 बहुत बने है F9 कीज के हम अप फार्मूला टेप पर दबाएंगे तो हम फार्मूला को क्या करेंगे बोला अप्डेट है फार्मूला प्रेसदा F9 किसी भी टेबल में हमें अपडेट करना होगा फार्मूला को आच्छा फार्मूला ऐसा नहीं है कि आप एक्सल में ही लगा सकते हो आप वर्ड के टेबल में भी फार्मूला लगा सकते हो लेकिन थोड़ा सा difficult हो जाता है क्या गलत है भाई साथ तनी हमें भी बता दो क्या गलत है क्या गलत है तुम जाओ एक बार देख के आओ अगर गलत प्रूफ कर दो तो बताओ जाओ देख के आओ एक बार और यह आया हुआ question है यह भी बता दे रहा हुआ कहां आया हुआ है डेली पुलिस कॉंस्टेबल 10 question आता है SSC के द्वारा वो question है और जाओ answer की तुम्हें मिल जा अगर मुफट में तो ले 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 ना उनसे next question the following tool bar display in the word application window by default वही तो बोल ना हूँ कुछ लोग बिना देखें आ जाते हैं तीर मार में उनको और कुछ नहीं होता है the following tool bar display in the word application window by default इसमें से कौन सा tool bar display करता word में application के by default form toolbar formatting tool bar drawing tool bar और अब देखो कुछ चीज़े हैं आपर 2003 case अपेक्ष में पूस्ता है अभी आपको अगर मैं बता हूँ तो यहां से कोई भी आपका जो toolbar होगा जो भी देख रहे हो form toolbar drawing toolbar अभी के version में आप नहीं पाऊगे अभी के version में आप नहीं पाऊगे यह question old version से है क्यों है क्योंकि अगर आपको option पता रहेगा कि आज के समय में कोई भी window में आपको by default यहां से नहीं दिखता है application window by default नहीं दिखता है यह 2003 में दिखता था किसमें 2003 में जब जाओगे तो उसमें आपको formatting toolbar दिखता है वहाँ पे tools option भी होता था 2003 में जब जाओगे ना tools option भी होता था word 2003 में by default आपको जो बार दिखता है formatting toolbar एक होता था ठीक है और उसमें tools option भी होता था जो 2007 के बाद चीज़े हट गए तो 2003 का version होगा जो 2003 का version जिसके पास होगा वो देख लेगा भी answer होगा यह option भी 2003 के सापेक्ष में set किया गया इसलिए 2007 के कोई भी option नहीं है मतलब 2007 के बाद जो भी आपके बार है टैप बार उसका कोई भी option यहां नहीं दिया गया है कम chances हैं पूछने का बस the fourth type of mail merger main document are चार प्रकार के mail merger होते हैं जो mail merger होता है आपका कहा होता है यह पहले बताओ किसमें होता mail merger mailing होता है page layout के बाद जाओगे reference होगा reference के बाद mailing होगा mailing में जब जाओगे तो वहाँ पे आपका merger होता है merger, mail merger मतलब आप mail बना के mail merger का काम होता ही है जैसे क्या होता ना एक ही document है suppose करो आपको किसी को invitation भेजना है तो आपने यहां लिखा dear यहां नाम यहां address तो इन सब चीजों को आप बदल सकते हो content तो आपका वही रहेगा ना कि मैं आपको invite करता हूँ इस दिन बनाए हो excel में तो उसको आप क्या कर सकते हो upload कर सकते हो उसमें तो उसमें आपका नाम content number address उसके through क्या होगा by default जितने भी आपके template बनाए रहोगे अपने आप यहां change हो जाएगा जिसका जिसका नाम रहेगा phone number address अपने आप change होता रहेगा उसका एक format होता है ठीक है तो यह किस-किस फार्म में होता है लेटर के फार्म में भी होता है इन्वालब के फार्म में mailing label and catalog के फार्म में होता है यह चार चीजे होती है D answer इसका correct होगा D answer correct होगा ठीक है और उसके बाद से आप outlook के through इसको mail कर सकते हो इसका जो mailing होता है वो outlook से connect होता है आप उसके through mail कर सकते हो यह mail merger यह आपका देखो क्या है कि यह आपका word का सवाल है We can insert a maximum number of column in MS word MS word में कितने column हो सकते हैं column मतलब आपके table में column table में कितने column हो सकते हैं maximum maximum कितने column हो सकते हैं 63 column हो सकते हैं maximum याद रखना 63 अगला है which of the following is not of the merge process इसमें से कौन सा merge process नहीं है प्रिव्यू दा मर्ज रिजल्ट फॉर्मेट में डॉकुमेंट एडिक डाटा सोर्स आइटेंटिफाई दा में डॉकुमेंट देखो यहां पर जो बोला प्रिव्यू दा मर्ज रिजल्ट मर्ज रिजल्ट जो आएगा आप जब मर्जिंग करोगे मेल मर्जी तो उसको प्रिव्यू देख सकते होगी क्या क्या है किसका लेटर कैसे कैसे है कैसे अड्रेस चेंज हुआ जैसे मैंने बताया एक लेटर का पिन्विटेशन काड का कि यहां ने हम लिख दोगे छोड़ दोगे एडरेस लिख लिख के छोड़ दोगे ठीक है तो मॉबाइल नमबर लिख के छोड़ दोगे बाकी आप पूरा लिख दो जो भीपी इक्सल सीट रहेंगा एक पने नम एक पर address, एक पर mobile number और जितने लोगों कर रहेगा 1, 2, 3, 4, 5, 6 उन सभी का अपने आप by default पहले पर जोगा name के आगए उसका नाम आजाएगा उसका address आजाएगा, उसका mobile number आजाएगा तो ऐसे invitation car को आप देख सकते हो preview कर सकते हो ठीक है तो यह हो सकता है आवाज बूज रही है अभी देखो ठीक है तो बी answer आपका यह नहीं हो सकता है बोला थिजर्स टूल थिजर्स टूल जो होता है MS Word में किसले यूज कई आया था spelling suggestion के लिए synonyms या antonyms word के लिए translate किया नन अब दीज तो यह जो थिजर्स होता है dictionary होता है इसमें synonyms और antonyms का word होता है क्या होता है आपके विलोम या परिवाची जो होता है वो चीजे इसमें होती है बी होगा translate के लिए नहीं use होता है MS Word for what does ruler ruler मतलब झो ऊपर ruler आता है ruler काई अपका यहां पर ruler होता है यह सपोस करो आपके उपर की tag होगा है वो रिबन हो गया और यहीं पर आपका ruler आता है आपका horizontal और vertical ruler होते हैं तो वही बोला है यह ruler क्योंता है देखो, tab को भी आप set कर सकते हो, tab की space कहां हो, तो ऐसे इसको margin से indent भी set कर सकते हो, indent मतलब left या right बात होता है, page के margin को भी ruler से set कर सकते हो, सब कुछ कर सकते हो, all of the above कर सकते हो, D. answer इसका सही होगा, चालिस नमबर प्रस्ट विच मैनू इन MS वर्ड कैन बी यूज चेंज करेक्टर साइज एंड टाइप फेस ये भी आपको नहीं मिलेगा ये भी आपके जो हैंगे को व्यू टूस फॉर्ड में डेटा ये जितना भी है आपका ये आपका 2007 का नहीं है ये 2003 से जो पिछले वर्जन है उनका मैनू दिया हुआ है क्यूंकि अभी के मैनू में सिर्फ आपको व्यू मिलेगा बाकी और नहीं मिलेगा टूस भी नहीं मिलेगा अभी के मैनू में जाओगे तो आपको टूस भी नहीं मिलेगा हाँ उसके बाद एक्सल में जब जाओगे एक्सल में जाओगे तो आपको डेटा तो मिल जाता है लेकिन फार्मेट और टूल्स नहीं मिलेगा एक्सल में जाओगे तो डाटा तो मिल जाता है लेकिन फार्मेट और टूल्स नहीं मिलता है कान फटे जा रहे हैं अब आज कम कर लो आसुतोस तो यहां पर क्या हो जाएगा विच मेनों इनमेस वर्ड केन भी यूजड वर्ड की बात किया है तो वर्ड में ना डेटा भी हमें देखने को मिलता है ना टूल्स ना फॉर्मेट से व्यू देखने मिलता है 2003 में जो हमारा था वहापको क्या मिलता था जहां पर आपका क्या करता है यहां चेंज करते थे किस्में फॉर्मिट में जाकर format में जाके ठीक है format में जाके हम size जो अभी हम लोग home में करते हैं न text की size उसको what is the extension of file in MS Word 1907 से लेकर 2003 तक कौन से extension होता था 2003 तक document का extension DOC होता है क्या होता है DOC और .docx जो होता है वो किसका होता है वो आपका 2007 के बाद से होता है 2007 के बाद जितने वर्जन आए और अगर आप कहें DOC क्या होता है तो macros macros enable होता है क्या होता है macros अगर enable है आपके file में और save कर रहे हो तो यह हो जाएगा तो अभी answer क्या हो जाएगा DOC हो जाएगा जाएग अगला प्राशन वाइडर और फूटर यूज इन MS वर्ड क्यों हैडर फूटर MS वर्ड में यूज करते हैं to enhance the overall appearance of the document document के appear को enhance करने के लिए to mark the starting of the page to make a large document more readable या to allow a page header and footer to appear on a document when it is printed किसलिए header footer हम लोग इस्तमाल करते हैं बताओ यहां देखो to allow a page headers and footers to appear on the document when it is printed भाई हम header footer इसलिए तो लगाते हैं कि जब भी हम print कराएं तो header footer है जब मान लोग किताब है किताब में header और footer लगा रहता है footer में आपके information दी रहती है यहां पर page number होता है header में आपका topic नाम दिया रहता है फिर बीच में content होता है तो वो उस purpose से लिए ले रहा है जाता है कि यह print हो ऐसा हो कि नहीं प्रिंट ही ना हो ठीक है तो the answer इसका सटीक होगा in ms word shortcut की shift or delete is used to delete the selected item permanently without placing the item in the recycle bin या copy the selected item rename the selected item नहीं नहीं यह होगा create a shortcut to the selected item नहीं यह भी नहीं होगा यह क्या होता shift or delete की मार जब दबाओगे आप तो permanently बिना recycle bin में जाए कोई चीछ delete हो जाती है ठीक है answer a आपका सही जबाब होगा 44 नंबर प्रस्ण आपके screen पर है बोला what is the default number of line देखो आज word सबसे ज़्यादे word के question है word के पूरी तरह आपको maximum question में करा दिया इसके बाद वाले में excel जादे रहेगा ठीक है in the default number of line the drop और drop cap ठीक है इसमें बोला आए कि जो number of line होती है जैसे drop cap जब हम लगाते है तो by default कितना number कितनी line लेता है later वो ही भी later by default कितनी line लेता है वो आपसे पूछ रहा है तो by default तीन line लेता है अब maximum इसका कितना होता है maximum आपके 10 line होती है drop cap में जब जाके देखोगे वाँ पे और drop cap कहा होता है बताओगे कोई जो drop cap है आपका वो कहा होता है जल्दी से बताओ कोई drop cap कहा होता है जब आप insert में जाओगे और text command group में जाओगे जो header footer के बगल में text command group होता है उसमें आपका word art के बगल में जहां word art रहता है न ऐसे उसी के बगल में ऐसे drop cap लगा रहता है जब उसको आप उस पर click करोगे drop cap पर drop down करोगे तो वहाँ none drop paid margin आता है और जब drop cap option पर click करोगे तो वहाँ पर आपका आता है line to drop distance from text ठीक है text का distance कितना होगा यह सब चीजी आती है तो वहाँ देखोगे तो by default 3 होता है minimum जो होगा आपका minimum एक रहेगा और maximum 10 हो जाता है line ठीक तो यह ध्यान रखेगा यहाँ ते answer by default 3 होगा इसका सही अब 45 नंबर प्रशने का answer दीजिए अब बुकमार्क is an item or location in a document that you identify name for future reference which of the following task is accomplished by using bookmark बुकमार्क करने पर हम कौन सा काम कर सकते मताओ to mark the ending of a page of a document to quickly jump to a specified location in the document to add hyperlink in a webpage none of that is अगर आप किसी चीज को bookmark किये हो कहीं जाकर तो आप क्या करोगे जो भी bookmark किये हो document में उसी पर direct jump हो जाओगे ठीक है bookmark का मतलब आप उस चीज पर उस text पर direct पहुच जाओगे to quickly jump to a specified specific location in the document जिसको भी bookmark किये हो page को किये हो किसी text को किये हो तो वहाँ आप पहुच जाओगे बी answer एकदम सही होगा 46 number first what is the maximum number of line you can set for a drop cap maximum number कितना कर सकते हो अभी हमने बात किया 10 हो सकता है maximum जो drop cap में line जो होगी वह maximum 10 हो सकता है how can you insert a sound file in your word document word document में अगर sound file insert करना हो तो किस process से insert करोगे जल्दी से बताओ word file में अगर sound आपको insert करना हो तो किस से करोगे बताओ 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 क्या होगा from insert sound menu option from insert file menu option from insert object menu option ठीक है या none of these क्या होगा इसमें से answer बहुत बढ़े औप्जेट में आप्शन ये टेक्स्ट वाले कमांड गरूप में होता है from insert object menu option से आप कर सकते हो sound file को बोलाग macros क्या होता है small program create in MS Word to automate a repetitive task by using VVA visual basic जो है array होते हैं उससे small added on a program data install after word if you needed them programming language that you can use the customized MS यह नहीं होता है large tools in word such as mail merger क्या होता है कोई भी आप repetitive task कर रहे हो उसको क्या करता है recording का काम करता है उसको record कर लिए जहां जहां use पड़ा वो shortcut की बना है उसको paste करते चले गए तो यह small program होता है जो create किया जाता है MS Word में जो क्या करता है repetitive task को handle करता है a answer correct हो जाएगा क्या हो जाएगा इसका answer a correct हो जाएगा 49 template store template जो होता है store किया रहता है क्या store करता है graphics text style macros customize word command setting auto text entries आजाओ यह क्या हो जाएगा all of the above हो जाएगा क्या हो जाएगा graphics भी होता है customize word भी होता है आप word को customize कर सकते हो template में ऐसा नहीं जो बना है उसको बना ही रहेगा उसको अपने इसाब से change भी कर सकते हो auto text entries भी होती है उसमें ठीक है तो यह सब ही होता है आपके template में 50 number question या index कहते है क्या कहते है जैसे आपका बना कहूं vertical separation मतलब vertical यह हो गया column के बीच में जाएगा आप मालो page है आपका इस page को अगर दो column में किया जाए तो यहाँ पर आपको space दिखता है न यहाँ से यहीं तब तो लिख पाते हो यह से यहीं तो लिख पाते हो यह space आपको इधर column में भी होता है तो उसको क्या कहा जाता है gutter gutter margin आपके सिर्फ उसके लिए होता है printing जो आपका छोड़ा जाता है उसके लिए देखो जब column में जाते हैं जितना भी column करोगे तो यह जो space होता है यह भी margin ही कहा लाता है यह भी क्या कहा लाता है margin ही कहा लाता है C answer होगा C answer होगा margin कहलाएगा ठीक है तो यह 50 प्रशन हुए अभी तक हम MS Word के maximum प्रशन आपको करा दिये हैं अब इससे जावे हमें नहीं रखता है कि आपको exam में मिलेगा ठीक है लेकिन last time एक और चीज़े मैं बोल के जा रहा हूँ आप लोग 2010 के जिसके पास 2000 मतब 7 के बाद जो भी word होगा उसके सभी menu bar को देख लेना एक बार open करके कि हर menu bar में कितने command group है क्या है कितने command group है कितने command group है और उस command group में कितने command है ये जरूर आप लोग देख लेना ये बहुत ही जरूरी है हो सकता है कुछ image से ही photo खीच के दे दे जैसे computer operator में word art word art होता है न ऐसे ये बना रहता है उसी का photo खीच के दे दिया था कि ये क्या होता है मालो आप से एक photo खीच के ऐसे पूछ आप असानी से प्रषन कर सकते हो तो visualization बहुत जरूरी है आप को word करने में ठीक है तो इन सबी को इस जबात को मैंने जो बोला कि menu option खोल लेना उसके हर command group को अच्छे से देख लेना किसमें क्या-क्या चीजे हैं ठीक है बाकी Monday कल भी class लेंगे तो कल हो सकता है हम लोग एक्सल को पढ़ाएंगे एक्सल की जितने question होगा वो जादे से जादे मैं कराऊंगा अभी तब mix ही करा रहाता लेकिन आप थोड़ा-थोड़ा सभी के करा रहा हूँ जो बचे हुए question है ठीक है कुछ previous year है और कुछ बचे हुए question है इसमें चलिए लेकिन हाँ थोड़ी आप लोग share करो संख्या बल को बढ़ाओ ऐसे कैसे काम चलेगा बताओ अगर यही speed रहेगी कि आप लोग को पढ़ना नहीं है exam भाई आपके सर पे है और उसके बाद भी चलो जिसका UPPCL का एक महीने बाद भी है लेकिन है तो practice नहीं करोगे तो क्या एक महीना कोई time नहीं होता है भाई साब ठीक है और जो JCO पहले हार मान के बैठ गए हो कि नहीं पढ़ेंगे exam में इतना जल्दी हो गया तो वही बात ह कहा जा सकता है क्या कहा जा सकता है उसको कि पहले ही अगर आप हार मान गए हो तो मन के हार हार है और मन के जीते जीत वही वाली बात है अगर मन से हार मान गए हो तो भाईया पहले ही हार मान जाओ गए चलिए तो एक बार ये काम जरूर कर लेना आपके पास laptop है तो ये चीज जरूर करना क्यूंकि visualization से question आजकाल बनने लगे हैं नए trend में देखने को मिलते हैं हम लोग start करते हैं question को देखो ये रहा पहला question आपके screen पर आ गया है इसका answer बढ़ाई what is the default left margin in word shift office से कितना करोगे maximum हो गया भाई what is the default left margin in word 2003 document जो margin आप खोलोगे न पेज का तो यहां आपसे 2003 का पूछा है तो मैंने आपसे बता है 2007 के बाद आपको सवी version में common मिलेगा लेकिन 2003, 97 से लेकर 2003 तक जो है इसमें आपके same feature थे 2007 से लेकर 2019 तक की बात करें तो maximum feature इसमें same है पहला answer होगा one चलो one दे रहे हैं नई 2.5 बता रहे हैं होगे इंदर चलो हाँ थोड़ी सी गलबर कर रहे हो जो आपका left margin होता है default अगर जो होता है default आपका margin अगर जो खोलोगे word में तो default margin का अभी 2000 अगर हम 10 की बात करें तो सब 1111 होता है टॉप, बॉटम, लेफ्ट, राइट लेकिन जब 2003 की बात करते हैं तो उस समय 1.25 होता था कितना होता था 1.25 होता था 2.5 नहीं 1.25 याद रखो ठीक है अगला question हम बढ़ते हैं What is the maximum font size you can apply for any character किसी character के लिए हम maximum कितना font size यूज कर सकते हैं इसका answer जल्दी से आप लोग comment के माध्यम से बताओ कि क्या सही जबाब होगा 1638, 72 कुछ लोगों का रहा है 72 देखो option में ये कहीं नहीं दिया है ये बोला maximum font size you can apply for any character किसी character के लिए आप कितना font size यूज कर सकते हो आपको कहीं ये नहीं दिया है कि जो font style का drop down होता है उसकी बात नहीं कुछ किया है question incomplete नहीं है आयूस जी साफ साफ लिखा है कि what is the maximum font size you can apply for any character किसी character के लिए maximum font size कितना आप apply कर सकते हो ठीक है अगर question 72 के भी हाग पे पूछा तो वो formatting toolbar जरूर पूछता ठीक है 163 नहीं होता है 1639 होता है option B होगा आप उस पे मारना सर्च करना 1639 होगा चलो हिंदी इंगलिस से क्या लेना देना है question तो बहुत आसानी है question तो हिंदी इंगलिस से सेमी है to get a symbol dialogue box which one of the menu can choose symbol अगर आपको symbol लेना है तो आप इसमें से कौन सा menu जो है choose करोगे अभी बताओ इसका सही जब आप क्या होगा अगर आपको symbol लेना है तो कौन सा menu आप choose करोगे format format में कहा होता है योगेंद्र कामनी जी insert बता रहे है शोनी जी c बता रहे है सौरब जी insert बता रहे है बिंदिया जी insert एकदम सही जो insert के साथ जा रहा है insert में जब जाओगे तो सबसे last command group जो आपको मिलेगा वो symbol का मिलेगा उसी में आपका symbol का sign ये रहता है ठीक है उसी में आपका रहेगा अगला प्रसन आपके screen पर आ गया है autocorrect was originally designed to replace word as you type autocorrect में क्या होता है जैसे क्या होता कोई चीज लिखते हो तो वो गलत होता है तो उसको automatic correct हो जाता है sought and repetitive होता है या misspelled होता है या ननब दैवब होता है जो autocorrect है वो किस पर काम करता है जब आपकी misspelled हाँ सही बात है grammatically error नहीं आपकी spelling जब mistake होती है एक बार सभी लोग share कर दो हर हर माहदेव का नाम लेकर जब आपकी spelling mistake होती ही तो वो आपका अलग दिखने लगता है आपके mobile के keyboard में भी जब आप typing करता हो तो वही feature काम करता है तो जब miss spell होता है तो वो अपने आप वहाँ पर आज आता है spelling आप सही कर सकते हो किसी की spelling लिख रहे हो कुछ चीज भूल गए आपको कोई लेट है तो अपने आप वहाँ पर rate बन जाएगा और आप वहाँ से क्या कर सकते हो चूज कर सकते हो कि इसका सही spelling क्या होगा right click करके आजाओ Inward the mailing list merge mailing की जो list होती है उसको क्या कहा जाता है data source कहा जाता है sheet कहा जाता है data sheet कहा जाता है या source कहा जाता है जब मैंने कहा था आपको mail merging जब करते हो तो mail merging के समय आपको एक database type का तयार करना पड़ता है ठीक है तो उसमें आपको नाम, address, phone number यह सब लिखते हो उसी के recording जो आपके merger envelope होता है जो भी होता है उसको आपको भेजना होता है तो उस चीज को क्या कहा जाता है यह आ रहा है बहुत बढ़िया है जिसका answer data source आ रहा है बैतरीन है data sheet तो आपका excel में होता है sheet जो होती है यह जो होता है data source होता है यह answer सही होगा यह answer correct होगा अगला question है what is the default font size of a new word document based on normal template ठीक है default अच्छा जहां पे कोई version न दिया हो आपको तो आप answer किसको मारोगे अगर option में दोनों चीज दिया हो अभी मैंने जैसे मैं बताऊंगा आप लोगो को कि ऐसे प्रश्ण में किस option को जादे prefer करोगे suppose करो जैसे यहां पे यहां पे बोला what is the default font size of a new word document अगर आपका font size क्या होता है तो सबके answer 11 point आ रहा है कुछ लोग लग रहा है नहीं laptop देखते हो चाहे वर कभी खोल के नहीं देखते हो कि आपका by default font क्या होता है और मैंने पढ़ाया भी है आप लोगों को class में मैंने आपको दिखाया है कि by default जो आपका font होता है वो कैलिबरी ठीक है यह होता है और body यहां पर लिखा रहा था और इसका जो size होता है वो 11 होता है यह जो आपके 2007 है ना उसके बाद से जितने version है उसमें होता था लेकिन सम्तानवे से लेकर अगर हम 2003 की बात करें तो यहां पर times new roman होता था क्या होता था times new roman होता था और इसका by default जो size होता था वो 12 point होता था समझ गए मेरी बात को तो यहां अगर version आपको नहीं दिया है और option भी देखो 12 तो दिया नहीं है अगर दिया भी रहता तो आपको maximum 2010 को मार के करना है ठीक है मतलब recent को मानना है ठीक है recent को मानना मतलब 2007 के बारे मेर मानना है तो यहां हम 11 देंगे 11 point by default हमारा font size होता है समझ में आगे सभी को चलो अगला को है क्या होगा इसमें से क्या सही जबाब होगा जल्दी से बताओ एक बर सभी लोग मादेयों का नाम लीजिए और सेशन को सेर करिये बाई कैसे कम एक्जाम लगा हुआ है यहीं पर UP PCL का भी है और JCA वालों की भी computer आनी है लेकिन कोई serious नहीं है ऐसे पढ़ाई करोगे चलो DDFD aerial होगा अभी अभी मैं बता के गया हूँ और उसके बाद भी गलती कर रहे हो What is the default font used in MS Word 2016 2016 पूछे 10 पूछे 19 पूछे बच्चो तो मैंने कहा 2007 से लेकर अभी तक जो वर्जन है और 97 से लेकर 2003 जो वर्जन है यह एक केटिगरी के हैं और इधर वाले एक केटिगरी के हैं तो कैसे आप लोग answer दे रहे हो कि aerial होगा aerial नहीं होगा none of these होगा क्योंकि answer जो होगा वो आपका वो calibrary ही होगा यह वाला ठीक है यही font आपका होगा by default इस में समझ में आ रहा है की इंडेंट मार्कर control all the lines except first line ठीक है फर्स्ट लाइन को छोड़कर बाकी में इंडेंट लगाने को क्या कहा जाता है ऐसे इंडेंट लगता है आपका तो उसको क्या कहा जाएगा left indent मार्कर first line इंडेंट मार्कर right indent मार्कर yah hanging indent मार्कर हाँ Calibri is the default font size बहुत बढ़िया है इसको क्या कहाता है जब भी आपका front line same हो बाकी line में आपके indent लगे हो तो ऐसे को hanging indent कहा जाता है hanging indent marker कहा जाता है बहुत बैतरी इन जबरदस्ट How many different position can you see a drop cap drop cap मैंने बताया था उसकी line भी बता दिया maximum कितना होता है by default कितना होता है ठीक है लेकिन जब आप drop cap को choose करोगे उस पे click करोगे जो drop down बनके आता है तो वहाँ पे आपका एक normal करके होता है ठीक है और क्या होता है एक जो होता आपका dropped होता है एक क्या होता dropped होता है और तीसरा जो position होता है वह margin होता है क्या होता है margin ठीक है margin होता है ड्रॉप्ड मतलब थोड़ा बीच में हो जाएगा margin मतलब थोड़ा margin के पास आपका drop cap लगेगा तो actual में आपके कितने position होते है position आपके पूछा है none कोई position नहीं होता है नहीं गलत जा रहो यह जो none होता है नन मतलब होता कि कोई position नहीं तब drop cap लगेगा ही नहीं नन का मतलब लगेगा नहीं लेकिन इन दोनों में drop cap लगता है तो इसलिए इसको position कहा जाएगा दो ही position होते हैं कितने होते हैं दो ही position होंगे हिंदी में मैं बोल दे रहा हूँ देखो drop cap को drop के बोलेंगे यहां बोला how many different position कितने position होंगे मतलब अस्थान होंगे किसके drop cap लगाने के आप word खोलना word में आप जब क्या करोगे word में किसमें होता है drop cap यह बताओ जब insert में जब जाओगे तो insert में ऐसा symbol आपको दिखता है drop cap का और यहां पे जब आप symbol को click करोगे तो आपके सामने ऐसे खुल के आता है लेकिन पहला यह होता है कि none का none का मतलब होता drop cap मतलगाओ ती वो कोई position नहीं होगा आपका क्या होगा वो कोई position नहीं खलाता है उसके बाद से एक आपका बना रहता ऐसे और यह होता है इसको कहा जाता है आपका क्या dropped और एक आपका ऐसे बना रहता है और ऐसे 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 होता है ठीक है वो ध्यान रखिएगा एक मतलब आपका पूरा ऐसे होता और एक आपका ऐसे ऐसे होता है इसको कहा जाता है dropped इसको कहा जाता है margin in margin ठीक है क्या बोला जाता है in margin इन मार्जिन बोला जाता है तो पोजीशन बेसिकली आपके लगाने के एक यह हुआ है और एक यह हुआ दो ही पोजीशन हुए आंसर टू होगा इसलिए मैं बोलता हूँ आपको मैनू सभी ओपन करके जरूर देखना है समझ गया ना तो देख लो समझ जाओगे which of the following is used to create newspaper style column इसमें से बताओ newspaper style column हम किस से use करते हैं कैसे create कर सकते हैं format column table insert table या format tab या insert test box देखो न्यूस कंप्यूटर नहीं है अरे कंप्यूटर होना बहुत जरूरी है MS Word PowerPoint Excel यह आपको सबसे अच्छा अगर कोई teacher पढ़ा सकता है वो मैं नहीं हूँ वो आपका कंप्यूटर है सिंपल सी बात में बोलना हूँ पोस्ट की पावर कौन से पोस्ट की पावर यहां बोला which of the following is used to create a newspaper style column newspaper हमेशा इस तरह लिखा जाता है column में तो उसमें क्या formatting formatting column में ही लिखा जाता है इसलिए answer A होगा आपका उसाजी वेरी वेरी गुड इवनिंग सभी का स्वागत है कहां लेट लेट सो सो जग के आ रहे हो क्या तुम लोग क्लास में आज अगला है प्राशन कि column dialogue box can be open for कैसे open करोगे जो column dialogue box होता है उसको open करने का बोला प्रेस आल्ट ओसी फॉर्मिट मेनू कॉलम सम मेनू डबल क्लिक ओने कॉलम स्पेस इन रूलर और अल आफ दा एवर्ब मैंने एक जॉब प्रोफाइल की वीडियो तो बनाई है वहाँ पे आप जाके देख लीजिए डी आंसर होगा एकदम सही है और अब दा एवर्ब होगा आपका आल्ट ओसी जब दबाओगे आप तो आप देखो आल्ट ओसी दबाने पर क्या होगा ठीक है आल्ट ओसी दबाओगे तो कॉलम की पूरी फॉर्मेटिंग आपके सामने आ जाती वन टू थी फॉर जो भी होता है आपके कॉलम जो होंगे किस तरह से करना वो भी होगा फॉर्मेट मेनू में यह फॉर्मेट मेनू ले लिया इसका मतलब 2003 की बात कर रहा क्योंकि फ पर डबर क्लिक अंग कॉलम इस्पेस इन रूलर जहां कॉलम स्पेस रूलर में वहाँ पर जाके आप कर सकते हो ओल अब द यह पूरा डी सही है इसका विच आप दे फॉलोइंग इस नॉट दा पार्ट आफ इस्टेंडर ओफिस सूट स्टेंडर ओफिस सूट का कौन सा पार्ट नहीं है डेटाबेस, फाइल मनेजर, इमेज एडिटर, वर्ड प्रोसेसर बताओ MS ओफिस सूट में पढ़ते तो आप लोग मैक्सिमम ती नहीं हो लेकिन और भी चीज़े होती है, जैसे MS SS है का का थो, लालू की तरह बोली है अच्छा, इस डाटाबेस जो है, आपका MS SS हो गया ये भी आपका किसमे होता है आपका Microsoft Office सूट के अंतरगत ही आता है लेकिन File Manager जो पार्ट है, वो Operating System का पार्ट होता है Image Editor भी MS Editor आता है, Microsoft का Image Editor आता है Word Processor भी Office का ही पार्ट होता है तो B Answer क्या होगा, ये Office का पार्ट नहीं है Office Suite का पार्ट नहीं है समझ गए MS Office Picture Manager आता है कि नहीं देखो MS Office Picture Manager ये हो गया ना, वही चीज है तो Image Editor तो होई गया, उसमें Edit तो करी सकते हो Image को अब यहां बोलो, where can you find the Draw Table Tool Button Draw Table Tool Button हम कहां पाएंगे Formatting Toolbar में, Drawing Toolbar में, Standard Toolbar में या Tables and Formatting Toolbar में क्या इसका सही जवाब दोगे आप लो हाँ, अभी देखो जो आंसर क्या दे रहे हैं, इसका डी लोग दे रहे हैं, चलो इसका आंसर तेरा का डी, एकदम सही है, क्यों? कि जो Formatting Toolbar है, यह आपको 2003 में मैंने कहां मिलता है लेकिन जब 2007 में आओगे, तो वहाँ पर आपको इंसर्ट में, जो यह Table and Formatting Toolbar है, यह 2003 में इंसर्ट में जाओगे, इंसर्ट के Table में जाओगे और Table में जाओगे, वहाँ पर आपको कॉलम में मिलेगा, Draw Table वाला पार्ट, ठीक है? वहाँ पर Draw वाला मिलेगा देखो, कुछ नहीं, आपको 2003 है 2003 को देखना है जो देख लो, एक बार खोल के उसकी विंडो अगर कहीं मिले तो, बहुत जरूरी नहीं है लेकिन जो अज़र 2007 के बाद कोई भी आपके पास हो, चाहे 2010 हो, चाहे 2013 हो सम्मे सेम चीज हैं, क्योंकि उसका Base कौन है? 2007 है ठीक, यहाँ जाओ अगला है, Simmer, Sparkle Text, Blinking, Background, etc. आर, Non, As यह सब क्या है? Simmer, Sparkle, Blinking, यह word art है? Font style है? या text effect है? या font effect है? इसको आप क्या कहोगे? यह चीज क्या है? जल्दी से बताओ ये इसे आप क्या कहोगे वर्ड नहीं है ये आपके टेक्स्ट इफेक्ट है ब्लिंकिंग करके टेक्स कलर चूज करते हो न इफेक्ट का ये टेक्स्ट इफेक्ट होते हैं ये कैसा है टेक्स्ट का इफेक्ट होता है कि आपको स्पार्कलिंग हो रिफ्लेक्शन वाला हो ये सब टेक्स्ट इफेक्ट है आप देखना हूँ है टेक्स इफेक्ट में जाके what is the shortcut key you can press to create a copyright symbol यह भी कई बार exam में पूछा गया है copyright symbol को लेने के लिए आप कौन सा shortcut key use करोगे copyright symbol कौन सा होता है यह symbol जो होता है copyright का symbol होता है तो वो आपका किस से आएगा alt ctrl c से करोगे तो copyright symbol आएगा चलो अगला प्रशन बोला how can you assess the font size tool on formatting toolbar formatting toolbar में का font size जो होता है font size tool का एक dialogue box खुलता है वो dialogue box आप किस shortcut key से खोल सकते हो रहे साहिद हमने पहले भी discuss कर लिया सुभम जी खुस रही है मस्त रही है स्वस्त रही है जबरदस्त रही है चलो करा देंगे question उसके भी करा देंगे तो यहां हो जागा control, shift, p के साथ जैसे ही दपाओगे तो एक dialogue box font का खुलाएगा वहां आपके font size सब कुछ उसके बास एक advance यहां आता है ठीक है उससे भी प्रस्ण कई बार दिखाता है तो वो सब dialogue box खोल के देख लेना एक बार किसमें क्या-क्या होता है तो यह आपका answer होगा D's का बोला how can you make the selected characters super script super script बनाने के लिए आप कौन सा shortcut की यूज़ करोगे इसका सही answer बता यह क्या होगा अगला प्रस्ण हो इसका क्या हो जगा इसका सही जवाब क्या हो जगा सब बोलें control safety B option एकदम सही इसको तो कराया भी हूँ तो B answer एकदम सही होगा सब लोग सही हो बोला how can you increase the font size of the selected text by one point एक point अगर selected text का increase करना हो तो आप कैसे किस shortcut की से increase कर सकते हो आचा तुम लोगों में मैंने shortcut की का PDF abbreviation का PDF वो रखवा दिया उसको जरूर एक बार देख लेना एक point increase करना हो कोई भी font size तो आप इससे करोगे ठीक है और decrease करना हो तो उससे उल्टो वाले से करोगे ठीक है अगर एक point decrease करना हो तो इससे होगा ठीक है तो answer यहाँ पर a answer correct होगा 19 नमबर बोला है what is the smallest width of a column column का कोई भी आपका जिससे मालोगे column है इस column की smallest width क्या होगी सबसे ठीक है 0, 0.5, 1 या 1.5 जल्दी से बताइए 0.5 वाले एकदम correct है 0.5 होता है how much space in minimum must be provided between columns column के बीच में column के बीच में कितना space आपका provide किया जाता है 0, 0.5 या 1 या 1.5 1 नहीं होगा इसका जो होगा वा 0 होता है जो column का space होता है कि एक column आपका ये है फिर दूसरा column उसके बीच में कहा space होता है एक column आपकी ये हो गई ना दूसरा column ये हो गया तो इसके बीच में space कहा देखने को मिलता है जैसे मालो आप दुक ये column है ऐसे row चलता है तो ये column आपका ये है यह column यह है तो column यह वाला part हो गया इसके और इसके बीच में space कहां देखने को मिलता है तो वो zero होगा बोला which of the following position is not available for font on MS Word अब बताओ यह क्या है यह कभी खोल के देखे ही नहीं होगे normal, raised, lower or centered ठीक है यह कैसे यह बोला है which of the following position is not available for font on MS Word MS Word के font के लिए कौन सा position आपका नहीं रहता है जल्दी से बताओ यह कैसे देखोगे ctrl, shift, p दबाओ जब ctrl, shift, p दबाते हो तो पूरा उसमें देख लो ctrl, shift, p जब दबाओगे तो dialogue box खुलता है यहां लिखता है font और यहां लिखता है advance ठीक है तो font वाले में आपका पूरा font से related चीज़े रहेगा ठीक है उसमें आपका complex script रहेगा effect के part रहेंगे ठीक है और जैसे ही advance वाले पर click करोगे तो advance वाले में आपके क्या रहेंगा advance में character spacing आता है ठीक है character spacing यहां पर लिखा रहता है character spacing इसी में एक होता है drop down position के नाम से इस position पर जब आप click करोगे drop down करोगे ऐसे तो उसमें आपके तीन चीज़े दिखेंगे by default normal होता है तो normal raised allowed यह होंगी लेकिन centered नहीं होता है देख लेना करके ठीक है तो यह answer क्या होगा कि centered नहीं होगा d answer correct होगा आपका यह करके देखना advance में जाना position होता है वहाँ drop down को करना सिर्फ तीन चीज़े मिलेगा आपको बोला what is the maximum scale percentage available in scale drop down box अब यह scale drop down box क्या होता है देखो scale drop down क्या होता है कि आपको menu आपको अगर कुछ जो है ribbon आपको extra लगाना हो जो menu होते हैं उसमें तो आप file में जाना ठीक है जब file वाला option होता है ठीक है practically done चलो बहुत बढ़िया practical भी done करते रहो file वाला जब आप होता है file में जाना file पर जब click करोगे तो आपका एक ऐसा यहां से वे सब कुछ लिखा होता है तो यहीं पर आप्सन आता है उस आप्सन पर क्लिक करना help में help में option आएगा उस option पर क्लिक जब करोगे तो आपका क्या आता है उसी में उसी में आता है एडवांस या कस्टमाइज रीबन क्या आता है कस्टमाइज रीबन करके आता है रीबन को कस्टमाइज कर सकते हो रिबन के कस्टमाइज में आपका क्या होता है main tab करके यहाँ पर खुलेगा जब आपका तो दो पार्ट में रहेगा ऐसे ठीक है यहाँ पर आपका customize कर सकते हो जो भी tab में जोड़ना चाते हो तो यहाँ एक tab होता है design के नाम से design के नाम से ठीक है उसी में आपका एक होता developer के नाम से क्या होता developer drop-down box मतलब drop-down list होता ऐसे drop-down जैसे आप लोग कुछ select करते हो ना तो word में आप drop-down list बना सकते हो तो वही बोला कि इस list में कितने number of हो सकते हैं तो 200 हो सकते हैं drop-down में कितने हो सकते हैं 200 हो सकते हैं इसको याद रखना ठीक है 200 list आप उसको तयार कर सकते हो हाव डू यू रियारेंज देटा इन एसेंडिंग एन डिसेंडिंग और डिसेंडिंग और अगर आपको डेटा मैंने का जब आप उसमें खोलना है उसमें रहेगा ठीक है जब आप developer वाला open करना developer पर कलिक करके ओके कर देना तो आपका menu में developer दिखने लगेगा और developer पर जब क्लिक करोगे तो वहाँ पर आपको एक छोटा सा control में ठीक है देखो उसके बाद से add on जो आपका है हाँ कौन सा control में कहां दिखेगा सिमरंज देखो control command group होगा control command group में आपको तीन चीज़े बनी रहेंगी ऐसे ए ए ए यहाँ image की size रहेगी और यहाँ वाली जो size रहेगी न यही आपका ऐसे ऐसे रहेगा और यहाँ drop down का बना रहेगा इस पर जब क्लिक करोगे तो ऐसे आपका drop down आ जाता है पेज पर फिर उस पर जब क्लिक करोगे तो लिस्ट आपका बनेगा उस पर मौक लगवा देंगे ठीक है मौक लगवा देंगे भाई अब बोला आप कैसे करोगे तो डेटा को sort करेंगे अगर किसी को ascending ये descending order में हमें arrange करना हो उसको आप क्या करोगे डेटा को sort करोगे a answer correct हो जाएगा बोला to select an entire column in ms excel ms excel में अगर पूरे column को xfd होता ना पूरा last वाला ठीक है a से लेकर xfd तक अगर आपको select करना हो column को तो आप क्या यहां से दबाओगे sort cut की क्या होगा mock किसका computer का तरह है या पूरा जी मैं चाहता हूँ कि तुम लोग खुद visualize करो उसी जो को तो यहां क्या answer दोगे पूरा अगर select करना हो एक साथ entire column को ms excel के तो आप कैसे select करोगे control arrow की से तो बहुत लंबा चला जाएगा ठीके इसका जो होता वो होता control plus space bar लेकिन space bar है नहीं आपे तो none of the above answer होगा बच्चो हाँ बहुत बढ़िया control और space bar जब आप दबाओगे तो पूरा का पूरा select कर लोगे अगला आजाओ बोले to return the remainder after a number is divided by divisor in excel we use function ऐसा कौन सा इसमें function है जो आपको remainder return करता है चलो तो बहुत बढ़िया सब लोग जा रहे हैं कि mod जो आपका function होता है अगर हम 4 upon 3 करें तो यहां से जो remainder आएगा न एक वो हमें यह return करता है यह value mod जो function है तो answer C होगा इसका 26 number question आप से बोला है concatenation of text concatenation का मतलब जैसे suppose करो क्या लिखा है यहां पर text लिखा है और can लिखा है तो concatenation एक function होता है जब हम उसको लगा देंगे equal to concatenate लगा देंगे जब यह लगाएंगे हम लोग तो क्या करेगा यह text और can को क्या करेगा एक साथ जोड़ देगा space खतम कर देगा तो बोला इससे भी वही चीज होता है लेकिन आप तो function है नहीं वही बोला concatenation of a text can be done by using apostrophe explanation mark has या m% तो आप इसको ऐसे भी जोड़ सकते हो text m% marks लगा दो और can लिख दो तो जब इसको equal to लगाने के बाद जब करोगे यह चीज तो यह आपका जब output आएगा वो text can आएगा ऐसे आएगा जुड़ा हुआ आएगा तो m% भी concatenation का काम करता है हाँ d answer होगा m% comment can be added to a cell using हम किसी भी cell में मैंने आपको बताया था कोई एक cell है particular इस पर comment कर सकते हो comment add कर सकते हो कि आपको उसके बारे में कुछ जानकारी अगर जाओ कोई भी अगर data रखे हो यहाँ पर तो cell का data किस से related है आप comment के तरफ से उस पर रख सकते हो जब comment कर दोगे तो यहाँ red color में यह चीज़ दिखने लगता है और जब इस पर cursor ले जाओगे तो वह खुल के comment आ जाएगा ठीक है तो वही आपसे पूछ रहा है कि आप comment कैसे add करोगे तो comment कहां होता है comment आपका review tab में जब जाओगे वहाँ पर एक comment section मिलेगा वहाँ से आप add कर सकते हो D answer correct होगा बहुत बढ़िया जबरदस्त अगला प्रस्न है which menu option can be used to split window in two ठीक है split window का एक option होता है आप सभी में चाय वर्ड हो चाय एक्सल हो चाय पावर पॉइंट हो वह आपका कहां पर होता है जल्दी से बताओ वह आपका कहां पर होता है बोला है which menu option can be used to split window in two d view split में होता है कहां पर पहले पूरा देखो पहले view में जाओगे फिर window में जाओगे फिर split का option होगा जाओ ऐसे करो पहले किसमें जाओ view में जाओ window में जाओ window क्या हो गया तब command group हो गया वहीं पर new window, arrange all, split आता एक option तो जब उस पर क्लिक करोगे तो एक आपका बार बन के आने दगता है कहां से split करना है आपको वहां से आप split कर दोगे तो पूरा पूरा page ही आपका एक तरह से बोला जाए ना इस page पर लेके आओगे split करने के बाद तो इधर का page का पूरा एक document ही अलग हो जाएगी window ही अलग हो जाएगी और ये window अलग हो जाएगी एक ही page पे double window की तरह आपको दिखेगा ठीक है अगला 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 वर्क सीट हैज number of column कितने number of column होंगे 128, 256 14, 16, 1384 अब देखो यहां किसी version की बात नहीं किया न आपसे तो आप जानते हो कि 256 column भी होता है किस में होता है 2003 में होता है हाँ वही मैं आप लोगों से बोला था कि जब version ना बोले तो आप किसको जादे वारियता दोगे तो जब आपका version ना बोले तो आप किसको दोगे बी वाले गलत जा रहे हो अटिपिकल वर्क सीट है जो नंबर अफ कॉलम 16,384 होगा जब भी आपके पास कोई version पर्टिकुलर ना बोले तो आप recent में जो future लहा है उसको preference दोगे मेरी बात को ध्यान रखना अगर आपका कोई भी version नहीं question में दिया है तो आप present version को लेकर answer देना है जब आपके option में दोनों जरूर हो यहाँ पर तो latest version के according काम करना D answer 16,384 कॉलम होंगे अगला person how many character can be type in a single sale in action अभी साहर हमने discuss कर लिया था question नहीं discuss किया था लेकिन किसी में discuss कर लिया था examiner भी ले लिया तो बस ठोक देना क्या कि भाईया कई से भी ले लिये काउने हिसाब से ले लिये हमें हम कोट तक चले जाना भाई जब आपने version नहीं दिया तो आपके according क्यों से आपने ले लिया या तो दोनों सही करो simple सा logic या तो दोनों सही करो या recent बाकी तो जानते हो examiner अपने अपने उपर अभी देखो कन्या विद्याधनी योजना वाला जो है ये जिसको लेकपाल में आया था वो प्रस्न बहुत पुराना है अब कारी में आया हुआ है वीडियो में आया हुआ है वहाँ आंसर कुछ और था यहां कुछ और मान रहा है हाउ मेनी करेक्टर कितने करेक्टर आप सेल में दे सकते हो तो बतीस साथ सो संसट हो सकता है ना बतीस साथ सो सट एकदम साइज सी होगा अब वक्षीट कैन है वे मैक्सिमम अफ ए नंबर अफ रो अब देखो मैक्सिमम नंबर अफ रो क्या होगा मैक्सिमम नंबर यहां पर वर्जन नहीं लिखा है तो 10,48,576 यही आंसर होगा दी आंसर होगा बहुत बढ़िया बतीस नंबर कोश्चन which of the following is not a powerpoint view इसमें से कौन सा powerpoint view नहीं है page view, print view, normal view, outline view यह भी होता है यह भी होता है यह भी होता है लेकिन page view नहीं होता है page view नहीं होता है reading view होता है ठीक है a answer इसका सही होगा 32 अब इसमें सही होगा कुछ लोग यह ना सोचने ना इसको गलत किये है to add a header footer इने handout handout में जाकर header footer add करने के लिए कौन सा option सही होगा view में जाओ page setup करो view में जाओ header footer करो view में जाओ handout master में जाओ क्या होगा इसका सही जब जब handout में आपको header footer लगाना है तो आप view में जाओगे और handout master में जाओगे अच्छा handout master जब करते हो तो कुछ आपको ऐसा दिखता है page ठीक है और उपर ऐसे header footer type का दिखेगा तो आपसे पूस्ता by default ठीक है by default handout tool में handout master में आपके कितने slide होते हैं बताओ by default handout में कितने slide होते हैं कोई बताएगा मुझे जल्दी से बताओ जब view में जाना और handout में click करो handout master करके उस पर जब click करोगे तो आपके सामने जो है इधार ऐसे कुछ बनके आ जाता है इस ऐसे इधार बनके आ जाता है ठीक है और एक आपका ऐसे बनके आता और यहां पर आपके slide ऐसे होती है तो by default कितनी slide होती है तो by default एक page पर आपके 6 slide होगी एक page पर maximum कितनी slide हो सकती है maximum push ता है यह तो default हो गया maximum no हो सकती है बच्चो कितना हो सकता है no हो सकता है अरे होगा i से कई से नहीं होगा handout master नहीं है word का नहीं है powerpoint है यह mix है यह powerpoint है powerpoint में होता है handout master handout master powerpoint में होता है तुम लोग word खोलोगे तो कहां दिखेगा c answer correct होगा इसका to add header footer अच्छा same question हो गया है holding down the shift key and rotate the image will rotate in increment of ठीक है अगर आप shift key को hold करते हो और image को rotate करते हो तो कितने से increment rotate करेगा वो हाँ maximum 9 होगा by default 6 होगा उस पर आता है slide per page तो slide per page by default 6 होता है आप maximum 9 तक ले जा सकते हो minimum आपका 1 होता है 2 होता है 3 होता है 4 होता है 6 होता है हां बहुत बढ़िया 15 जो दे रहा है 80 जी 15 डिगरी दे रहे हैं एकदम जबर्दस्त आंसर है B आपका सही जबाब होगा अब बोला powerpoint design template are stored in a file with this extension अगर powerpoint design template को आपको store करना है तो उसका extension क्या होगा अब यह कैसे करोगे गलत जबा extension की बात कर रहा वो भी design template की बात कर रहा है ठीक है अभी हम तुम लोग को practical बताते हैं जब आप उसको क्या करोगे save as करोगे न किसी भी slide को कोई भी powerpoint presentation आप save as करोगे तो आपसे वहाँ पर मांगता है क्या कि आप किस format में आप save करना चाहते हो file वहाँ पर presentation 1970 से लेकर 2003 का भी extension होता है XPS government भी होता है और powerpoint template का भी extension होता है तो जब powerpoint template पे कर दोगे जब save में जाते हो वहाँ नाम लिखते हो और यहाँ पर आता ना किस format में save करना चाहते हो तो वहाँ आप जाना choose करना powerpoint template और वहाँ तो extension नहीं दिखाएगा लेकिन जब उस file को save कर लोगे और उसके property में जाके देखोगे तो वह आपको किस नाम से दिखाएगा ppt नहीं dpt भी नहीं होगा भाई साहब वह आपके .pot के नाम से दिखाएगा ठीक है और ppt ता आता है 297 से लेकर 2003 के version वाला उसमें अगर save कर दिये तो यह आपका आ जाएगा उसमें कई आपके हैं जितने हैं उनका सब में save करके extension देख लेना main main अब आजाओ slide sorter of a power point is available on जो slide sorter view होता है वह आपका किस में होता है slide sorter का मतलब क्या होता है न बच्चो यह आपका जो window है आपका इसी पर यह आपकी पूरी slide arrange हो जाती है क्या हो जाती है जितनी भी slide है वह उसमें कितना भी आपकी slide हो सब कुछ आपको एक ही पर दिखने लगेगा ठीक है तो यहां क्या answer दोगे जल्दी से बता किस में होता है slide sorter अगला प्रस्ण है how can you stop a slide show को कैसे stop कर सकतो प्रेश दा राइट एरो प्रेश स्कैप प्रेश दा लेफ्ट एरो तो आप सिंपल सी बात है कि बार हो जाएंगे अगला जल्दी से प्रस्ण चार्ट केंगी पूट एज पार्ट अप्रेशंटेशन यूजिंग इंसर्ट में जाओ चार्ट में जाओ किसमें करोगे या पिक्चर में जाओ फिर चार्ट करोगे इंसर्ट में जाओ पिक्चर में जाओ तो आप पिक्चर इंसर्ट कर सकते हो आप चार्ट नहीं कर सकते हो आप सीधे इंसर्ट में जाओ चार्ट वाले सेक्षन में जाओ चार्ट को इंसर्ट कर लो भी आंसर करेक्ट होगा अगला प्रस्न है एलिप्स मोशन इस प्रीडिफा एकिसी टेक्स्ट पर हम लगा सकते हैं कि टेक्स्ट रोटेट करें ऐसे ऐसे घूमें इलिप्स के पाथ में तो उसको एनिमेशन कहा जाता है आजाओ अगला है तू इसाट न्यू स्लाइड इन दे करेंड प्रेजंटेशन नई स्लाइड करना हो तो क्या कहों कि कंट्रोल M से क प्रेजंटेशन स्क्रीन जो बना रहे है पूरे रिकॉर्ड करने के लिए to demonstrate a process as a part of powerpoint presentation कहा किस पर हम जाएंगे स्क्रीन रिकॉडिंग слाइड रिकॉर्डिंग वीडियो रिकॉर्डिंग एक प्रेजंटेशन रिकॉर्डिंग किस पर करोगे पूरा प्रेजंटेशन अगर आपको record करना हो तो कैसे record करोगे दी होगा चलो क्या बोलना है सब presentation recording नहीं screen recording करके करोगे वहाँ पर आपका option आएगा screen recording उससे आप पूरा का पूरा presentation record a presentation screen to demonstrate a process a part of powerpoint presentation screen recording करोगे बोला which of the following is not a valid master view option in a microsoft powerpoint कौन सा इस में से valid master view नहीं है notes master आप client master slide master या handout master आप insert में जाना insert में screen recording होता है notes master नहीं यहां बोला है आप से क्या image of the following is not a valid master view option in microsoft powerpoint ठीके तो आउटलाइन जो मास्टर होता है यह मास्टर व्यू नहीं होता है आउटलाइन व्यू होता है आउटलाइन मास्टर व्यू नहीं होता है 2010 When you create a first presentation file in ms powerpoint What is the default file name? Default file name क्या होगा? Slide 1 अच्छा कुछ भी अपने मन से कुछ भी बोल दे रहा है तुम लोग कुछ करा है बच्छे notes master नहीं होता होता है हैंड माउट स्टर notes master ठीक है सिफ आउटलाइन मास्टर नहीं होता है उसमें जाके देखना जहां master tool है व्यू वाले में PowerPoint वन होगा क्या होगा? Presentation 1 के नाम से file होती है किस नाम से होती है? Presentation 1 के नाम से होती है Presentation 1 के नाम से file होगी In PowerPoint themes could be found under themes किसमें found होता है? तो आपका design tab होता है किसमें? Design tab यह design tab आपका 2007 के बाद ही आया है बुक वन एक्सल में होता है डिजाइन डेट होगा इसका बी आंसर करेक्ट होगा एक्स्टेंशन केन बी यूज़ तो सेव असलाइड वेर वन केन जस्ट नीड तो व्यू दा प्रिजेंटेशन एन केन नॉट डू एनी एडिटी कहने का मतलब यह है कि वो पावर पॉइंट फाइल का एक्स्टेंशन क्या होगा जिसको अगर हम एक बार सेव कर लें तो सिर्फ हम उसको देख सकते हैं उसमें एडिट नहीं कर सकते हैं तो वो भी आपका जब सेव करने जाओगे तो वहाँ पर आपका ओप्सन होता है जब आप सेव करोगे ना फाइल का तो किस मोड में सेव करोगे किसे व्यू एज देख सकते हैं उसमें एडिट नहीं कर सकते हैं एडिट करने के लिए डबल क्लिक करोगे तब वो एडिट मोड में जाएगा वो कौन सा आपका होगा एक्स्टेंशन चलो इसमें करके देखना एक आता है पावर पॉइंट जब उसमें आपका drop-down वाला आएगा न सेविज तो उसमें एक पावर पॉइंट शो के नाम से सिर्ए इसमें आप फाइल्सेव करना PowerPoint 100 का मतलब सिर्फ आपको वह प्रेजेन्टेशन सो आप इडित नहीं कर सकते हो तो उसका जब एक्स्टेंशन्स देखना हो तो उसकी प्रोपर्टी में जाना उस फाइल का एक्स्टेंशन ओता पी डौट पीपी sx.pptx तो यह आपका simple हो गया यह तो आज आज साथ के बाद से जितने भी वर्जन आ रहा है उसमें PowerPoint आपको अगर save करना हो PowerPoint जो save करते हो उसको open करते हो तो उसको edit भी कर सकते हो लेकिन यह फाइल जब open करोगे तो additable mode में नहीं रहेगा वो तो वह का वह PPSX के form में रहेगा ठीक है तो वही मैंने कहा जब सानास और वहां पर choose करना किस mode में करना चाहते हो से PowerPoint 100 के mode में तो यह हो जाएगा और यह 1997 से लेकर 2003 का extension है और यह जो है macro enable है मैंने बताया थे ना PowerPoint को अगर आपको macro enable आपको save करना है तो PPTM होगा यह macro enable हो जाएगा जैसे DOCMM था उस में विच आप फॉलोइंग प्रेजेंटेशन व्यू आप्शन इं माइक्रोसॉफ पावर पॉइंट दोजार सो ला सो एक थम्नेल आफ आफ आर स्लाइड इन यूर प्रेजेंटेशन टू इसली रिएरेंज जितने भी आपके थम्नेल आप स्लाइड के और इसली अरेंज हो जाते हैं किस व्यू में अब वहां वर्जन लिक्रिया 2016 कोई मतलब नहीं साथ के बास सम्में हो आई होता है वह स्लाइड शॉटर व्यू जैसे मता जितने भी स्लाइड सब एक साथ आपके अरेंज दिखेंगे हाँ आजाओ अकला और तालिस एलाओ यू टु क्रियेट न्यू प्रिजेंटेशन एड ओपन एन एग्जिक्टिंग प्रिजेंटेशन ठीक है यह आपका इस समय नहीं है यह 2003 में होता था यह बोलता है कि सब्सक्राइड में यहां से आप प्रेजेंटेशन खुला हुआ है उसी में अप नया एक presentation खोल सकते हो, वहाँ के help से, तो उसको क्या कहा जाता है, टास्क पेन कहा जाता है, यह 2003 में आपको देखने को मिला रहा है, Which of the following statement is, are incorrect, जैसे pressing Ctrl N in Microsoft PowerPoint, add a new slide to your presentation, नहीं, Ctrl N से slide नहीं आपका add होता है, Presentation can be saved as a PDF in Microsoft PowerPoint 2016, क्या PDF form में आप presentation को save कर सकते हैं, एकदम वहाँ पर होता है, मैंने वहाँ जब आप save as करोगे, तो आप drop down आता है, तो किसी भी format में आप save कर सकते हो, तो save कर सकते हो, 2016 version, मलब PDF का जो save करने का version आया, चाहे वर्ड में आया, चाहे आपके किसी में, वो 2010 से आया, कि आप word की file को भी PDF में direct वहीं से save कर सकते हो, Excel को भी PDF में save कर सकते हो, PowerPoint को भी, तो यह 2007 में नहीं था, यह 2010 से feature आया था, तो यह तो आपके file को save करने का feature आया था, तो सिर्फ second true होगा, पहला false होगा, only first false and only second false, both false, यह बोथ first and second are false, आप से पूछा क्या है, अच्छा कौन सा incorrect है, तो पहला incorrect है, पहला क्या है, आपका incorrect है, यह option सही होगा, यह option सही होगा, अब last प्रस्ण आपका screen पर यह देखो, बोला to freeze the top row in Excel, while scrolling the text, the option can be selected from the view tab in MX Excel under the window section in the fridge pen option R, ठीक है, वहाँ पे एक fridge pen option होता है, वहाँ से अगर आप किसी भी top row को, जैसे मालो क्या होता है, कि आप top row है, आपका ही है, ठीक है, कई चीज़े यहाँ पर लिखे हो, और वो आपको जब पूरा यहाँ पर आ गए, तो जब स्क्रॉल किये तो धक जाएगा, उपर सला जाएगा तो, वो दिखेगा नहीं कि कौन सा, यहाँ पर क्या है, आपका price है, यहाँ पर quantity है, यहाँ पर कितना आपकी selling होई है, वो सब दिखेगा नहीं, तो डेटा कैसे कहा होगे, तो इसको freeze करना पड़ता है, तो freeze करने के लिए, आप freeze pen में जाओगे, और वहाँ किया चूज कर लोगे, फ्रिज फर्स्ट रो, फ्रिज आप क्या कर चूज कर लोगे, फ्रिज फर्स्ट रो आप चूज कर लोगे, तो आपका फ्रिज रो जो है, वो freeze हो जाएगा, तो जब आप स्क्रोल करोगे, कितना भी करते चले जाओ, तो वो आपके अपने जगा पर रहगा, आप जान दोगे, कि हाँ, इस डेटा में क्या रखना है, इसमें क्या रखना ह टॉप रो होगा, फर्स्ट नहीं, टॉप रो कर लो इसको, फर्स्ट रो नहीं, टॉप रो कर लो, बी होगा, टॉप रो को क्या करेंगे, फ्रिज कर देंगे, चलिए, इन बाकी के पांच दिनों में जादे से जादे questions को attempt कर पाएं, बोला जा रहा है, which among the following is the correct full form of BIOS, BIOS का full form क्या होगा, इसके बारे में मैंने paid class में आप लोगों को बताया ही था, कि BIOS क्या होता है, BIOS एक ROM chip होती है, ठीक है, चलिए, आसीज जी, खुश रहे हैं, मस्त रहे हैं, स्वस्त रहे हैं, MCQ की PDF 100 question वाली डाल दी गई, आज मैंने कहा था, कि एक जो और 100 question वाली है, उसको भी लगा दो, सायद लगा है कि नहीं लगा है, मुझे एक बार देखना पड़ेगा, ठीक है, लेकिन कल मैं लगवा दूँँगा, उसके लिए निश्चिंद रहो, B होगा इसका अंसर, बहुत बढ़े हैं, सभी B दे रहे हैं, रोहित, आरीफ, कामनी, C दे रहे हैं, सोनी जी, A दे रही हैं, जुगल जी, C दे रहे हैं, A, R भारती, B बता रही हैं, नहीं, एक सो कोशन लग गया, धिरेंदर जी, एक सो कोशन तो मैंने ही देखा है, स्टडी माटेरियल में जाना, कम्प्यूटर वाले में जाना, लास्ट में देखना वहां लगा हुआ है, लास्ट में जाना वहां लगा हुआ है, तो यहां पर बेसिक इन्पुट सॉफ्ट्वेर नहीं होता है, बेसिक इन्पुट आउट्पुट सिस्टम होता है, क्या होता है, बेसिक इन्पुट आउट्पुट सिस्टम होता है, सॉफ्ट्वेर नहीं होता है, यह एक चिप होता है, तो एक सिस्टम होता है, बेसिक इन्पे, इसमें इन्पुट आउट पूड के बायोस में जब स्टार्ट होता तो आपके बायोस के इंस्ट्रक्शन रन करते हैं वो चेक करता है कि आपके सभी पेरिफेरल डिवाइसेस करेक्ट हैं कि नहीं हाँ बहुत बढ़िया तो सी आंसर आपके करेक्ट हो जाएगा अगला है माइक्रोसफ्ट इंटरनेट एक्स्प्लोरर नेटस्केप नेविगेटर इग्जामपल ऑफ किसके इग्जामपल है अब मुझे फोन को फ्लाइट मोड में ही डालना पड़ेगा क्लास के समय एक कॉल करते हैं बच्चे कैसे उटा सकते हैं हैं यह बहुत बढ़िया यह माइक्रोसफ्ट इंटरनेट एक्सप्लोरर आपसभी जानते हो क्या होता है नेटसकेप नेविगेटर भी वही काम करता है तो ये क्या है एक तरह से ये ब्राउजर है internet browser program है क्या है internet browser program है ठीक है ए आंसर सही होगा बहुत बढ़िया अगला प्रस्म देखें अगला प्रस्म यह रहा एक computer boot नहीं कर सकता अगर उसमें मतलब simple सी बात है कौन सी चीज नहीं हो जैसे computer cannot be boot if it does not have which of the following इसमें से क्या नहीं होगा तो computer आपका boot किसको कहते हैं boot उसको कहते हैं जब आपका operating system memory में लोड होता है मतलब HD hard disk में जब लोड होता है ना memory में जब लोड होता है उसी को booting कहते हैं ठीक है तो बताओ क्या इसमें सही जब आब होगा c answer आ रहा है बिंदिया जी रवी कांथ पांडे जी कपिल कमांडो जी कभी c answer आ रहा है जल्दी से बताइए क्या होगा अच्छा एर भारती कुमार जी अविने जी प्रगती जी चलिए यहाँ पे आते है operating system भाई बीना इसके boot कैसे हो सकता है operating system ही तो memory में load होता है तो उसी को boot कहा जाता है समझ में आ गया तो c answer हो जागा loader मैंने आपको बताया था compiler के बारे में बताया था language translator है high level को low level में करता है एक तरह से high level language को machine language में convert करता है आपका compiler और compiler क्या करता है एक साथ सभी को compile करता है मालों एक page का कोई program है तो पूरा एक साथ compile होगा interpreter में line by line होता है assembler एक mnemonic code होता है ठीक है इसको assembling language में लिखा जाता है assembler को assembler assembling language को machine में बदलता है ठीक है अगला M.I.C.R. stand for M.I.C.R. आप देखे होगे check book check book जो check होता है आपका bank का तो यहां आपका कुछ ऐसे लिखा राता है magnetic में ठीक हो इंक होती है गारे गारे कलर से लिखी राती है तो उसको क्या कहा जाता है बताओ M.I.C.R. stand for A.O.R.A. रविकान, सिव, जुगल, बिंदिया, आकास, Mr. Nick, पारूल जी, आयूजी magnetic ink character recognition एकदम सही जबाब आपका है यहां पर इसी से आपका जो check book वाला machine होता है उस पे जब डालते हो तो इसी से वो आपका पूरा bio data निकाल लेता है किस bank में आपका खाता है, किस bank का check है, क्या क्या है और उसके बाद से आपको एक fax type की photocopy type की उस check का वो भी दे देता है कि आपका check deposit भी हो गया है तो यह magnetic incorrect recognition होता है which of the following function operation is done by microphone device microphone device मतलब just जो मैंने यह caller में mic लगाया है यह क्या है एक microphone device है और यह कैसा device में input जा रहा है तो यह input device है ठीक है, यह कैसा device अगर आपसे कोई पूछे microphone तो input device है यह क्या काम करता है, draw a line और a figure on a computer screen नहीं भाई यह काम थो नहीं करेगा mic read a barcode and convert them into electric pulses नहीं यह भी काम नहीं करता है detect the alphanumeric character printed on a written on the paper नहीं यह भी काम नहीं करता है convert human speech into the electric signal यह क्या करता है, हमारे sound को electric signal में convert करता है बहुत बढ़िया जबर्दस, the answer correct होगा तो एक बास सभी लोग ऐसे जोड़दार तरीके से share कर दो ठीक है, the answer correct होगा अगला प्रस्न यह रहा which of the following sequence is correct for memory in term of speed and fastest to slowest यह सभी प्रस्न कहीं ना कहीं आपके exam में आये हुए है fastest से लेके slowest तक memory को arrange करना है सभसे fastest memory कौन सी है, उसके बाद कौन सी है, उसके बाद कौन सी है जल्दी से बताओ इसका सही जवाब क्या होगा आसीजी 6 का D answer दे रहे है अविनाव C दे रहे है, सिमरन C दे रहे है C, भाई एक बार कुम लोग question का answer बता दिया करो किसका दे रहे हो, धिरेंद्र C दे रहे है राहूल कैसे primary and secondary चलो बहुत बढ़िया जो लोग C answer दे रहे हैं कि सबसे fastest कैसे memory होती है फिर आपकी primary में RAM ROM आ जाती है फिर secondary में आपका hard disk pen drive वाला memory आ जाता है तो C वाले एकदम सही है D वाले secondary नहीं fastest होती है भाई प्रगती, class नहीं की हो क्या मेरी मैंने class में तुम लोग को पढ़ाया है कि नहीं पढ़ाया है बताओ कौन-कौन इसे बंदे हैं जो class करने के बाद गलब देख ले हैं जोको register तो है नहीं आपर register होता तो कैसे से भी तेज होती है register memory ठीक है I use बहुत बढ़िया बैतरीन I use के लिए ताली एक अलग information दे रहा है तो ये तो मैंने class में बहुत बैतरीन तरीके से तुम लोग को पढ़ाया है उसके बाद गलती हो रही तो इसका मतलब तुम लोग किस के पात रहो डंडे के पात रहो आजाओ अगला प्रस्न सिस्टम रणिंग मोर देन वन प्रोसेस concurrently आरकाड एक साथ एक से जादे प्रोसेस जिस सिस्टम में चलता है उस computer को क्या कहा जाता है चाहे उस process को क्या कहा जाता है उस चीज को क्या कहा जाता है ये बताओ 7 का आंसर जुगल जी डी दे रहे हैं batch processing नहीं होता है भाई कहां से आप लोग तुक्के पे तुक्का लगाए जा रहे हो ए आर भारती ए राहूल मल्टी प्रोसेसिंग धिरेंद्र ए आंसर कुमार बी दे रहे हैं और जैन खान ए दे रहे हैं है प्रिगतीध आंसर ए दे रहे हैं अभिनण जी ए दे रहे हैं अनुज जी ए होगा चलो देखते हैं रवीकांत भी ए के साथ नेहा आ चुकी है एक के साथ बिंदिया जी बी के पास जा रहे हैं देखो मल्टी प्रोग्रामिंग अलग चीज़ होती है मल्टी प्रोसेसिंग अलग चीज़ होती है ठीक है इसको मैंने पूरा डीटेल में आपको उता है मल्टी प्रोसेसिंग मतलब धेर सारे प्रोसेस एक साथ चलते हैं उसको मल्टी प्रोसेसिंग कहा जाता है ठीक है अब म बताएगा मुझे मल्टी प्रोग्रामिंग में क्या होता है देखो मल्टी प्रोग्रामिंग में एक ही प्रोसेसर अलग अलग प्रोसेस को रन कराता है मल्टी प्रोसेसिंग में आपका अलग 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 प्रोसेसर को अलग अलग टास्क होता है एक साथ कई प्रोसेसर रन करते है ठीक है यह ध्यान रखना इसमें मल्टी प्रोसेसिंग होगा यह आंसर सही होगा इफ यू वान्ट तो टेक इन्पूट आफ मल्टिपल वैलू इन फ्लो चार्ट वी यूज पार्लल प्रोसेसिंग जो होता है मल्टी प्रोग्रामिंग हो जाता है चलो बहुत बढ़िया इतो दम टेकनिकल टेकनिकल बहुत बढ़िया शिम्रद आठ का अंसर ए आरा इफ यू वान्ट तो टेक इन्पूट आफ मल्टिपल वैलू इन फ्लो चार्ट ये साइद नहीं आप लोग पड़े होगो लेकिन मैं एक कोश्चन करा दे रहा हूं पड़े होगे न तो यहां पर जो परलेलो ग्राम ऐसा होता इसमें आप धेर सारे इंपूट ले सकते हो इनपूट ए बी सी परलेलो ग्राम जो हम बना है मतलब यह फ्लो चार्ट जब बनाते हैं हम ऐलगोरिथम से तो जब हम बनाते जैसे इस टार्ट बटन आपका ऐसे ठीक है decision के लिए बोला जाए तो decision वाला बटन होता है diamond वाला होता है यह ध्यान रखना diamond वाला होता है rectangle processing के लिए होता है बहुत बढ़िया यह ध्यान रखो चलो तो यह सब चीजें हैं उसमें basic सा होता है flowchart के जो symbol होते हैं उनके बारे में यह भी basic सा ही question है सीप का है और प्री प्रोसेसर कमांड सी बिगन विच्ट जैसे सी प्रोसेसर कमांड जो होता है जैसे include अब सी की प्रोग्रामिंग की हो गए studio.h ठीक है या canio.h हम जो लिखते हैं तो वही बोला है आपका जो प्री प्रोसेसर होता है वो किस सेंबल से स्टार्ट होता है किसको प्री प्रोसेसर कहा जाता है वो आपका जो हैस होता है इसी को प्री प्रोसेसर कहा जाता है जो यह पूरा कमांड है वो किस से स्टार्ट होता है है तो यह प्री प्रोसेसर कमांड है आंसर क्या दोगे बी आंसर दोगे ठीक है जो भी प्र या रहूल आजाओ अगला प्रश्न देखो क्यों क्यों भी आपका जैसे उसी का पार्थ है data structure का पार्थ होता है array हो गया क्यों हो गया link list हो गया यह सब होता है तो क्यों क्या है क्यों जैसे आप general सा सोच सकते हो कि जब लाइन लगाते हो किसी चीज में मालो रेलवे का टिकट लेने जा रहे हो तो क्यों में खड़े होते हो ना किसी चीज की जब लाइन लगती हो तो क्यों एक क्या होता है क्यों एक जो होता है आपका लीनियर डाटा इस्ट्रक्चर होता है linear data structure होता है Q कैसा होता है Q और stack stack का मतलब example जैसे साधियों का जो plate होता है ऐसे रखा होता है तो उसमें क्या है Q को क्या बोलते है Q को बोलते है कि line जो लगी रहती आपकी line लगी है तो यहाँ पर जो पहले आया है वो क्या हो जाएगा पहले आउट हो जाएगा तो इसी को बोला जाता है FIFO क्या बोला जाता है FIFO first in first out और जो stack होता है बच्चों इसको क्या बोला जाता है stack को बोला जाता है leafo last in first out मतलब last वाला जो plate होगा आपके plate एक के उपर एक रखे हैं तो जो last में plate रखोगे वही पहले उठाओगे ऐसा तो नहीं है बीच में से उठा लोगे तो इसी को leafo बोला जाता है last in first out चलो बहुत बने एकदम तुम लोग तो computer के ग्याता हो फिर भी तुम लोग कहे tension ले रहे हो आजाओ addition of a binary number 11011 को 10111 से add करना है इसका addition बताना है कि क्या होगा चलो यह data structure का topic है वो जब see a language जब पढ़ते हैं उसमें का तो basic चीजे कभी वो examiner है घूम गया यहां से उसका कभी कभी घूम जाता है छोटे छोटे exam में भी छोटा question पूछ लेता है तो उसका मतलब यह नहीं कि आप पूरा topic पढ़के जाओ चलो तो यहां क्या है इसलिए मैं कुछ चीज़े आपको mix में करा दूँगा जो pet question कुछ ऐसे रहे है programming के जैसको आपको पता चल जाए वो चीजे अब इसको add करोगे तो मैंने कहा binary addition one one add करोगे तो zero आएगा और carry one हो जाएगा फिर one one add करोगे तो zero और carry one है तो one हो जाएगा ठीक है फिर one और zero add करोगे तो क्या आजाएगा फिर यहाँ पर अगर जैसे आपकी बात करें अच्छा one one zero ठीक है carry one आया तो आपको one add कर लिए यहाँ पर answer क्या होगा जल्दी से बताओ option देख लो कैसे होगा यहाँ पर one one एक carry तो था ही ने इसका one one zero हुआ था तो one तो आया ही था इस पर लेकिन एक carry जो one one zero के बार आया था तो वो one one zero हो जाएगा और यहाँ पर zero हो जाएगा क्योंकि वो one तो आएगा ही तो one one zero हो जाएगा तो zero one zero zero one zero वाला होगा zero one zero इसमें भी है यह option होगा नहीं 010 इसमें भी है आगे आजाओ एक carry आपका है 110 हुआ है तो फिर 11 क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा एक carry हो जाएगा फिर 110 ठीक है और 1 और फिर 1 आपका हो जाएगा ऐसा होगा ठीक है तो यह कहां मिला है देखो option C में मिला सी answer correct हो जाएगा क्या हुआ देखो 110 11 है 110 11 है 110 करोगे carry 1 आया ठीक है अब यहीं से देख लो carry 1 आया तो 11 फिर क्या हो जाएगा 0 और 0 और 1 add करोगे एक carry यहाँ पर बचा ना 110 हो गया carry 1 बच गया इसका अब फिर 0 यहाँ पर होगा 0 और 1 को add करोगे तो 1 आयेगा लेकिन carry आपका यहाँ चला आया है वो जो 11 हुआ था फिर 1 और 0 ठीक है 0 हुआ 1 और 01 हुआ अब फिर 11 किये तो फिर यहाँ पर 0 हो जाएगा 1 carry आ जाएगा ठीक उसके बाद फिर से 11 क्या हो जाएगा 110 carry 1 हो जाएगा अब यहाँ पर देखो 110 हुआ यहाँ 0 है लेकिन एक carry आपका है और साथ में 0 और 1 है तो 011 हो जाएगा और एक carry जो था इसके अज़ा सहाथा वो तो आगे आएगा ही ना यही answer होगा अभी समझ में आया कि नहीं है सिंपल सा है 1010 1011 यही तो है वन यहाँ पर हुआ नहीं क्या था 110 11 था 10 11 था अब यहाँ पर 0 हो गया carry जो बचा वन आ गया अब यह वन आएगा तो यहाँ से 0 आएगा लेकिन इसके साथ वाला डिया गयाँ कर दो वरेक है तो एसे समझों एसा हुआ तो फिर यह वन और 0 हैंगा तौफन आएगा अब करीवन वाला तो बचा है वह aha पर आजाएगा फिर वह 11 क्या हो जाएगा 0 जैगा carry रर महा宁दक्स पिर SNMP का full form क्या होगा यह क्या करता है कि एक तरह से management का काम करता है ठीक है जैसे simple network management protocol यही इसका full form है SNMP का full form क्या होगा simple network management protocol ठीक है जितने भी network से device connected होते है उनका एक तरह से management देखना किसका काम होता है इस protocol का काम होता है SNMP का in which of the following network topology failure of one node can be disbalance the whole network mesh, tree, ring या bus बोला है कौन सा topology में अगर एक node fail हो जाए तो आपका पूरा का पूरा system खतम हो जाएगा नहीं बस में क्या होता है बस में तो आपका ऐसे connect होते है ना चीजे है तो ये तो आपका node क्या है ये तो एक ही line ही होता है इसमें ठीक है देखो IP जो alert करते हैं एक तो आपके इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर वाले होते हैं ISP वाले होते हैं उनको जो है कंपनिया देती है ठीक है तो इसका सही जबाब क्या होगा देखो ring टॉपलोजी में क्या होता है कि आपका ऐसे connect होती है devices ring के form में अगर इसमें कोई भी node खराब हो गया आपका यह मालो यह खराब हो गया चाहिए खराब हो गया तो फिर वो बन नहीं पाएगा इसमें क्या है कि खराब होने का ताहा है इसमें कोई node थोरी होता है यह लाइन है इसमें लोग सभी बस से connect हैं यह तो single line होती है तो खराब कोई एक node कहा होगा है जब खराब होगा तो पूरा बस ही खराब हो जाएगा यहां पर क्या इससे इसके बीच में एक लाइन है इसके इसके बीच में लेकिन अगर यह खराब हुआ तो इसकी information यहां त होता है? wireless frequency नहीं, wireless fidelity wireless fidelity ठीक है, चलो, अगला क्वेश्चन, what is e-commerce, e-commerce क्या होता है, buying and selling computer product नहीं, buying and selling product and service not found in store नहीं, buying and selling international goods, buy and selling product and services, over the internet, किसी भी product को, या service को, जैसे e-commerce क्या है, जैसे यहाँ पर मैंने service आपको दे रहा हूँ, पढ़ा रहा हूँ, कोई product आप खरीद रहे हो, internet के through, तो वहाँ चीज़े क्या कालाती है, e-commerce कालाती है, product और service को internet के through, आपका buying करना या selling करना, ही आपका e-commerce कालाता है, which of the following is a class a-ip address, a-ip address class कौन सा होगा इसमें से, class a-ip address क्या होगा, यह पढ़ाया है मैंने आपको कैसे आप पता करोगे, कौन class a का है, कौन class b का है, Mr. Nick जी, आज मेरी तबियत कुछ ठीक नहीं है, अभी भी, ठीक है, तो इस वज़ा से मैं class, जैसे मैं लेने वाला था, ठीक है, तो फिर इसलिए में तुरंद बंद क्या, पहले सोचा, आदा कंटा पोस्ट्पोन करनू, दवा खाया हूं, रिलेक्स मिल जाएगा, नहीं हु से लेकर 127 तक होती है, रेंज होती है, वो रेंज मैंने लिखवाया है, ठीक है, उसको आप लोग पढ़ लेना, याद कर लेना, आजाओ, वी ओ आईपी इने computer science stand for, यह भी मैंने उस दिन पढ़ाया था कि वी ओ आईपी क्या होता है, जैसे आप WhatsApp कॉल करते हो, WhatsApp कॉल करते हो, तो वहाँ voice call की सुविधा देता है, messenger voice call की सुविधा दे रहा है, तो उसको क्या बोला जाता है, voice over internet protocol, internet पे जो voice call हो रही है, उसी को बोला जाता है, voice over internet protocol, to insert a line break, the HTML tag used, break line करने के लिए कौन सा HTML tag हम use करते हैं, जल्दी से बताओ, नई, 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 डी answer कोन दे रहा है, नई, यह line के लिए नहीं होता है, यह तो close tag है, आई, यूस बहुत बढ़िया, यूस बढ़िया, बहुत बढ़िया, देखो, break के लिए HTML में जो tag use होता है, वो BR होता है, वो क्या use होता है, BR होता है, यहाँ पर confuse करने के लिए आपको break, break लिख दिया है, ठीक, चलो, arrange the following step in the correct sequence to create folder in Windows 7, Windows 7 में आपको कोई folder बनाना है, तो step बताओ कौन सा होगा, बोला है, click or tap the file explorer icon on the task bar, वी बोला, click and tap the new folder button on the home tab, open the drive or folder where you want to create a folder, press, enter and tap a blank area with the new folder, name, select, type and new name, क्या होगा इसका सही जबागा, देखो, पहले यह करोगे, कि click or tap the file explorer icon on the task bar, उसके बाद से open the drive, जहां आपको folder बनाना हो जिस drive में, उस drive को open करोगे, पहले यह करोगे, दूसरे नमबर पर यह करोगे, उसके बाद से आप क्या करोगे, click or tap the new folder button on the home tab, home tab पर आता है new tab button, उस पर आप click करोगे, तीसरा step यह हो जाएगा, फिर चौथा आपका क्या हो जाएगा, कि आप क्या करोगे, with the new folder name select करोगे, और किस प्रकार का आप folder बनाना चाहते हो बता होगे, तो यह हो जाएगा आपका चौथे नमबर पर और बाद में पाच्वे नमबर पर यह हो जाएगा, तो A, C, पहला, दूसरे पर C आएगा, तो A, C, B, E, D वाला option C सही हो जाएगा, C वाला answer सही हो जाएगा, अगला question है, consider the following shortcut की, MS Word 2007, control shift, control shift यह वाला जो है, increase the selected font, ठीक है, control delete, delete the word, the right cursor, right of cursor, control align the line और selected text to center of the screen, यह भी सही है, control and insert link, यह सही नहीं है, insert link के लिए क्या होता है, control K होता है, ना की L होता है, वो तो control L से left alignment हो जाता है, तो आपसे क्या बोच्छा है, consider the following shortcut की MS Word, और यहां पर कौन सा correct है, तो 1, 2, 3, यह तीनों correct है, इस से भी जो control plus shift, यह जो font वाला दबाओगे, word में, तो आपका एक एक, जो है, font आपका increase करेगा, unit नहीं, जो आपके formatting में font का होता है, 8, 10, 12, उस हिसाब से बढ़ता है वो, एक-एक unit बढ़ता है इससे, ठीक है, तो answer हो जाएगा, आपका 1, 2, 3 सही है आपके, हाँ, average यह formula लगाया गया है, इसका output बताओ, क्या होगा, हाँ, उससे increase होता है, एक unit, इसका बताओ, क्या होगा, इसका answer देखते हैं, कौन बताता है, class में भी mcq मैंने इसको कराया है, इसको class में भी मैंने कराया है, चार आएगा, चलो, यहाँ पर देखो, conditional operator लगा है, क्या लगा है, conditional operator, ठीक है, इसमें क्या 12 greater than 16 क्या है, क्या 12-16 से बड़ा है, नहीं न, क्या है false आएगा, इसका condition false आएगा, false का मतलब होता है 0, तो यहाँ पर हो जाएगा 309, अब अगर इसका average लेगा आजाएगा, तो 3 प्लस 0 प्लस 9, 9-3, 12 बटे 3, और 12 बटे 3 कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा, तो answer क्या हो जाएगा बच्चो, ए answer होगा, यह ध्यान रखना है, बहुत बढ़िया, सिमरन, यह class में मैंने कराया, उसके बाद भी 4-5 option होगा, ऐसे कैसे, for which purpose shortcut की n is used during the slide, so in MS PowerPoint, n किसके लिए use होता है, सिर्फ एन बोला है, shortcut की n, move to previous slide और animation, move to next slide और next animation, select the previous letter, select the next letter, क्या होगा इसका सही जबाब, देखो n जो होता है, जब slide सुक कर रहे हैं, उसी समय अगर n दबा रहे हो, तो नए slide पे आप पहुँचते जाओगे, next slide और next animation पे आप आजाओगे, be answer correct होगा, चलो, next question है, एक अस्थानिय टेलीफोन नेटवर्क के तारों पर, digital data संचारित करके, internet का उप्योग, प्रदान किया जाता है, internet assess, by transmitting a digital data, over the virus, of local telephone network, जिसको हम, PSTN बोलते हैं, public switch telephone network, ठीक है, provide by, कौन सा service आपको दिया जाता है, जिस पर digital data आपको transfer किया जाता है, बहुत ही बढ़िया, बहुत जबर्दस्त आमसर आ रहा है, digital subscriber line, DSL जो होता है, इसी पर काम करता है, बंधू, digital subscriber line, अगला है, which one of the following is not a function of network layer, धीरे धीरे बोलता हूं, हमत नहीं हो रही है, which one of the following is not a function of network layer, जो आपके OSI model में, ठीक है, OSI model में 7 layer होती है, जैसे सबसे last होता है, physical layer, मुझे बताना, physical के बाद क्या होता है, data link layer, इसके बाद क्या होता है, data link के बाद, कोई बताएगा, data link layer के बाद, कौन सा layer होता है, हाँ, बहुत बढ़िया, data link के बाद, आपका network होता है, network के बाद, आपका transport होता है, और transport के बाद, क्या होता है, session होता है, ठीक, और session के बाद, क्या होता है, session के बाद, क्या होता है, last application होता है, session के बाद, आपका presentation होता है, और last आपका application होता है, ठीक है यह आपके क्या है network OSI model तयार किया गया था किसी भी network जो आपके internet से कोई device communicate करती तो इसके थूँ आपके उनका data transfer होता है तो वही बोला इसमें कौन सा feature जो है वो network layer का नहीं है तो answer क्या दे रहे हो तुम लोग open system interconnection साही बात OSI model उसी का बोला error control जो होता है वो error control आपका किसका होता है वो network layer का नहीं होता है वो transport layer का होता है error control D answer सही होगा हाँ transport और data link layer में होता है error control ठीक है error control जो होता है transport इसमें होता है और इसमें होता है इन दो layer में error control की coming होती है जो भी error आपके signal में जा रहा है मिप्स का क्या होता है मिप्स के CPU का एक तरह से बोला जाए speed न आपा जाता है तो मिप्स का full form क्या है margin input storage नहीं यह भी पड़ा है million of instruction per second एक second में कितना instruction जो है वो execute कर रहा है उसी को millions of instruction per second बोला जाता है मिप्स भी answer सही होगा इसका अब देखो यहाँ पर आपसे binary to octal पूछा है क्या पूछा है बच्चो binary to octal जल्दी से इसका जवाब मुझे चाहिए मैं बताऊंगा नहीं इसका बताओ इसका सही जवाब मुझे answer में बताओ क्या होगा 62525, I use about battery तुम तो हमें लग रहा है कि कुछ करोगे नहीं लग रहा है तीन-तीन का हम लोग pair बना लेते हैं तीन फिरह हो गया तीन हिए हो गया तीन हिए हो गया एक बच गया तो कोई दिक्कत नहीं उसको छोड़ो उसके मतलम नहीं है 110 क्या होता है 110 आपको मैंने बताया कि 1 देखो जब आप करोगे 003 बिट में 001 010 1100 आपका क्या होगा 01 23 और यह 4 होता है 1015 होता है 110 आपका 6 होता है तो यह क्या हो जाएगा और 101 कहें तो 5 हो जाएगा तो 62525 यह आंसर होगा सभी का आया कि नहीं C आंसर करेक्ट होगा एकदम बढ़िया चलो बहुत बढ़िया आईउस आजब हमारी भी हल्प हो जाएगे वैक्यूम ट्यूब्स वेर रिप्लेस बाई ट्रांजिस्टर इन नहीं नहीं वैक्यूम ट्यूब्स वेर रिप्लेस बाई ट्रांजिस्टर इन वैक्यूम ट्यूब्स को ट्रांजिस्टर से कवर रिप्लेस किया गया था फर्स जनरेशन में वैक्यूम था तो सेकेंड जनरेशन में क्या आया था ट्रांजिस्टर आया था तो क्या दोगे जबा second generation of a computer मेरे नंबर पे भेज़ दो ठीक है आजाओ what name has been given to the first supercomputer made in India made in India पहला supercomputer क्या नाम है जल्दी से बताओ परम 8000 जो था परम 8000 जो था वो पहला supercomputer था ठीक है परम जो 8000 था वो पहला supercomputer था किसके द्वारा बनाया गया है ये बताओ मुझे ये परम जो है परम सिरीज जो है वो कौन बनाता है परम जो सिरीज है वो उसको कौन बनाता है बनाने वाला कौन है आसीज पूने में है चरब पूने में तो है मौसम बिभाग वाले में ठीक है भारत मौसम बिभाग सास्था पूरे में है ये सिद्धार्थ बनाता नहीं है सिद्धार्थ तो भारत का पहला बनाया जाने वाला यहां पर कम्प्यूटर है सिमरन बहुत बनिया सिद्ध ठीक है सिद्ध का फुल फर्म बताए एक बार सब तो बता दिये सिद्ध बनाता है और सिद्ध का फुल फर्म क्या होगा यह भी पूचा है सिद्ध का फुल फर्म क्या होगा सेंटर फॉर डेवलपमेंट एडवान्स कम्प्यूटिंग ठीक है चला फोर बिट किसके बराबर होता है फोर बिट मैंने बाता है फोर बिट आपके किसके कई बार पूछा है निबल के जो होता है वो बराबर होता है चार बिट वन निबल होता है ठीक है वन निबल होता है यह ध्यान रखना और बाइट किसके बराबर होता है आठ बिट के बराबर एक बाइट होता है एट बिट बराबर वन बाइट होता है अगला बोला which one of the following is a secondary storage device इसमें से कौन सा secondary storage device है बस RAM जो होता है वो secondary नहीं है compact disk, floppy disk, hard disk 1, 2 और 4 ये सब ही क्या है आपके secondary storage device है तो 1, 2, 4 कहा है 1, 2 का 4 हो गया देखो 1, 2 का 4 अब आओ HDMI इसका पहले full form बताओ क्या होता है ये भी पूछ सकता है और HDMI एक connector जो होता है उसमें number of pin मैंने आपको पहला जो आर्किटेक्चर अब जाहेद पढ़ा रहा था जहां पे मैंने आप सभी को क्या बताया था कि एक-एक करके port बताया था parallel port कैसा होता है ठीक है उसके बाद से serial port कैसा होता है HDMI कैसी होती USB कैसा होता है वहाँ पे मैंने आपको बताया था तो high definition multimedia interface होता है ठीक है अब जो पहले VGOG आता था अब maximum eligibility जो घर में TV आ रही है वो connect करने के लिए जैसे इसमें HDMI in और HDMI out दोनों होता है तो पहले जो CPU आते थे उसमें HDMI क्या होता था आउट होता था इन नहीं होता था लेकिन आज के समय में in out out दोनों आ रहे है ठीक है तो इसके pin संख्या कितनी होगी ए में pin संख्या कितनी होती है पढ़ाया है कि नहीं तुम लोग को यह बता यह मत बोलना सर नहीं पढ़ायो तो जबाब मिलना चाहिए मुझे नहीं पढ़े हो इसका मतलब तुम लोग की गलती है नहीं नहीं 19 होगा नंबर अफ पिन जो ए टाइप का कनेक्टर होता है 19 पिन होता है उसमें अभी एक बुलियन इलजेबरा से कोश्चन आ गया तब इसके लिए एक दन यह न करना कि सर यह कहां से आ गया बुलियन इलजेबरा अगर इसको solve करोगे बुलियन इलजेबरा को तो क्या आएगा चलो यह एका कंप्लिमेंट तो होगा इसमें और बी का कंप्लिमेंट भी होगा जब A से मंटिप्लाई होगा तो A और A का कंप्लिमेंट चीक है यहाँ पर देखो यह जो है ना यह कंप्लिमेंट नहीं है इसका कंप्लिमेंट ना रखना है सोरी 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 यहाँ पर यह कंप्लिमेंट नहीं है यह कंप्लिमेंट है यह आपका यह compliment नहीं है वो ऐसे arrow लगा है मतलब bracket लगाया गया है वो a compliment a plus b लिखा है यह होगा a का a और a compliment b तो यह चीज क्या हो जाएगी यह आपकी हो जाएगी 0 a compliment a जो होता है वो 0 होता है और a compliment b जो हो जाएगा तो यह चीज क्या है अधिक तो एक कम्प्लिमेंट b वाला अपसर हो जाएगा एड़ ठीक है अधिक है अधिक चल लुए पैरलल पोर्ट यूजली आर नॉट यूज्ट टू नहीं पड़ा रहेगा कुछ दिन अभी कब तुम लोग का कोर्स हाँ इसका तो हो जाएगा यह भी उपी पीसियल रहेगा पैरलल पोर्ट यूजली आर नॉट यूज्ट टू कनेक्ट जो पैरलल पोर्ट होता है पैरलल पोर्ट किसको नहीं कनेक्ट करेगा देखो इसकेनर भी होता है प्रिंटर भी होता है सीडी राइटर भी होता है पैरलल पोर्ट में लेकिन मॉडन कहां पैरलल पोर्ट से कनेक्ट होता है यह तो यूजब पोर्ट से होता है ना कौन ये काम करता है बताओ निमलिकित में से प्राप्त करता कम्प्यूटर पे प्राप्त पैकट को पुना संयोजित करने के लिए जिम्मेदार होता है कौन दोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगो और IP का काम क्या होता है उस packet को लेके जाता है जिसको जिसको देना होता है delivery होता है IP होता है फिर जैसे ही आपका delivery पहुंचता है जैसे packet के form में पहुंचेगा क्योंकि एक system पे मालों किसी ने कोई information भेजा यह system information भेज रहा है इतना बड़ा information इस तो इसको packet के form में जाएगा तो IP address लेकर इसको पहुंचा देगा तो यह packet के form में ऐसे अलग-अलग packet रहेगा इसको फिर से TCP क्या करेगा arrange करेता है तो यह क्या जाएगा काम किसका है arrange करना उसको packet में तोड़ना इसी का काम होता है transmission control protocol बी का ही काम होता है internet explorer was launching internet explorer कब launch किया गया था Microsoft acknowledgement भी बेशता है acknowledge AC के जो signal होता है कि आपका packet जो है सही ढंग से हमारे तक प्राप्त हो गया है निशिन्त रहें ठीक है 1995 में ठीक है 1995 में इसका Microsoft ने internet explorer को launch किया था the network is overloaded with enormous data sent by many computer within the network the inability of network to deliver the data is Thomas जब आप किसी network पर ठीक है सभी computer बहुत सारे data एकी साथ भेज देंगे तो इस network का एक हालत हो जाएगा और data को वो deliver नहीं कर पाएगा उस और उधर तो जा नहीं पाता है तो वहीं बात हो जाता है यहां पर congestion हो जाता है ने deadlock आपका जो होता है वह operating system में होता है जब process किसी को deadlock की condition क्या है कि कोई एक process है कोई एक resource है इस resource की जरुवत इस process P1 को भी है और resource की जरुवत इस process P2 को भी है लेकिन अभी यह process जो है P1 जो है resource को P1 ले रखा है और P2 इसके इंतजार में है ठीक है लेकिन यह इसको छोड़ नहीं रहा है और P2 को जरुवत जब तक की क्या हो जाएगा एक तरह से यह deadlock condition बन जाती है और P1 जो है नहीं सपोस करो P1 ने एक यह R1 resource ले रखा है ठीक है और R2 जो resource है सपोस करो R2 resource P2 ने ले रखा है P1 को जरुवत है इसको तो यह नहीं छोड़ रहा है और P2 को जरुवत है इसको R1 resource की तो यह नहीं छोड़ रहा है तो इस case में deadlock condition बन जाती है मान लोग P2 को जरुवत है इसको लेकिन उसको P1 ने ले रखा है और R2 को जरुवत है किसको P1 को ठीक है तो R2 को P2 ने ले रखा है तो इस वज़ा से यह इसके लिए wait कर रहा है और यह बेचारा इसके लिए wait कर रहा है तो यह waiting कभी खत्मी नहीं होगा जब छोड़ेंगे नहीं जब तक तो यह deadlock condition हो जाएगा which was which of the following option act as a barrier between local area network and internet land or internet के बीच में barrier का काम कौन करता है फायरवाल बहुत बढ़ना इंटरनेट के बीच इंटरनेट और हमारे कंप्यूटर के बीच में जो होता है मतलब जो आपका लेन है local area network है वह तो बोला option act as a barrier between local area network और इंटरनेट के बीच में जो आता है वह फायरवाल आता है ठीक है security purpose के लिए डिस्क क्लीनप टूल क्या है यह मैंने बताया है जब सॉफ्ट्वेर का डिस्क्लीनप टूल आपका क्या है यूटिलिटी सॉफ्ट्वेर है जो आपके सिस्टम सॉफ्ट्वेर का ही पार्ट कहलाता है next the abbreviation OSI यभी आभी आपने देखा OSI का मतलब होता है open system interconnection ओपन सिस्टम इंटर कनेक्शन वो SI का फॉल फर्म क्या आता है open system interconnection चलो the removal of error from a program इस कार्ड एरर से program किसी program से error को निकालना मतलब बग ढूरना क्या कालाता है debugging कालाता है एक program की बात हो गई लेकिन patching भी उसी प्रकार का काम है जैसे क्या होता है कि patching software पर आता है suppose करो आपका कोई भी software है security है जैसे mobile की आपकी तो उसमें उस पूरे software क्योंकि software में धेर सारे program होते हैं एक program में बग ढूरने को debugging कहा जाता है पूरे software में जितने भी बग है उनको ढूर कर और उनको सही करने के लिए patches software फाइल बनाई जाती है जो बाद में आपके यह देखते हो update जबाता है ना आपके operating system का तो उसमें लिखा रहता है patching file इसकी इसकी तो उससे जितने भी आपके advanced patches में आपके क्या होते हैं कि बग भी दूर होता है और उसके जो advanced features होते हैं वो भी आपके क्या हो जाते हैं add कर दिये जाते हैं उस particular software के तो वह patching कहलाता है ठीक है यह ध्यान रखना है तो इसका answer debugging होगा तो आज 40 question ही रखते हैं कल और भी questions को कर लेंगे और इसके जो PDF है वो मैं लगवा दूँगा 100 question की PDF लग गई है साहथ दूसरे 100 question की नहीं लगी होगी मैं एक बार आज देख लूँगा तो उससे भी मैं लगवा दूँगा आज में मिक्स में करा दूँगा तो ओवराल बाकी MS office से जितना होना था मैंने करा दिया 200 question बहुत होता ओफिस से चले ठीक है ठीक है ठीक है तो चलो मिलते हैं कर रात्री 8 बजे आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद नहीं दिरेंजी आप recorded में जाओ 100 question लगा है study material में जाओ वहाँ computer वाले में जाओ और सबसे last में देखो साइद लगा है मैंने देखा था अपडेट करने के जरुवत में अपडेट करेगा तो पुराना अपडेट हो जाता है अपडेट मत करना नमस्तार मैं आसी स्पाटक आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार परिक्षा प्लस में सभी लोग एक बार सेशन को जोड़ा तरीके से सेशन कर सेयर कर दें मैं लाइव आ चुका हूँ वेरी वेरी गुड इवनिंग धिरजी पारूल जी धिरेंद्र जी हाँ ग्लास आपकी रेनिंग हो चुके है चलिए अब दोड में सामिल हो जाईए सभी लोग आई उजी गुड इवनिंग सभी का स्वागत है अविनो जी नमस्का है सुरज जी गुड इवनिंग हितेंद्र जी हरहर महादेव सभी लोग एक बार सेशन को सेयर करें फिर क्लास को हम लोग स्टाट करते हैं आज साथ प्रशन है तेजी से बढ़ेंगे नहीं तो प्रशन हो नहीं पाएंगे और डेड सभी को सभी का स्वागत है आशीज जी खुश रही है मस रही है स्वस्तर है पहला प्रशन आपके स्क्रिन पर है इसका अंसर बताइए क्या होगा विच आफ दा फॉलोईंग मेनू इंक्लीट रो कॉलम एंड डिलीट सेल डिलीट टेबल ऑप्शन ये किसके अंतरगत आता ह है किस मेनू के अंतरगत आएगा इंसर्ट में पेज लेयाउट में लेयाउट में या डिजाइन में जल्दी से बताइए कि मेनू डिलीट करना रो कॉलम डिलीट करना सेल डिलीट करना या टेबल को ही डिलीट करना किसके अंतरगत आएगा नहीं इंसर्ट में तो टेबल इ खुलता है अब कभी करना जब इंसर्ट में जाना और मेनू को जब उसमें टेबल को इंसर्ट करोगे आप ठीक है पेज लियाउट में जाना आपका जो टेबल इंसर्ट है उसमें इंसर्ट में जाना जो टेबल पर इंसर्ट करोगे आप लोग और इंसर्ट करते ही आपका क्य हो जाएगा वहाँ पर जैसे insert करें table जैसे बनेगा design और layout extra बन जाता है तो layout वाले पर जब जाओगे तो वहीं पर delete to lead का option आता है जैसे आप table insert में जाके table insert करेंगे insert जैसे बनेगा वैसे यहाँ पर design और layout का menu अलग से आपका बन जाता है इसके इसके लिए ठीक है तो answer इसका C होगा अगला जब होगे which was the following statement is true for valid email address valid email address के लिए क्या सही है जल्दी से बताओ email address are not case sensitive email address can sensitive नहीं होता है case sensitive मतलब small or capital का कोई भी फर्क ना पड़े यह बोला email address are not case sensitive ठीक है तो इसका सही क्या उत्तर होगा बोला है कि true क्या है एकदम यह सत्ते बात है कि case sensitive नहीं होता है case sensitive हो जाएगा तो आप आप जो भी email डालोगे चाहिए आप ऐसे डालो डबल ए के एस एच एच ए एड़ रेट जीमेल डाट कॉम ठीक है यह आप में डालो है small में डालो ठीक है दोनों आपका लेगा इसमें कोई case sensitive नहीं चलता है अपर के slower case से नहीं होता है यह आपका क्या है ट्रू है बोला email address are not unique यूनिक नहीं होना चाहिए यूनिक होना चाहिए तो false है न यह कैसे बोल लह हो बोला not unique email address same कैसे हो सकता है दो लोगों का कभी भी same नहीं होता है यूनिक होना जरूरी है question जूम कर दिया करें email address can have hyphen as a first character नहीं फर्स्ट करेक्टर हाइफन नहीं हो सकता है यह भी false है space are allowed between the character in a email address नहीं space भी allow नहीं है आपका ठीक है यह ध्यान रखना तो case sensitive नहीं होता है इस बात को जरूर आप लोग ध्यान रखिएगा a answer correct होगा इसमें बोला है इंग्लिस नहीं है क्या है इसका चलो इंग्लिस में बता कप्रियोग paragraph की पहले अक्षर को एक से अधिक line में file आने के लिए किया जाता है वही बात है कि जो आपका letter कि किस का use हम करेंगे जिससे आपका क्या हो जाएगा जो लेटर होगा वह paragraph के कई line में हो जाएगा कई line में हो जाएगा यह तो करा रखा हूं आप लोगों को हां यह करा रखा हूं ड्रॉप कैट हो जाएगा ड्रॉप कैट which brand of computer first use the combination of GUI and mouse together कौन से brand का computer सबसे पहले ग्राफिकल यूजर इंटरफेस के साथ माउस का उप्योग किया था IBM, Babes Computer, Macentos या Microsoft Windows क्या इसका सही जवाब होगा एक बार मादेयो का नाम लीजिए और सेशन को शेयर करिए यह 4 का A होगा IBM होगा अच्छा चलो गलत दे रहे हो सब के सब मेसिन टॉस होगा ठीक है यह Macentos जो है आपका इस computer में सबसे पहले GUI और माउस का एक साथ यूज किया गया था यह ध्यान रखना C आमसर करेक्ट है which of this is a scripting language scripting language कौन सी है पास्कल पार एकस्टी सिक्स या सी है सी सार चौबिस जनावरी 1984 को उतारा गया था एपल के द्वारा में सिन टॉस इसमें आप बताओ क्या सही आंसर होगा 5 का D दे रहा है scripting language सी सार जो है यह आपका scripting language नहीं object oriented है लेकिन पाल जो है यह आपका scripting language है जो जाबा स्क्रिप्ट जैसे यूज होता है वह ऐसे ही आपका पाल language भी है लेकिन जाबा स्क्रिप्टिंग नहीं है जाबा स्क्रिप्ट अलग से एक language होती है वो है scripting language तो यह scripting language है चलो अब आओ which of the following HTML code is not valid इसमें से कौन सा HTML code valid नहीं है इसमें से कौन सा HTML code valid नहीं है इसमें से कौन सा HTML code valid नहीं है फ्रेम सेट COLS 100-150 ठीक है फ्रेम सेट विट्थ 16-84 फ्रेम सेट रो 16-84 ठीक है उसके बाद फ्रेम सेट कॉलम्स 16-84 अभी हम जान रहेते सब के साथ वही answer देंगे जो गलत होगा ठीक है यहां जो है कॉलम को कॉलम नहीं लिखा जाता है वो COLSC लिखा जाता है उसको डी answer आपका गलत होगा यह एकदम ठाथ है कि आप लोग गलत दोगे क्योंकि कॉलम को रो को रो लिखा जाता है कॉलम को COLSC लिखा जाता है डी answer आपका गलत होगा इसमें आजाओ फॉर्मूला C3, C4, C5 को अगर कॉपी करें कहां से C7 से लेकर E7 में तो क्या होगा इस सभी जामते हो एक question मैंने करा लखा है तो क्या होगा यहां से यह C7 से वह न तीन से चार कम है न वैसे E7 में E3, E4, E5 हो जाएगा क्या हो जाएगा E3, E4, E5 हो जाएगा E3, E4, E5 हो जाएगा option A correct हो जाएगा यह भी question करा चका हूँ RDBMS का full form क्या होगा RDBMS का full form नहीं full form भी बता दो और यह बूचा है कि RDBMS में data को कैसे संग्रहित किया जाता है न तब data कैसे store होता है data कैसे store होता है एक बर सभी लोग share करो इसको हाँ relational database management system database management system यह इसमें जो भी data होता है वह table के form में होता है किस form में होता है table के form में data होता है C answer correct होगा अगला question है निमलिखित में से कौन सा विकल कतनों को सत्यत्या का सबसे अच्छा वरन करता है Microsoft PowerPoint slide को orientation portrait के रूप में से नहीं किया जा सकता बोला कि जो PowerPoint है उसमें slide का orientation हम portrait नहीं कर सकते हैं कर सकते हैं बाई मैकिन by default landscape होता है तो कर तो सकते ही है तो यह तो सही है यह सही है वह बोला कि सत्यता को सबसे अच्छा वरन करता है प्रिष्ट संखे Microsoft PowerPoint presentation slide के उपरी भाग में डाली जा सकती है एकदम डाली जा सकती उपरी भाग में जो आपके page नंबर है वह उपर जो है वह भी डाला जा सकता है तो क्या हो जाएगा इसका answer चलो ठीक है यहां बोला कि portrait के रूप में set नहीं किया जा सकता लेकिन किया जा सकता है इसलिए चीज़ क्या हो जाएगी गलत हो जाएगी तो पहला गलत हो जाएगा और दूसरा सही हो जाएगा orientation हम portrait कर सकते हैं लेकिन यहां बोला नहीं कर सकते हैं तो क्या हो जाएगा पहला सही नहीं है हमने class orientation तो हम change करी सकते हैं उसका यहां लिखा है और इंटेशन नहीं चेंज कर सकते लेकिन कर सकते हैं इसलिए चीज क्या हो जाएगी गलत हो जाएगी और यहां दूसरा वारा तो सही होगा ही तो C answer correct होगा अच्छा अब आओ Class C IP address use IP address जो होता है Class C का वो कितना bit use करेगा Class C IP address use bit for network ID एक network ID होता है फिर आपका host ID होता है ठीक है आपके जो होते हैं वो आपका कितना 4 octet होता है 4 octet IP address में तो उसमें आपके Class A में पहला octet जो है network ID का होता है बाकी host ID का होता है Class B में चलें तो आपका जो 2 octet होगा वो आपका किसका होगा network id का होगा दो host का होगा और class C में आओगे तो आपका क्या हो जाएगा 3 आपके जो होंगे वो network हो जाएगे ये network id हो जाएगा network का हो जाएगा ये host का ID हो जाएगा ठीक है तो 8-8 8-8 का एके cocktail होता है तो 8 bit, 8 bit, 8 bit 24 bit का network ID होगा चलो 8 bit नहीं हो सकता है 8 bit नहीं होगा 24 bit होगा इसको मैंने पढ़ाया theory class जाना उसमें मैंने पूरा ये division बताया है कि किसका subnet mask होगा C वाले का subnet mask क्या होता है यह सब question पूछता है तो उसको अच्छे से पढ़ लो ठीक है बोला the program instruction are represented in binary and store in the जो program के instruction होते हैं उसको binary में represent किया जाता है कहां पर store किया जाता है from which they are fetch and decode and executed by the CPU कहां store किया जाता है फिर वो वहां से fetch किया जाता है CPU के दोरा उसको decode and execute किया जाता है internet वाले नहीं computer network वाले में पढ़ाया हूँ कहां पर computer network की जो चार class है उसी में ये last class में मैंने बताया है क्या होगा इसका answer बहुत बढ़िया memory होगा ए answer होगा क्योंकि कोई भी आपका जो instruction है program का वो memory में store होगा वहीं से आपको टैकर होगे fetch करता है CPU execute करने के लिए A answer correct होगा इसका बोले which material is used to manufacture computer chip computer में जो भी ICOC chip बनती है उसमें क्या use होता है silver, iron, gold या semiconductor तो आप क्या कहोगे semi conductor chip होती है silicon और germanium की maximum devices जो होते चिप जो है इनी की बनती है the answer correct हो जाएगा अगला प्रस नहीं ALU किसका part है ALU जो है arithmetic logic unit यह किसका part है CPU का control unit का memory क्या या none of these ALU किसका part है मैंने आपको architecture में पढ़ाया था न यह आपका CPU होता है CPU में control unit, arithmetic logic unit आपके होती है registers होते हैं तो यह CPU का part है किसका part है CPU का part है AS correct answer होगा USB का poor root क्या होगा USB का full form क्या होगा जल्दी से बताइए arithmetic logic unit एक बार share करो सभी लोग universal serial bus क्या होगा universal serial base नहीं होता है universal series bus नहीं होता है sequential bus नहीं होता है serial bus होता है universal serial bus होता है B answer correct होगा सभी लोग B के साथ जा रहे है अगरा है which key delete the character to the left of the cursor cursor के left में cursor के left से अगर delete करना हो तो कौन सा इसमें से हम लोग use करते हैं बताओ left से अगर यहां पर cursor है left का full character आपको delete करना है तो कौन सा use करोगे back space से ही तो left delete होता है और right वाला जो होता है वो आपका delete से delete होता है right वाला डिलीट से डिलीट होता है तो answer भी दोगे इसका हाँ the click lock property of a mouse जो click lock property है वो माउस की क्या है देखो click lock property क्या है बोला नान आप दीज इन में से कोई नहीं तो पहले देख लो तो इन में से कौन सा allow to prevent item from getting click ठीक है allow to set a password for item नहीं allow to drag without holding mouse button ठीक है क्या होगा click lock property allow to drag without holding mouse button को बिना hold किये आप क्या कर सकते हो लाक कर सकते कोई चीज ऐसे कीच के ड्रॉप ड्रैक कर दो को कि भी कम सरोगा ईबीचिदीग आइसी ये प्रकार यूनिक रोट है वीचिदीग आईसी मतलब जैसे आपका आस्काइक होता है वैसे इबीचिदीग होता है सको मैने नंबर सिस्टेम में पढ़ाया है इसका full form क्या होगा इसका full form क्या होगा यह 8 bit का होता है कितने bit का होता है 8 bits का होता है तो इसमें total कितने character क्यों कर सकते हो code total 256 character को code कर सकते हो मतलब इसका character के coding होती है extended binary coded decimal interchange क्या होगा इसका answer E, B, C, D, I, C किसमें है D answer होगा कि C होगा extended binary coded decimal enter change code हाँ code होना चाहिए extended binary coded यह coded होगा decimal interchange code यह आपका D answer correct होड़ा आएगा चलो अब बोला which of the following is a non-volatile computer storage device containing magnetic disk of platters rotating at high speed किसमें आपके कौन सा magnetic disk होता है कौन सा storage device है जिसमें magnetic disk होता है वो platters उसमें rotate करते है high speed से तो platters किसमें होते है hard disk में मैंने बताया था न ऐसे आपके जो लगे होते है उसमें वो आपके क्या होते है platters होते है यह सब क्या है आपके platters होते है ठीक है तो यह hard disk होता है यह क्या होता है hard disk होता है D answer correct हो जाएगा दल्लीगर right to use software जो आपको लिगर right मिलता है किसी भी software को use करने के लिए based on specific restriction in guaranteed YA किसके थुरू software privacy policy software license policy software password manager software log यह दोनों तो नहीं होगा अब software privacy policy होता है या software license के थुरू होता है B answer बहुत बढ़िया जो भी आपको rights मिलता है तो वो software के license क्योंकि उस software का license होता है तो उसके legal customs condition होते है कि आपको उसको कैसे use करना है तो यह आपका सही होगा B ठीक है B answer correct होगा booting the computer system is a process booting जो है एक प्रकार का computer system का process है जिसमें क्या होता है bring an operating system from hard disk to main memory या bring an operating system from main memory to hard disk bring all user data from hard disk to main memory या bring all user data from main memory to hard disk इसमें आप क्या कहोगे क्या सही जबाब होगा जल्दी से बताओ हाँ बहुत बढ़िया जो आपका operating system जो होता है basically कहां रहता है basically आपके hard disk के drive में रहता है ना लेकिन जब boot होता है तो वो memory में load होता है वो memory में जैसे आपका क्या कोई भी application आपका दिखता है किसी ना किसी ड्राइब में रहता है लेकिन जब उसको open करते हो तो किसमें open होता है वो memory में open होता है वैसे ही जब आपका boot होता है तो hard disk से आपका operating system में memory में आता है एंसर करेक्ट हो जाएगा एक disk scheduling algorithm है FIFO ठीक है उसका क्या है इसका मतलब क्या है FIFO का अभी मैंने कल ही बताया था 1st in first out फ्यू इन फ्यू आउट फ्रिक्वेंटली इन फ्रिक्वेंटली आउट या 1st in first out क्या होगा फास्ट इन फास्ट आउट तो यह दो ओता नहीं है Yemen Canton को फस्ट इंफस्ट आउट होगा फस्ट इन फ़्स्ट आउट होगा अगला सोग्ण यह रहा इन अप्रेटिंग्स से स्टम आप करते रहा ना इन ओप्रेटिंगी सिस्टेम कंपाइलर पैरलेंस आर्टियल इस्टेंड फॉर ठीक है इसमें बोला कंपाइलर के संदर्व में आर्टियल का मतलब बताईये आर्टियल क्या होता है जल्दी से बताईये आर्टियल एक तरह से जो कंपाइलर होता है कंपाइलर अपना जो भी चेक करता एक तरह से ना वह किसके हैप से करता है आर्टियल के हैप से करता है आर्टियल रन टाइम लाइबरेरी होता है क्या होता है रन टाइम लाइबरेरी होता है जो कंपाइलर को हैल्प करता है यह ध्यान रखिएगा which of the following software उसी में सभी syntax होते हैं उसके grammar होते हैं which of the following software collect the information from a computer and transmit into man in the middle बताओ इसमें से क्या होगा हुआ निमन में से कौन सा software computer से जानकारी एकठा करता है और इनमें से man in the middle को संचारित करता है दो मिनिट रुके एक बार शिस्टम को हम on कर लें इसका अंसर आप लो बताइए दोको फॉर्क बॉम ये तो सब बाइरस है बूट सेक्टर वाइरस ये भी बूट सेक्टर में बाइरस जो पाए जाता वो है memory resident वाइरस हो गया spyware spyware है ये भी एक प्रकार का वाइरस software है जिसका कामी होता है spy करना ठीक है spy का मतलब बिना आपके knowledge के या आपके system में इंस्टॉल हो जाता है ये आपके जितने भी information है ठीक है वो सभी information को लेकर चुरा कर दूसरे को दे देता है इसी को spyware कहा जाता है ये भी एक तरह का क्या है malicious software है ठीक है मतलब वाइरस है बिना आपके मर्जी से आपके system में इंस्टॉल हो जाएगा MS paint में कितने प्रकार का paint brush होता है कितने प्रकार का जब आप paint brush पे click करोगे तो कितने प्रकार का होता है नो प्रकार के paint brush होते है कितने होते हैं तीम तीन का grouping होता है नो प्रकार के paint brush होते है comment करो भाई तुम लोगे comment नहीं दिख रहे हैं कहा गए सब चलो अगला क्शेटिशन विच फोट वह व्ली स्टीमेंट अपयब इसले लेग्वेज्ट वह ए स्टैपम्ध आर्प्रियर को जरेक्ट एसमेल लेंगवेज के बारे में कौन साही एसमेल लेंवेजिक व से बारे में और साही है एसेमली लेंगवेज प्रोग्राम प्रोग्रामस रिक्वार इंटर्प्रेटर इसमें जरुवत नहीं पड़ती है सिख यह जानद है हो सभी लोग कि उसके बाद से आप से क्या बोला है एसेम्ली लेंग्वेज इस एज एर देन हाई लेबल लेंग्वेज टू राइट प्रोग्राम नहीं क्योंकि अगर इतना आसान होता तो एसेम्ली लेंग्वेज ही आज के समय भी चलता अभी कमेंट आपके आ रहे हैं ठीक है एसेम्ली लेंग्वेज इस मसीन इंडिपेंडेंट क्या यह मसीन इंडिपेंडेंडेंट लेंग्वेज है नहीं मसीन इंडिपेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडें यह आपका आंसर सही होगा इसमें गोल आप 1585 को 1585 जो है आपका क्या है डेसिमल है इसको हेक्सा डेसिमल में कनवर्ट करना है तो क्या करोगे 16 से डिवाइड करोगे 1585 को कितनी बार जाएगा बताओ 16 को डिवाइड करोगे 1585 को कितनी बार जाएगा 9 9 रिमेंडर बचा 1 ठीक है यह होगा उसके बास से 16 690 रिमेंडर बचा 3 तो अब यह आपता हो जाएगा 631 ठीक है 631 तो यह ध्यान डखना जो hexadecimal होता है वो 10 के बाद आपका बदद 10 11 12 यह जो है आपके change रहते हैं उसमें लेकिन सब कम है तो 631 आपका answer हो जाएगा यह hexadecimal होगा 1585 का 631 आपका hexadecimal होगा what is the size of destination address in a data frame of ethernet जो ethernet होता है उसमें जो एक data का frame होता है समोज करो जो data frame लेके जा रहा इthernet उस frame की size कितनी होती है उस frame की size 6 byte होती है 6 byte का मतलब 6 into 8 आठ चाके 49 bit लेकर चलता है ठीक है 48 bit information लेकर चलता है तो कहीं आपका bit दिया रहे तो 48 bit हो जाएगा और 6 byte हो जाएगा चलो to which among the following 255 255 255 0 assign to यह subnet mask होता है यह किसको assign किया जाता है dns को none of this default gateway को यह subnet mask को यह किसको दिया जाता है यह क्या है subnet ने dns नहीं यह subnet mask का मैंने बोली दिया ना यह subnet mask होता है subnet mask of class b address ठीक है subnet mask of class b address जो होता है वो यह होता है dns नहीं होगा यह subnet mask होता है dns के लिए कोई subnet नहीं होता है dns क्या करता है आपका domain name server है यह जो भी आप IP address होता है ठीक है उसका काम सिफ आपके system में होता है यह आपके जो आप क्या करते हो जो नाम डालते हो मालों परिक्षा प्लस डाले इस परिक्षा प्लस को IP में convert करना translator का काम करता है IP में convert करता है बस यह which of the following OSI layer provide end to end error detection and correction अभी मैंने कल ही बताया था कि error detection correction किसमे होता है class C क्यों होगा ऐसा नहीं है subnet अलग होता है वहाँ देखना subnet जो mask हो वो अलग होता है कि बहुत कम चांसे मंदब एक दो मैं करा दे रहा हूं बहुत कम चांसे से ऐसे पूछेगा आप से इसका अंसर जल्दी से बताओ भाई इसमें अभी कली तो बढ़ा था error detection और correction किसका काम होता है ट्रांस्पोर्ट लेयर का काम होता है ठीक है अच्छा उसमें क्या था सब्नेट मास्क 255 255 255 अच्छा यह तीनों तक है यह सीका ही होगा होगा किसका होगा सब्नेट मास्क צी कहीं होगा क्यूंकि एक ही ओस्ट अडेस वहरता है यहां मैंने लिखा भी है यहां पर जो होगा यह का सब्नेट मास्क होगा और मुझे ध्यान आया मुझे लगा 255 255 के बास 00 kbka यह होगा ठीक है और जो आपका A का होगा वो यह होगा ठीक और B.C. का जो होता है वो आपका यह यह C का सबनेट मास्क होता है यह भी आपका देखो यह इन टर्म्स आप डिजिटल सर्टिफिकेट SSL इस्टेंड फॉर SSL आपके वेवसाइट के लिए किया जाता है security purpose देखे होगे कि 예ए कि जो आपका लॉक लगा होता है किसी web site में ठीक है वेवां पर हरे color से बन जाता है कि वो security है ठीक है देखे होगे log तरफ से बना होता है यहाँ पर ऐसे जब भी search करते हो तो वो SSL इस SSL को क्या सायजाता है जल्दी से बताओ इस SSL को क्या बोला जाता है Secure Socket Layer बोला जाता है कि आपकी website को Secure कर दिया जाए Secure Socket Layer बोला जाता है D Ampster Correct होगा Ethernet का दूसरा नाम क्या है Ethernet जो cable होता है Ethernet लिखा है Ethernet कर लो इसको Ethernet का जो होता है दूसरा नाम क्या है Ethernet का अगर बोला जाए दूसरा नाम 1023 है यह होता है यह कई बार question पूछा गया है बहुत से exam में question पूछा गया है ठीक है यह बहुत से exam में question पूछा गया है तो इसको ध्यान दखना form to date subject field of email or card as जो आपके यह होते हैं कि किसको भेजना है to date subject email में इसको क्या कहा जाता है email header, email greeting, email information email starter इन सब चीजों को क्या कहा जाता है यह email के इतना advance नहीं लेकिन हाँ, question जी जैसे यह कहा, यह question आ सकता है यह क्या है, fact वाले question है ठीक है, यह आ सकता है यह आपका आ सकता है, full form है उसके बाद से मैं बोलू, यह यह भी आपका मुस्किल है, यह नहीं आएगा यह आपका आएगा, जब आपके o level equivalent पूसता o level equivalent अगर कहीं आपका exam होता, तो यह question आता ठीक है, यह भी o level equivalent आता, यह भी o level के equivalent question है ठीक है, तो यह questions आपके आने में chances नहीं है आ जाओ यह देख लो एक बाद, यह आपका आ जाएगा क्यूंकि यह fact basis पर है, cable पर है और cable का नाम होता है, मैंने जब पढ़ाया है, साइट केबल वहाँ बताया है, 8.802.3 इसको बोला जाता है इसको बोला जाता है, email header यह सब कुछ head पर होता है, तो इसको email header बोला जाता है telnet, telnet के बारे में मैंने बताया, last class में ही बताया आप लोगों को, कि telnet क्या होता है telnet के थूह ही आपके जितने online exam है, वो conduct किये जाते है ask dex भी एक तरह का telnet पर ही चलने वाला जो है क्या है, आपका software है तो telnet का मतलब होता है remote login क्या होता है, remote login होता है सी answer सही होगा चलो बहुत बढ़िया अगला प्रस्थ नहीं है रहा e-commerce, e-learning, e-banking m-commerce, etc belong to which of the following service यह question आ सकता है ठीक है, यह जितने भी e-commerce हो गया e-learning हो गया, e-banking हो गया m-commerce हो गया, यह सब किस से बिलॉंग करता है, business service से user service से, internet service से या e-service से हाँ, यह सभी जो है e-services है, e-sayvay है, यह सभी किस के अंतर गताएंगे e-sayvay के अंतर गताएंगे, d-answer सही होगा इसका, e-services है, which of this is a boot loader for windows 10 देखो, इसमें से कौन सा जो boot loader, boot का का काम करता है, जो boot को load करता है, एक तरह से ठीक है, वो आपका क्या होता है boot loading process जिसके अंतरगत होता है वो आपका इसमें से क्या है, software है यह देखो, इससे पहले sunscreen में, 7 तक जो आता था वो anti-ADR software होता था, वो loading का का काम करता था जब भी आपका operating system load होता है, जिसको boot process बोलते हैं, वो इसी software के थुरू होता था, लेकिन आप, यह पहले vista में होता था, window vista window vista के बाद windows 10 में आने लगा है, windows 10 में भी आने लगा है, तो boot mzr जो software है, यह loading का काम करता है, boot mzr the smallest unit of information about a record database is card, ठीक है smallest unit of information about a record of database is card, database का एक छोटा सा unit record जो होता है वो क्या कहलाता है record को क्या कहते हैं बोला ना यहां पर, about a record in a database is card record को क्या कहा जाता है जो record होता है उसी को field कहा जाता है क्या कहा जाता है, field कहा जाता है sell नहीं sell तो छोटे छोटे होगे न which of the following best describe a network in which company data and application are stored at off-site data center data access over the internet ठीक है, समझ गया यह क्या है किसका example है उस तकनीक को क्या कहा जाएगा network in which एक company जो है अपना data चाहिए application store कर सकती है, करती है off-site the data center ठीक है, and access over the internet मतलब अपने data center से बाहर उसको क्या करती है store करती है, और internet के थूरू उसको हम access कर सकते है ऐसे storage को क्या कहा जाएगा जैसे आपका MI, MI में क्या है आप जब mobile लो, MI login है तो वो उसका data किस पर आता है MI cloud पर होता है तो उसको cloud computing कहा जाता है ठीक है, सभी data आप किसी भी कोई भी device लो, वो चीज़ login कर लो आपका MI account तो आपका पूरा data आ जाता है तो C answer correct हो जाएगा RTF, RTF क्या है एक word, MS word का file format है MS word का, जब आप save करने जाओगे, तो वहाँ पे भी file format आता है, उसी में एक RTF भी file format है इसका full form क्या होगा अभी 38 question पे हम लोग हैं, बताओ 60 प्रस्न लेके आये थे rich text format इसका full form होगा rich text format to connect a network of similar protocol are used, एक ही protocol के ठीक है, एक ही protocol से चलने वाले कई दो अलग अलग network हैं, उनको जोडने के लिए किसका यूज़ करेंगे router का, bridge का, gateway का या dialogue का, तो एक ही protocol को जोडता है bridge, और router जो होता है अलग अलग different network को जोडता है, एक ही को जोडने वाला bridge, router जो अलग अलग को जोडता है, Excel work seat document are store in a file is card, Excel work seat document are store in a file, इस card क्या कहा जाता है, जो work seat होता है, उसको क्या कहा जाता है, जो work seat होती है जो Excel work seat document are store in a file, उसको workbook कहा जाता है जिसमें आपके seat आपके collected रहती हैं उसको workbook कहा जाता है what is the purpose of providing draft folder in email system email system में draft folder जो दिया गया हो किसके लिए है to save unsent mail to store spam email to save a copy of sent email to store deleted email किसके लिए होता है draft वाला बहुत बढ़िया यह भाई जो अगर आप mail नहीं भीज पारे हो कहाँ चला जाता है draft में चला जाता है ठीके वो कहाँ चला जाता है draft में चला जाता है dhtml, stml का full form तो जानती है उसमें d लग गया तो hypertext main language यह hypertext markup language यहाँ से stml के basis पे आप बता सबते हो full form क्या होगा देखो यहाँ hypertext markup language यह है main तो अला होगा नहीं अब यह तो dynamic होगा या digital होगा dynamic होगा या digital होगा तो dynamic होगा या digital कुछ नहीं होता है यह काप का जो है html का ही version है the shortcut की control r is used to r किस के लिए control r किस के लिए होता है right alignment of the content of the cell remove the cell content of the selected cell fill the selection of active cell and the right select multiple role क्या होगा इसमें यह तो एकदम आसान है बाई simple सी बात है right alignment के लिए control r होता है उसके बास proxy server is used for which of the following to provide security against unauthorized user to process a client request for web pages to process a client request for database assess to provide TCP IP यह नहीं करता है ठीक है database assess के लिए नहीं होता है किस के लिए होता है client request को web page assess करने के लिए होता है अच्छलों सभी का चाहवाल इसका बी answer आ रहा है बहुत बढ़िया ठीक है तो भी होगा अब proxy server का होता है जैसे क्या हो गया इंडिया में कई पॉन site लेकिन आख कुछ लोग जहाए अलग से जो site होती है वो उसको proxy proxy का मतलब होता है कि बोला है थाना है कि मेरा भी college में जाना है proxy महार देना मतलब जो वन्दा नहीं है present उसकी भी present लगती थी ठीक है तो वही बात यहां पर भी है मतलब वो एक तरह से जो site present नहीं है लेकिन इस proxy server के थूँ हम उस page को access करते हैं हाँ ठीक है यहां पर वो site है आपकी यहां पर allow नहीं है लेकिन बीच में कुछ भी चौली है आगए है जो अपना एक server दे दिया जिसके through वो उस page को access कर सकते है तो client सीधे उस page को access कर लेता है लेकिन वही बात है वो पूरी site का नाम नहीं लिए आगा है site का नाम कुछ और रहेगा बाद में जब वो खुलेगा तो उसके आगे वो खुलता है देखे हो गए आप लोग experiment किये हो गए तो कई चीजों में होता है which protocol does ping use पिंग जो होता है पिंग का मतलब होता है क्या करना किसी चीज को जैसा होता ना पिंग करना इसको देखना कि क्या इसमें कोई गलती है करने जैसे कोई मालो वाटसप पर ही message जाता है तो आप लोग कोई भी चीज़े भेज रहे हो तो इसको पिंग कर देते हो लाल के hashtag लगा के कि इसको देखलो इस document को तो ऐसे ही एक पिंग के लिए एक जो आपका यहाँ पर use होता है protocol वो होता है ICMP इसका full form बताओ कोई पिंग के लिए ICMP use होता है यह तरह से आपका भेजता है जो device होता router होता है यह router पर ही work करता है कि यह आपको जो भी message गया तो वो message भेजता है कि हम message send हो गया acknowledgement signal जिस पर काम करता है वो ICMP protocol ही होता है इसका कोई बताओ मुझे ICMP का full form क्या होगा जल्दी से बताओ internet control message protocol चलो बहुत बन्या सही है internet control message protocol यह होता है pink के लिए होता है acknowledgement के लिए हो सकता है ठीक है सुचित करने के लिए होता है पिछले वाले को कि हाँ आपने यह भेज दिया है पहुँच गया है सही सलामत पहुँचा है which of this language used to step compilation process किसमें दो step compilation process होता है interpreter और compiler दोनों use होता है मैंने आपको बताया था java ऐसी language है जिसमें interpreter और compiler दोनों use किया जाता है a dvd क्या है dvd is an example of optical disk dvd का ऐसा example है optical disk का example है the definition of tracing tracing का definition क्या है swapping data between the virtual memory virtual memory के बारे मैंने बात किया था जब भी आपका जो main memory है वो full होने लगता है तो आपका operating system की ये खासियत होती है कि वो hard disk का एक part ले लेता है और बताता है किसी भी program को कि ये आपकी main memory का इक part है वो आपका physically नहीं exist करता है जो एक तरह से बोला जाए imaginary exist करता है virtual memory तो वह काम होता है तो इसमें tracing का मतलब होता है कि data की swapping होना कहां से virtual memory से RAM के बीच में कि पता ना चले तो उसी को कहा जाता है tracing कहा जाता ये option सही होगा इसका रेड ट्रेंगल एड़ टॉप राइट कॉर्णर अप दा से इंडिकेट ठीक है किसी सेल में टॉप राइट कॉर्णर पर यहां पर आपको रेड राइट कॉर्णर पर अगर रेड कलर दिख रहा है तो वो क्या बताता है there is an error in the cell there is a comment association with the cell comment को बताएगा कि अगर cell में कोई comment आप किये हो तो उसको बताएगा बहुत बढ़िया सबी answer दे रहे हैं बहुत बढ़िया बहतरी चलो inventor of C++ windcalf के बारे में बताया था यह internet के जनक है internet के पिता इनको कहा जाता चार्स बेबेज को father of computer बोला जाता है और बेजरेंट को क्या बोला जाता है C++ का father बोला जाता है और डेनियस रिची को C का डेनियस रिची को C का father बोला जाता है ठीक है और C++ के यह होंगे D answer सही होगा इसका What is backup अच्छा backup क्या है Adding more components to your network नहीं Protecting data by copying it from the original source to a different destination filtering old data from new data नहीं accessing data on tap नहीं यह है आपका protecting data by copy मतलब आप original data का आप क्या कर सकते हो एक copy बनाते हो कि कहीं data आपका loss हो जाता है तो वहां से आप backup कर सकते हो भी answer सही होगा इसका बावन नमबर question आजा When you turn on the computer the boot routine will perform with this test boot जब आपका होता है तो कौन सा test वह perform करता है यह मैंने आपको बताया है post जो test होता है post जिसको बुरा जाता है power on self test यह पढ़ाया पहली class याद करो ठीके power on self test जब से power button दबाओगे सब कुछ वह चेक करेगा boot वाले operation में जो पूरा आपका peripheral devices RAM लगा है कि नहीं लगा है सब कुछ सही है कि नहीं उसी को बोला जाता power on self test बोला जाता है 52 तिरपन नमबर who amongst the following is called the father of modern computer कौन सा computer modern computer के जनक कौन है आधूनिक computer के पितामा कौन है हाँ आधूनिक computer के जो पिता है वह एलन ट्यूरिंग है इसको ध्यान दखना father of computer Charles Babbage है website used for building a network with friend and relative is called वह कौन सब वह website जिसके थूँ हम लोग friend और relative का network बनाते हैं उसको क्या बोला जाता है e-commerce नहीं net banking नहीं social networking हाँ social networking ही बोला जाता है facebook, twitter ठीक है instagram यह सब क्या है social networking है आ जाओ पच्पन नमबर question which key combination is used to minimize all open window and display in the screen कौन से से हम सभी को minimize कर सकते हैं जितने भी आपके windows screen पर दिख रहे हैं तो अधुनिक का मतलब होता है modern father of modern computer अधुनी कितियास नहीं जानते हो modern इंडिया history of modern इंडिया चलो अब यहां पर क्या हो जाएगा विंडोस की के साथ अगर हम डी दबाबतत दबाएंगे तो जितने भी आपके टैब ओपन है स्क्रिन पर वह सभी minimize हो जाएंगे वह सभी क्या हो जाएंगे minimize हो जाएंगे मैंने shortcut key में जो आपकी PDF लगवाया है windows के अलग shortcut keys लगवाया है ms word के अलग excel के अलग powerpoint के अलग सबको देख दाना एक बार which of the following is not an advantage of star topology compared to other standard topology star topology जो पढ़ा है मैंने आप लोगों को में स्रेंग स्टार ठीक है बस पढ़ लिए हो कि नहीं इंटरनेट वाला चेप्टर उसमें आपका बोला है कि क्या advantage है star का other topology के अपेक्शा easy to connect a new node or device require less number of cable all nodes are directly connected to the server isolation of fault node is easy जी यह node सिर्फ पेड़ वालों के लिए है क्या होगा इसमें हाँ control and ppt में नया page add करने के लिए है देखो बोला है require less number of cable नहीं भाई star में अगर हम क्या करते हैं जितना device जोड़ेंगे उतना ही हमें केबल जरूरत पड़ेगी जाहिड सी बात है तो यहां पे all nodes are directly connected to the server एक हब से server से जुड़ा होता है see answer correct दोगे इसका क्या होगा क्या बोला है इसमें अच्छा which of the following is not an advantage of अच्छा हमें लगा कि यहां आपसे क्या बोला है not पूछा है कि advantage नहीं है ठीक है यहां बोला यहां पर क्या है कि ठीक है less number of cable नहीं जादे number of cable की जरुवत होती है तो वहीं आपका बोला इस यह यह उस्सने पूर्पॉज है यह यह इस्सने अपका गार्ण का बीड़ा फिस से क्ष स्वीं नहीं आया है इस्टेमें अव्य टोच्छ नहीं बोला तेग अग्ष लॉली टेग बताओ क्या इसका सही जवाब होगा यह भी आप लोगों में मुस्किल है नहीं पूछेगा क्योंकि STML का टेग जो है वो और लेबल के वाले में आ जाता है एमपेटी टेग में हमें किसी भी क्लोस टेग की जरुवत नहीं होती है सेमाफोर्स यह भी ऑपरेटिंग सिस्टम का डीप में चला जाएगा सेमाफोर्स इस यूज़ टू सॉल्व ज़ो सेमाफोर है वो किसकी प्रॉबलम को जो है सॉल्व करता है रेस कंडिशन को बी लेडी प्रॉबलम को प्रॉसेस सिंक्रॉनाजेशन को या मिच्वल एक्स्क्लूजन को कि देखो यह क्या करता है कि जो प्रॉसेस के सिंक्रॉनाजेशन होता है क्योंकि इंटीजर वैलू होती है सेमाफोर्स उस प्रॉसेस के सिंक्रॉनाजेशन को मैनेज करता है रेस कंडिशन को नहीं प्रॉसेस सिंक्रॉनाजेशन को मैनेज करता है कि कब कॉन से प्रॉसेस के यह कौन सा सोटकट की यूज करते हैं क्या तो क्या तो होगे कंट्रोल एफ टू लास्ट प्रस इन माइक्रो सोफ वर्ड वाजार तेरा विच आप दा फॉलॉइंग मिनू इंक्लूड दा स्प्लिट सेल ओप्शन किसमें स्प्लिट सेल ओप्शन आता है बता हूं इंसर्ट पेज ले आउट्स सीजन या ले आउट्स तो ले आउट्स में ही आता है जब टेबल ले लोगे सेल लोगे आप तो वसी में आएगा ठीक है ले आउट्स में ही आएगा सेल स्प्लिट का ओप्शन तो यह आपके साथ प्रस्ण हो गए इसकी PDF और कल वाले की 40 प्रस्ण की PDF मिला के कल दे दी जाएगी ठीक है आज में कुछ question मैं advance ले आया था advance था इसमें कुछ question ताकि आपको दर्सन हो जाए कम से कम advance का भी कि अगर कुछ मिल ही जाए तो भला हो जाएगा इसमें से ठीक है इसमें से कुछ मिल ही जाए तो भला हो जाएगा अगर advance कोई मिल जाता है एक में कहां पर है जाना कौन सा है recorded में study material में और computer वाले में जाना वही पर लगा हुआ है दो pdf लगा दी गई है 100-100-200 question लगा दिया गया है ठीक है 100-200 question लगा दिया गया है ये 100 question कर लगा दिये जाएंगे आज के question में कुछ extra मैं इसलिए लेके आया था ताकि अगर repeated question है एडवांस वाले अगर फस गए तो कल्यान हो जाएगा very very good evening मेरी आवाज प्रॉपर आप तक पहुँच लगे एक बार सभी लोग जुरदार तरीके से share कर दो और question number आपके एक जो है screen पर आ गया है इसका answer भी comment करते जो fast furious mode में आ जाओ एक दम आसीज जी खुश रही है मस्त रही है स्वस्त रही है जबरदस्त रही है सभी लोग चलिए तो सभी लोग एक बार share करो जुड़दार तरीके से which component display word count and proof button ठीक है word count and proof button in microsoft word 2010 सम्मेश वो करता है ऐसी बात नहीं है qcss toolbar qcss toolbar उपर होता है कोई भी चीज आप जल्दी से access कर लो चाहे आपको save करना हो अंडो रीडो जो भी चीजे कहीं भी आपका हो जिसमें आपको समय लेखता हो उसको आप क्या कर सकते हो qcss में लगा सकते हो status bar में जब जाओगे तो नीचे आपका page number word count यह सब दिखाता है तो यहीं आपका status bar में ही आपका word count होता है status bar में ही word count होता है चलिए status bar इसका correct answer होगा 20 जो इतने लोगों ने दिया एकदम सही जबाब है which of the following key is used to create a new paragraph in MS Word MS Word में नया paragraph create करने के लिए किस key का use करेंगे जल्दी से answer comment करेंगे आप लो जल्दी से answer करो अगले paragraph में अगर हमें create करना होगा तो हम enter दबाएंगे enter से हमारा नया paragraph जो है create होगा in which year information technology act was enacted information technology act जो है किस साल जो है आपका बनाया गया था जिसके तहट आपके इसी act के तहट जो cyber crime है यह सब चीजें हैं वो इसी से deal किया जाता है तो बताओ वो कब आपका गया गया था information technology act जो है 9 जून 9 जून 2000 को किया गया था और इसमें सबसे बड़ा बदलाओ कुछ जो है आपके changes जो है 2008 में किये गए है ठीक है तो यह 9 जून 2000 में किया गया है तो answer आपका बी होगा इस अधिनियम को जो बनाया गया था है in si program in statement a terminated भाई कोई भी c program का जो statement होता है वो कि से terminate होता है बताओं उति सी program में एक बार सभी लोग session को होग कर दो भाई जोरदार तरीकर से हाँ सी में कोई भी statement कि में अब का terminate होता है सेमी कॉलन जो भी आप लिखोगे जैसे माल लो लिखे इंटीजर एक्वल टू वान तो यहां सेमी कॉलन लगाओगे तभी यह टर्मिनेट होगा नहीं तो एरर देदेगा अगर सेमी कॉलन नहीं रहेगा तो विद्धा रिफ्रेंस ऑप कम्ट्यूटिंग अप्लेट कैंट एक अप्लेट जो है प्रोग्राम है एकडल्य र Kentucky इम्ट पर्क्रफ़र्च से विद दा हेल्प आफ स्टी एमेल जावा लेंग्वेज में लिखा जाते है एक जावा एप्लिकेशन है यह एक तरह से इंटरनेट प्रोग्राम है लाइक ए सर्च इंजन बोल सकते हो और यह क्या हो जाएगा एंसर आपका करेक्ट हो जाएगा चलिए पाइथन क्या है पाइथन इस आ पाइथन मनें बताया हाई लेवल लेंग्वेज है लो लेवल लेंग्वेज कौन से होते हैं मसीन लेंग्वेज और एसेमली लेंग्वेज ठीक है यह जो आपके होते हैं लो लेवल लेंग्वेज होते हैं which of the following does not support bi-directional data transmission मैंने आपको data transmission पढ़ाया है simplex, duplex, half duplex ठीक है तो उसमें बताओ bi-directional कौन सा data transmission होता है जो नहीं अच्छा not support bi-directional जो bi-directional नहीं support करता है बताओ तो simplex जो होता है simplex जो होता है आपका bi-directional नहीं होता है क्योंकि एक बार जैसे radio में है जो signal radio को मिला आप उधर से नहीं बेश सकते हो इधर से चीज़े जा सकती है आप उधर से नहीं message बेश सकते हो तो यह simplex हो गया half duplex में एक बार में एक time पर एक ही चीज़ होगी इधर से जाएगा दूसरे time पर उधर से आएगा walkie talkie हो गया इसका example full duplex mobile phone एक बार आप इधर से के तुरंत एक वन टाइम में दोनों तरफ से message send और receive दोनों हो सकता है तो यह आपका full duplex हो जाता है तो answer इसका होगा simplex वाला अब बोलना है इने computer terminology what is the full form of PDF यह भी question का exam में पूछा गया है chances बहुत बनते हैं आपके exam में आने के तो जल्दी से बताओ इसका सही जबाप क्या होगा PDF का full form क्या होगा PDF का full form क्या होगा भाई क्या होगा देखो यह system भी बंद हो गया printable document format printable document format print dispatch file नहीं होता है protocol नहीं होता है प्रिंटेबल होता है कि प्रोटेबल document होता है हाँ यह प्रिंटेबल ही प्रोटेबल होता है क्या होता है प्रोटेबल होता है प्रिंटेबल नहीं होता है प्रोटेबल होता है ठीक है जो डॉकुमेंट प्रोटेबल portable document format होता है printable महीं होता है गलत है printable D answer correct होगा which of the following is the first calculating device यह भी मैंने बता है पहला calculating device कौन सा है abacus है B answer correct होगा abacus होगा पहला calculating device flash memory is made up by जो flash memory है वो किसके द्वारा memory आपका बनाया जाता है क्या answer correct दोगे जल्दी से दो आपके comment मुझे दिखने ही रहें लेकिन चलो ठीक है यह क्या होता है non-volatile memory होता है यह non-volatile memory होता है ROM पर ही बनता है और EEP ROM होता है electrically erasable programmable read only memory क्या होता है electrically erasable ठीक है programmable ठीक है उसके बाद से ROM का फुल फॉर्म लिख दो read only memory तो यह होता है यह फ्लाइस होता है क्योंकि यह जो flash devices है उसमें आपका जो semiconductor से बना होता है और इसको क्या है कि जितनी बार चाहें उतनी बार हम क्या कर सकते हैं erase कर सकते हैं इसी लिए यह थोड़ा flash memory इसको बनाया था आप क्या कर सकते हो ना और उसमें डेटा रख सकते हो लेकिन जो मेरा पेंडाइब की बात नहीं हो की रेज हो रहा है आपका डेटा जो बेसिक उसका structure है जो semiconductor है उसमें जो भी data होता है flash memory जो आपके यह भी आप का ऑउर है rdRm के मै서 memory वाले में बताया है कि rdRm का full film क्या होता यह यह भी एक प्रकाल कर 123 members dynamic इसका और यह था कि सइन्ट ऐस्टिस्ट का memang usesses memory यह क्या होता है basically किसके वी बनाया जाता है जो आपके high level की graphics games होते हैं उनके लिए बनाया गया है तो ये particular चीज के लिए बनाया गया था तो ये RDRM है Mroll का क्या हो गया mass read only memory हो जाएगा SRAM मतलब static RAM हो जाता है ठीक है static RAM SRAM से ही कैसे memory बनती है समझ रहे हो जो कैसे memory है वो SRAM का ही बनता है इसी से कैसे बनता है आपका आजाओ WN is the most used abbreviation networking what is the full form of इसका full form क्या होगा तो wide area network होगा इसमें भी पूछना है क्या है wide area network होगा B answer सही होगा इसका next name the memory that act between main memory and the central processing unit मलब आपका जो main memory है वहाँ पे बोला name the memory that act between the main memory and the CPU CPU और main memory के बीच में जो act करता है वो कौन होता है तो वो आपका कौन होगा कैसे memory होती है वो कौन सी होती है कैसे memory होती है बहुत बढ़िया सभी लोग एक बार से air करो जोरदार तरीके से अभी आपके comment दिख रहे है 12 के A एकदम बहुत 12 का A होगा कैसे memory होगा which of the following is the correct full form of JPEG image का format होता है JPEG का format क्या है मतला full form क्या होगा बताओ JPEG का full form क्या होगा JPEG का full form क्या होगा Joint Photography Export Group ठीक है Joint Photographic Export Group Export Group मत कर देना पहला बाला Export Group होता है ठीक है C answer होता PNG का full form बताओ PNG का full form क्या होता है PNG का full form क्या होता है Portable Network Graphics ठीक है यह भी image का format होता है PNG The communication line between CPU memory and peripheral इस का मलब जो CPU का memory है ठीक है और जो peripheral devices है उनके बीच में जो communication line है जैसे बात करते है उनको क्या बहते है socket, slot, port या bus तो bus ही होता है जो communications कराता है internal और external bus होते है तो bus आपका होता है A answer correct होगा इसका average का इसका output क्या होगा average निका है 4, 5, 4, 9, 9, 10, 12, 12, 12, 20 20 का 2, 2, 4 है 4, 5, 20 मतलब average आएगा आपका 5 option A correct होगा इसका output क्या आएगा A आएगा एगा एगदम जबर्दस्थ 16 नंबर question आपके screen पाँ गया decorative text in MS Word जो decorative text होता है MS Word में उसको क्या काते है अलग-अलग size में अलग-अलग shape में दिखता है उसको ही word art कहा जाता है क्या कहा जाता है word art कहा जाता है Univec का full form बताओ जल्दी से बताओ Univec का full form बताओ एगदम Univec का full form बताओ Univec का full form क्या होगा Universal Automatic Universal Automatic Computer अब Universal Automatic Computer की जो design ने वो किसने ताइं किया था यह बताओ John Moseley ठीक है और कौन थे हैं एक जो साथ में थे N.E.A. को भी किया था जे प्रेस पर Escort ठीक है यह भूल गए कैसे John Moseley and J.Pres का Escort Universal Automatic Computer Univec 1 को किया था उन्होंने Programs Store in which of the following memory cannot be erased किसमें Program Store होता है जो erase नहीं होता है कैसे हो जाता है Virtual में भी हो जाता है Rome या RAM Rome में अगर आप लगा दो कोई भी कियोंकि यह क्या होता है Non-Volatile होता है यह Non-Volatile होता है जाने पर यह इसके जो है डेटा जो है Erased नहीं होता है समझ में आ गया तो B answer आपका correct हो जाएगा इसमें The oldest form of commercial computer language इसकार ठीक है Commercial language बताओ Oldest form of commercial language of computer इसमें से कौन सा होगा जल्दी से बताइए देखो 1956 में नहीं मसीन नहीं Commercial language थोरो था मसीन लेंग्वेज 1956 में क्या डवलप किया गया था फॉर्टें डवलप किया गया था ठीक है Formula Translation जिसको बोलते है जॉन बैसकस और IBM के द्वारा और IBM के द्वारा ये language जो है कुछ लोग 54-56 काते हैं Almost 56 से काम शुरू हुआ था 56 तक हो चुगा था ठीक है तो answer क्या होगा फॉर्ट्रान होगा या कॉबाल होगा जल्दी से बताओ Commercial वैसा नहीं Commercial का मतलब होता है कोई commercial language नहीं है जो commercial तरीके से यूज किया या कॉबाल बाद में आया फॉर्ट्रान का यूज commercial तरीके से मतलब scientific calculations formula translation होता है उसके भिहाद पर किया गया था इसका यूज कोबाल नहीं होगा कोबाल जो होगा कोबाल पर क्यों जा रहे हो आप लोग commercial का मतलब language पर जो है आपका कोबाल नहीं होगा कमेंट आपके गायब हो गए है commercial का मतलब आप लोग business से जोड रहे हो चीजों को वो कोबाल जो था यह common business oriented language था ठीक है यह जो था आपका common business oriented language था लेकिन high level language यह भी था commercial का मतलब जो आपके market में आ जाए उसका बतलब यहाँ पर लिया गया है कि एक बार कमेंट आप लोगों का दिखे तो इससे confuse मत होना फॉर्ट्रेन ही सबसे पहला language था जो market में चाहता इन्विश टॉपलोजी दस a single cable connect all the nodes एक केबल सभी नोड को connect करता हूँ ऐसे टॉपलोजी को क्या कहेंगे बस टॉपलोजी कहेंगे ऐसे टॉपलोजी को क्या कहेंगे बस कहेंगे cc का क्या होता है cc को मैंने आपको बताया था cc क्या होता है cc क्या होता है जल्दी से बताईए मिल और चीसी का मतलब क्या होता है एक होता ये सी सी और एक होता ने बताएन कारबन-कॉपी का मतलब कि आपको मेल बेज रहे हो और चार जितने भी रेसिपिंट हैं उसिसद्श में डौर सब तो सब दिखने लगता लेकिन बीसी में डालोगे तो किसी को नई पता चलेगा कि कौन किसको भेजा गया है इ epic power आपके अ क्लासमी आपको ADSL नास्ट क्लास में था DSL का ही एक advance ही उप है ए ADSL DSL का ही एक advance रूप है जल्दी से बताओ greater bandwidth होता है इसमें और high transmission होता है ADSL को क्या बोले जाता है asymmetric क्या बोले जाता है asymmetric बाकि आपका DSL का full form जानते हो digital subscriber line asymmetric digital subscriber line B answer correct हो जाएगा इसका अगला है which of the following pair is not match correctly इसमें से कौन सा मैच करेक्ट नहीं कर रहा है ALT E edit option in current program ALT shift plus D insert the current date सही बात है control के से बोला cut the selected text ऐसा होता है क्या control के से क्या होता है hyperlink होता है क्या होता है hyperlink होता है तो यही आपका गलत है select all हो जाएगा इससे इससे आपका select all हो जाएगा आपके comment दिख नहीं रहे हैं इसलिए मैं आपको किसी के नाम नहीं ले रहा हूँ चलो अभी कोसिस कर रहा हूँ Celeron Pentium Core a series है किसकी series है computer RAM की computer microchip processor की all of the world जल्दी से बताइए अब दिख रहा है अलो फिर से बंद हो गया चलिए लग रहा है आपके comment मुझे नहीं देखने को मिलेंगे तो यह आपके सभी क्या है computer process के series है पहले पेंटियम आता था उससे पहले इस Celeron आता था पेंटियम पेंटियम डूल कोर यह सब आता था कि नहीं अब क्या कोर के आते है आई 3 कोर आई 7 कोर तो यह आपके किसके है सिंकला किसकी है processor की है चलो which of the following keyboard shortcut represent the start menu in the window operating system कौन सा shortcut menu आपको जो है windows operating system के start menu को दरसाएगा जल्दी से बताओ कंट्रोल के साथ इसका दबाओगे तो वह आपका start menu को दरसाएगा ओ ठीक है for which of the following word the letter G has been used for 4G 4G में 2G में जो G use किया जाता है वो क्या है generation है क्या है generation को denote करता है अगला प्रस्ण what do you call the distance between written text and the edge of the paper उसको क्या कहा जाता है written text मालो text यहां से शुरू हो रहा है और edge है आपका paper का यह है तो यह बीच का क्या कहला आएगा इस 20 को क्या कहेंगे margin कहेंगे क्या कहेंगे बच्चो margin कहेंगे डी answer correct हो जाएगा मालो आपका यह paper है और paper में आपने यहां से start किया लिखना तो यह जो distance होगी क्या होगी margin होगी बोला which of the following is a scientific computer language अब इसमें से बताओ scientific computer language आपका कौन सा है फॉर्ट्रेंड भी ही है फॉर्ट्रेंड ही आपका scientific calculation language है फॉर्मूला ट्रांसलेशन जिसको बोला जाता है समझ में आ रहा है जिसको डिबलेप किया था बताई दिया IBM ने और यहां पर आपके जो basic language जो basic का full form क्या होगा जो basic है यह basic इसका full form क्या होगा एक बार कमेंट आपके दिख जाएं तो तो मुझा पता भी चले बिगनर्स लिख दाओ बिगनर्स और पर पर ठीक है और पर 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 सिंबोलिक इंस्ट्रक्शन code ठीक है यह आपके बिगनर्स का full form होता है और इसको develop करने वाले जे करनिनी और एक लोग और थे हैं ठीक है इक कुट्ज यह दोनों ने इसको develop किया था सिंबेलिक बेसिक को ठीक है उसके बाद से कोबाल को मैंने बता दिया कोमन बिजनस ओरिएंटेल लांग्वेज यह कोबाल हो गया फॉर्ट्रेन का हो गया ठीक है पास्कल भी हाई लेंग्वेज है आपका 1917 में नेकलस विर्थनिल किया था इसको इन्होंने इसको develop किया था 1970 में 1970 में अगला प्रस्न वर्म मतलब क्या होता है वर्म का संचित रुप क्या होगा राइट वान्स रीड मेनी वर्ड वन रे मेमोरी वर्ड अप्तिकल रिकोगनीशन मालवेज और वार्लेस ऑपरेटिंग रीड मॉड्यूल नहीं एक बार राइट करो रीड करो मेनी टाइम्स राइट वान्स रीड मेनी राइट वान्स हाँ रीड मेनी होगा एक आशर गेट होगा विच वेब ब्राउजर वास डेबलप बाई गूगल गूगल के द्वारा कौन सा गूगल की आई आप सभी जामते हो वेब ब्राउजर गूगल का कौन सा है ये तो हो नहीं ये माइक्रोसाफ्ट का इंटरनेट एक्स्प्लोरर है फायर फॉक्स मोजि किसमें यूज होता है सफारी वाला कि एपल का है सफारी ठीक है एपल में होता है यूज क्रॉम किसका है भाई लिखा आता है गूगल क्रॉम ठीक है जल्दी से बताओ एक्टी विंडो को मिनिमाईज करने के लिए जो आपके विंडो में अप्टी विंडो हो उनको मिनिमाईज करने के लिए क्या करोगे बटन जो होती है उसके साथ डाउन एरो की दबा दो उसके साथ डाउन एरो की भी दबा दो गे तो आपका क्या हो जाएगा मिनिमाईज हो जाएगा डाउन एरो की अब इसमें क्या बोला है, shortcut and error function, match कराना है आपको, control w से क्या होगा, बताओ, switch tab and app, reverse switch tab and app, close program, open start menu, program जो भी होगा, वो आपका क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा, प्रोग्राम जो होगा, वो क्या हो जाएगा, आपका बंद हो जाएगा, तो A का तो तीसरा होगा, यह पका है, एक तीसरा देखो, यह option गलत है, यह बचाए, उसके बाद से आपका क्या होगा, alt tab से क्या करते हो, R tab से switch tab होता ना जो भी tab open की हो switch होगा तो एक B का पहला होगा और B का चौता इसमें दिया है तो यह गलत हो गया Alt shift tab दबाओगे तो यह क्या हो जाएगा reverse switch tab होगा उधर से आया होगे पहले इधर से जाओगे फिर इधर से आओगे control is cap से क्या होगा आपको अभी मैंने बता है open start menu होगा तो यह option c answer correct हो जाएगा the operating system of a mobile developed by google is कौन सा operating system google के द्वारा किया गया है तो android किया गया है android जो है google के द्वारा operating system design किया गया है यह जहां रखियेगा minimum how many system are required to make network network के लिए बनाने के लिए कितने minimum कम से कम system की जरूवत है दो system minimum चाहिए ही क्योंकि communication करना है तो single अपने आप में तो करेगा नहीं कोई भी दो चीजे चाहिए तो दो ही चीजे में network बन सकता है तो आपका minimum का दो device चाहिए दो device कुछ भी हो कंट्रोल डबलू का क्या काम होगा क्लोज का document क्या करेगा document को क्लोज कर देगा 38 नमर दो वैलिड फार्मेट अप MS Word MS Word का वैलिड फार्मेट क्या है .doc format है ठीक है what is the size of IPv6 internet protocol version 6 का जो है आपका address size क्या है IPv6 जो है वो कितने बिटका होता है जल्दी से बताओ IPv6 जो होता है वो कितने का होता है IPv6 32 बिट होता है 64 बिट होता है या 128 बिट होता है देखो IPv6 जो होता है 128 बिट होता है और IPv4 जो होता है इंटरनेट प्रोटोकाल वर्जन फोर्ज होता है यह आपका 32 बिट होता है समझ में आ गया हाँ आजब आजब आ मॉनिटर दे नंबर आफ टैंस पर सिकेंड दे इलक्ट्रॉंस गन इसकेंड एवरी पिक्सल ऑन दे स्क्रीन क्या कहा जाता है विव एरिया रिफ्रेंस रेट रिजलिम्स इस स्पीड इसको क्या था夏 गलत हो गया इसकेंड जालेकर बलान वि Fashion प्र։र्ट्रॉंस रेट कहा जाता है जाता है वो सी को Refresh जड़ का जाता है था variety the हाट रेंज वार्लस कनेक्टिविटी सौर्ट रेंज वार्लस कनेक्टिविटी को कौन प्रोवाइड कराता है तो पॉइंट से लेकर 2.48 गीगाहर्ट्स तक होता है इसकी फ्रिक्वेंसी ते और इसको short short बोला भाई modern नहीं bluetooth होगा modern का तो range आदे हो short range wireless connectivity तो इसकी range क्या होती है short range होती है चलो आजाओ 10 meter से भी कम होता है which unit in a computer is responsible for managing the part of the computer logic unit arithmetic control कौन साइस में से एक तरह से computer के सभी चीजों को manage करता है तो जैसा नाम हो ऐसा काम जैसा नाम हो ऐसा काम जैसे control unit है तो managing का बात आजाएगा तो यही करेगा CPU के अंदर होता है C answer हो जाएगा 43 number बोला which among the following is not a type of read only memory कौन सा रोम का type नहीं है इसके बारे में पढ़ा है यह क्या है अपका erisable programmable read only memory है यह electrically erisable है यह programmable read only memory है D ROM नहीं होता है M ROM होता है D ROM नहीं होता है यह आपका ROM का part नहीं है answer D होगा 44 number HTTPS में later S का मतलब क्या है Yes का मतलब क्या है हाँ एकदम सही यह सका मतलब इसमार्ट है कौन का रहा है भाई secure है भाई secure HTTPS जिसमें लगता हो secure website होती है उसी पर देखना ऐसे ताला लगा रहता है ऐसे last question collection of related web pages card web page का collection क्या का रहता है बच्चों मैंने बताया था आपको web page के collection को क्या काते है website काते है क्या काते है website काते है तो यह आपके 45 प्रसना आपके रहें बाकी जो भी होंगे वो कल और कर लिया जाएगा और अभी 100 PDF जो है तयार होगे यह लेकिन लग नहीं पाया है कल दो पाहर तक वो लग जाएगा और इसका और कल जो करा दूँगा उसका आपको परसो लगवा दूँगा ठीक है नहीं होगा तो इसको भी हम उसी में लगवा देंगे कल फिर upload करा देंगे तो यह रहा आप लोग के 45 प्रशन जो जल्दी जल्दी जितना भी हमें मिल ला है जो भी previous year मिला है सब एक बार तुम लोगों के आखों के थूँग में ले जा रहा हूँ कि at least exam में यहां से आ जाएगा तो गलत नहीं होना चाहिए ठीक है तो इस बात को ध्यान रखना इसका main motor है जादे से जादे प्रशनों को आपको दरसन देना कि आप एक बार उसको और फिर PDF से उसको एक बार आप खुद देख लोगे तो वो आप चीजों के अंदर contest हो जाएगा तो किसी भी exam में इससे जादे प्रशन नहीं आने चाहिए और ready मैंने और MCQ लगा रखा था और इधर साड़े 300 से उपर MCQ हो चुके है तो आप लोग अच्छे से उसको पढ़ लेना जो भी दिक्कत समस्या हो तो जरूर बताना पहला question आपके screen पर आ चुका है इस प्रकार से भी प्रशन आपसे पूछा जाएगा कि Bing is a wave search engine Bing जो है आपका wave search engine है तो ये search engine किसका है Bing आप सब जानते हो कि ये internet explorer में जब जाते हो और internet explorer किसका wave browser है Microsoft का है तो जाहिर सी बात है Bing भी किसका होगा Microsoft का होगा ठीक है ये इसको किसने निकाला ये किसका search engine है ये ये किसका search engine है Microsoft का search engine है और ये 2009 में कब 2009 में से जो है डिबलप किया गया मतलब निकाला गया था मार्केट में आया था याहू की बात करें तो याहू भी आपका सर्च इंजन है याहू भी आपका क्या है सर्च इंजन है यह भी एक कंपनी है याहू के नाम से इसके जो फाउंडर है कौन है इसका बताओ इसका जो जल्दी से बताओ इसके फाउंडर जैरी यंग एन डेवीड फीलो ठीक है यह आपके फाउंडर है और इस कम्पनी को फार्म किया गया था 1994 में बाकि अल्फा बेट इन यह कम्पनी किसकी बेस कम्पनी है यह कम्पनी बेस आपकी किसकी है गूगल की है किसकी है गूगल की है बाकी माइक्रोसोफ तो जानते ही हो ठीक है माइक्रोसोफ तो जानते हो इसमें आपका गूगल में आ जाओ तो यह कौन हो जाएंगे फाउंडर लेरी पेच और आपके दूसरे कौन है सरगे ब्रीन इन दोनों ने पहले कंपनी का नाम था अल्फाबेट उसके बास से आपका क्या हो गया गूगल हो गया अब उसके बास एमेजन की बता दो यह तो सब को पता है इसके फाउंडर कौन है यह फाउंडर पूछ सकता है आपसे एमेजन के फाउंडर कौन है बताओ एमेजन के फाउंडर हाँ जैफ सभी का सही है ठीक है इसका तो बता दिये बेजोफ चलो जेफ वेजोस एकदम सही जबाब है यह तो सब लोग जान रहे होगे ठीक है तो यह आप से फाउंडर पूछ सकता है इसको ध्यान रखिया अच्छा माइक्रोसप्ट का सीओ कौन है सत्या नडेला कैड चलो कैड़ इंडिकेट ऑफ सेफ लिखा करिए अब इससे जादे आपको क्या दिखेगा इतना सही तो लिखा है आपका जैरी येंग डेविड फिलो लेरी पेज सेर्जे ब्रीन इससे सुंदर क्या लिखा सकता है अगर ये भी आपको नहीं समझ में आ रहा है कि ये क्या लिखा हुआ है भया तो अब इससे सुंदर कैसे लिखें आप भारती जी कैड क्या है क्या लौँल है कैड का फूल फर्म आपसे पूछा है तो क्या बोलोगे कंप्यूटर एड़ेड डिजाइन ये एक सॉफ्ट्वेर होता है जिसमें हम बड़े-बड़े ग्राफिक्स डिजाइन करते हैं एpp टेक्श डिजाइन करते हैं ठीक है तो computer added design होगा इसका यह एड़़ यह वाला नहीं होगा sorry sorry added वह वाला नहीं होगा D answer होगा इसका ठीक है एड़़ यह वाला इड़़ नहीं है computer added design यह यह वाला नहीं है यह added है वो added जोडने वाला नहीं है which of the following term is used to illegal copy and distribution of software illegal copy जो है किसी भी software का करना और उसको distribute करना ठीक है उसे क्या कहा जाता है software copy कहा जाता है software fishing कहा जाता है digital piracy कहा जाता है या software piracy कहा जाता है बोला जाता है आपने window pirated लिया है और window जो आपको दे रहा है वो एक software है तो उसकी क्या कर रहा है piracy कर रहा है तो इसको क्या कहा जाएगा जल्दी से बताओ आजाओ software piracy मतलब कोई भी software जैसे MS office ही हो गया ठीक है जो आप office suit लेते हो भी piracy होता है आपका crack version होता है तो जो भी आपके software जिनका आपका कर रहा है illegal copy और बना रहा है और distribute कर रहा है जैसे windows 10 है सभी लोग windows 10 सबके system में पढ़ा होता है तो वो piracy है software की अब आते हैं software phishing क्या होता है phishing एक प्रकार का social engineering attack है का का सकते हो इसको social engineering attack अब यह होता क्या है इसमें कि आपके जो personal detail है जो personal detail है चाहे वो card के हो चाहे आपके हो वो इस software के थुरू निकाल लिये जाते हैं phishing ठीक है जो भी आपके परसनल detail हो गया user detail हो गया card detail हो गया उन सभी को इसी के थुरू जब आपका चुरा लिया जाता है तो उसको software किसी software के थुरू तो उसको क्या बोला जाता है कि card detail या personal detail जो भी आप कर रहे हो तो वो software में safe होता है back end मे digital piracy क्या है कि किसी भी digital document का सपोस करो YouTube की कोई वीडियो है digital document का कोई भी digital document चाहे किसी का content है आप उसको क्या कर रहे हो उसके copyright जो है law है उसके उलंगन करके आप उसका content लेकर बेच रहे हो ठीक है तो वो चीजे क्या हो जाएगा digital document को वो digital piracy हो जाएगा ठीक है कोई भी आपका digitally content जिसको आप क्या कर रहे जिसके copyright ला को आप तोड़ रहे हो वो चीज़े किस में आ जाएंगे digital piracy में आ जाएंगे अगला RAM is used as a short memory in a computer because it is a very expensive has less capacity is programmable या is volatile इसका सही जबाब क्या होगा उचित आपको चुनना है कि RAM को क्या बोला गया है यहां पर कि short memory ने computer use किया जाता है क्योंकि क्या होता है यह volatile होता है इज़ा volatile कि जैसे ही light चला जाएगा वैसे इस में से data चला जाएगा क्यों मन नहीं लग रहा है भाई आज क्यों नहीं मन लग रहा है ऐसा क्या हो गया है which of the following is an example of single tasking operating system single tasking operating system कौन है ms window है linux है unix है या ms-dos है बताओ इसमें से सही answer बताओ इसका सही answer बताओ यह क्या होगा देखो single user क्या बोला आप से कि single tasking operating system तो single user single tasking operating system यह है ms-dos है ठीक है single user multi tasking अगर बोला जाए वो कौन है आपका ms window है वो आपका कौन होगा ms window होगा linux unix क्या है आपके open operating system है google द्वारा विक्सित browser का नाम क्या है google द्वारा विक्सित browser कौन है google chrome है ठीक है कौन सा है google chrome यह कल भी हमने कराया था go to end of the document प्रेस अगर किसी document में आप सीधे end पर जाना चाहते हो तो कौन सा button प्रेस करोगे तो control के साथ अगर end दबा देंगे तो हम किसी भी document में end पर पहुंच जाएंगे क्यों तो d answer इसका सही जबाब हो जाएगा आठ नमबर इर नेट का मतलब क्या होता है इसका जल्दी से बताओ इर नेट का मतलब क्या हो जाएगा इसका कि यह सेंटर दूर है education research network होता है ठीक है 10 km नहीं देता भाई sending an email wireless connection between the various device equipment over a short distance downloading the movie from the internet नहीं ये भी नहीं देता है ये C answer होगा almost 30 feet या 10 meter की दूरी हम बोल सकते हैं ये देता है 30 feet के distance तक आप क्या कर सकतो किसी भी device को connect कर सकतो Bluetooth के माद्य हम से चल the processing of putting data in a storage location is called क्या कहलाएगा the processing of putting data in a storage location is called reading controlling handshaking या writing बहुत बढ़िया इसमें writing होगा अगर आप कोई भी put कर रहे हो data किसी storage device में इस मदब डाल रहे हो तो उसको क्या कहा जाता है उसको writing कहा जाता है अभी देखो इसको आपको क्या करना है मैच करना है लास्ट क्लास में मैंने पढ़ाया था domain किसके लिए होता है dot gov gov किसके लिए हो जाएगा government agency के लिए एकदम सही है dot org किसके लिए हो जाएगा non profit organization के लिए हो जाएगा dot net किसके लिए हो जाएगा network के लिए हो जाएगा dot education किसके लिए हो जाएगा education के लिए हो जाएगा पहले का आपका पहला होगा दूसरे का आपका C होगा तो दूसरे का C कहां मिल ला है दूसरे का C इसमें है इसमें नहीं है इसमें है तो पहले का D इसमें है पहले का A होगा answer D हो जाएगा अगला प्रस नहीं है रहा The activity of creating sector and track on a hard disk is called वो activity क्या कहलाती है जब हम sector और track को create करते हैं hard disk में तो उसको क्या कहा जाता है TREK और sector जब बनाते हैं तो उसको क्या कहा जाता है formatting कहा जाता है क्या कहा जाता है format बनाते हैं plettering तो वो होता है टREK वाला लेकिन जब हम उस चीज को जो बना रहे हैं कि अलग-अलग track हो अलग-अलग sector हो तो उसी को formatting कहते हैं एक टीवी में एक टीवी के मेमोरी में एक सेक्टर बराबर मेमोरी पर डिपेन करता है एक सेक्टर बराबर पांसो बारा बाइट होता है ठीक है एक सेक्टर को पांसो बारा बाइट में बनाए जाता है जब एक टीवी की हार्ट डिस्क होती है अब आओ जो consider the column 1 and column 2 इसमें आपको क्या करना है match करना है बिंग क्या है अभी आपने देखा बिंग एक search engine है क्या है search engine है flip card क्या है भाई flip card क्या है आपके इज़ा flip card online shopping का है facebook क्या है social networking है google chrome क्या है web browser है और email क्या है आपका email है ठीक है यह आपका हो गया तो answer क्या हो जागा पहले का D होना चाहिए पहले का D होना चाहिए क्या पहले का C होना चाहिए अच्छा पहले का C होना चाहिए यह cancel हो गया ठीक है पहले का C दूसरे का D दूसरे का इसमें है दूसरे का सी इसमें बी आंसर का एक हो जाएगा बी हो जाएगा ना इसका आंसर एक छोटा सा वारलेस हैंड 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 कम्प्यूटर सिस्टम देट स्कैन आइटम टैग और पुल अप दा करेंट प्राइज अजू सॉप इसकाल एक छोटा सा वारलेस हैंड हैंड कम्प्यूटर सिस्टम जो किसी आइटम टैग को स्कैन करता है और आपके द्वारा खरीदारी करते समय वरतमान मुले के उपर खीशता कालाता है POS, PSS, Data Mining या Card Reader बहुत बढ़ियां POS आंसर आ रहा है तो यह क्या होता है आपका POS Point of Sale इसी के थू होता है आपका कि बोला एक छोटा सा वारलेस हैंड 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 कम्प्यूटर सिस्टम होता है जो scan and item tag, item tag को scan करता pull up the current price and use of this card उसके बाद से आपका पैसा भी कटता है हम, आजाओ who invented the worldwide wave ये भी मैंने कराया question 1989 में कौन invent किया था worldwide wave को www को तो क्या हो जाएगा इसका team burner ली ने किया था किसने किया था team burner ली ने किया था अगला dash was the first web browser to implement the omnibox omnibox में पहला आपका web browser कौन सा install किया गया था जल्दी से बताओ लाइन एक्स ए देखो omnibox में जो omnibox एक API है ठीक है application program interface वो किसके लिए गया था वो उसमें कौन सा किया गया था Google Chrome किया गया था कौन किया गया था Google Chrome किया गया था ठीक याद रखना Google Chrome को omnibox के API में सबसे पहले implement किया गया था यहां पर सब तरह is used to carry digital data on analog line इसमें बताओ कौन यूज किया जाता है carry a digital data on analog line analog line पर digital data को ले जाने का काम कौन करता है multiplexer करता है modulator करता है modem करता है या demodulator करता है बोला है is used to carry digital data on analog line modulator और do modulator होता है इसमें दोनों होता है तो यह क्या करता है जो आपका is used to carry a digital data on analog line और फिर उसी data को analog to digital digital to analog करता है modulator and demodulator दोनों होता है तो यही है आपका c answer इसका correct होगा इसमें modulator और demodulator दोनों होता है Microsoft Excel is used for यह तो सब जनों गए spreadsheet presentation के लिए lighting letter के लिए नहीं होता है ठीक है spreadsheet होता है इसमें अगला है which of the following memory device is very much similar mainly in terms of speed to the cache memory बताओ कौन सा होगा इसमें flash memory DRAM SRAM या EEP ROM बोला कौन सी memory device जो similar and mainly in terms of speed to the cache memory बताओ जानते ही हो कि SRAM का using कैसे के लिए किया जाता है तो यह जाहिड सी बात है कैसे वाली properties के अंदर होगी तो SRAM होगा क्या होगा SRAM कैसे के लिए बोलाना mainly in terms of speed to the cache memory तो वो क्या होगा C answer होगा कैसे memory वाला which of the following is a note-taking program in MS office suit MS office suit में note-taking जो है प्रोग्राम हो कौन सा होता है जिसमें आप लिख के पढ़ा सको यह सब चीज़ वाला तो SS तो database होता है Outlook mail होता है OneNote जो होता है उसमें आप PDF or PDF in-end करके उसमें आप पढ़ा भी सकते अपना लिख भी सकते हो तो OneNote एक प्रोग्राम होता है ठीक है D answer आपका सही होगा What is the recycle bin? Recycle bin क्या होता है जल्दी से बताओ Recycle bin जो होता है Software of deleting file A default folder on temp file Default folder for downloads Temporary storage for deleted file क्या होगा इसका recycle bin बताओ Temporary storage for deleted file जो recycle bin बाल्टी की तरह बना होता है आपको देखे होगा ऐसे Dust bin की तरह ठीक है जो भी file आप delete करते हो जैसे आपने क्या किया है आपने delete बटन से दबाया है कोई भी चीज़े delete किया है तो वो आपका recycle bin में आ जाएगा लेकिन आप जब shift plus delete दबाद होगे तो वो आपका permanent delete हो जाता है shift plus delete से वो recycle bin में नहीं जाएगा Google uses algorithm to rank their search engine result क्या यूज करता है आपने जो कौन सा algorithm यूज करता है to rank their search engine result कि जो भी आप सर्च करते वो पहले आ जाता है वो क्या कौन सा algorithm यूज करता है तो वो page rank algorithm यूज करता है ठीक है कि page की ranking के according जो है इसका searching होता है तो page rank होगा इसका answer इसका answer बताओ next you can set a page border in excel form क्या होगा from border tab in format cell dialogue box from border tool in formatting toolbar from line style tool in drawing toolbar you cannot set a page border in excel ये पढ़ाया है मैंने आपको कि excel में हम page के border को set नहीं कर सकते हैं ठीक है तो क्या होगा you cannot set a page border in excel d answer आपका क्या हो जाएगा इसमें correct हो जाएगा सब a के तरफ जा रहे है एकदम भेड़ वाली चाल चल रहे है excel में कहां से तुम page border set कर लोगे भाई उसमें row और column होता है उसमें border कहां set कर पाओगे which of the following format you can decide to apply or not in auto format dialogue box बताओ इसमें कौन सा नहीं होगा number format, border format, font format या all of the above यहां क्या होजए बाडर ने all of the above सब ही number format, border format, font format यह सब ही आप कुछ अलग से नहीं कर सकते हो auto format का मतलब जो भी आप जैसे select करोगे अपने आप उसकी formatting हो जाती है उसकी formatting आल्रेडी बनी राती है कि आप कौन सा format चूज करना चाहते हो तो वो auto format है जब manually आप सब चीजों का format कर लोगे तो वो auto format का मतलब क्या हुआ ठीक है तो यह पूरे के पूरे उसमें लागू नहीं होगे what does count A जो count if हम function लगाते है Excel में वो क्या काम करेगा count cell having alphabets, counts empty cell count cell having numbers counts non empty cell बताओ count नहीं है count A लिखा हुआ है count A जो होता है चाहे आपका कुछ भी हो उसमें error हो, कुछ भी value हो वो सब ही count कर देगा मतलब non empty cell भी कर लेगा उसका मतलब है उसको पूरा cell count करना है चाहे वो भरा हो चाहे ना भरा हो मतलब non empty मतलब हो गया कि empty जो cell ना हो अगर empty है तब नहीं count करेगा कुछ भी हो उसमें हो चाहे error value ही क्यों ना हो चाहे कोई alphabet के अलावा कोई value क्यों ने हो number क्यों ना हो उसको गिन लेगा बस लेकिन खाली नहीं होना चाहिए पूरे पूरे कॉलम को हाइलाइट करने के लिए कौन सा सॉटकट की यूज़ करेंगे क्या करोगे कॉलम सेलेक्ट करना है तो एक मैंने आपको बताया ही क्या होगा कंट्रोल कंट्रोल स्पेस बार ठीक है अगला विच लेइवेज इस यूज़ टो क्रेट मैक्रोज इन एक्सल चाहे एक्सल में हो चाहे वर्ड में हो चाहे पावर पॉइंट में हो मैक्रोज जो है वो किसका बना है वो visual basic program पर बनाया गया है which of the following is not one of the three mail merge helper step बताओ merge the two files, create the main document set the mailing list parameter, create the data source इसमें बोला which of the following is not one of the three mail merger helper step यह भी question हो चुका आप लोगों से इसका सही answer क्या होगा देखो create data source तो हम करेंगे set the mailing list parameter यह question हो चुका है आप लोगों से D answer दे रहे हैं सभी लोग हम अब यहां पर देखो क्या आप से पूछा कौन सा नहीं लेना है मैं not one तो यह सब तो parameter तो हम mailing list का करेंगे जो भी address है phone number है नाम है यह सब करेंगे main document भी करेंगे लेकिन यह चीज नहीं करेंगे data source हम create नहीं करते हैं इसमें ठीक है data source create नहीं करते हैं answer D आपका सही हो जाएगा अगला यह क्या है what is the shortcut key for manual line break आपको लाइन ब्रेक करना है तो कौन सा shortcut key यूज़ करोगे control एंटर से नहीं manual line break बोला है आपसे manually आपको अगर line break करना हो कि कहां से करना है तब आपको manual मतलब आपको कहां से करना है कुछ लोग control दे रहे हैं कुछ लोग shift के साथ दे रहे हैं क्आब और है हैं कुछ कि सिफ्ट इंटर होगा सिफ्ट इंटर के साथ आपका क्या हो रहा है लाइन ब्रेक होगी सिफ्ट इंटर के साथ shift enter के साथ बोला है manual line break के लिए shortcut की क्या है अगर यह control enter line break तो आपका क्या होता है page break होता है line break नहीं page break होता है page break ना की line break होता है control enter वाले यह ध्यान दख़ो page break होता है दूसरा page आजाता है जहां से आप करते हो ठीक है alt enter जब दबाओगे तो alt enter के साथ क्या होगा alt के साथ अगर आप enter दबाते हो तो आपका क्या होगा कई कई line के बाद आपका break होगा line break मतलब alt enter के साथ break होती है तो यह alt enter हो जाएगा इसमें shift enter दबाओगे तो एक के बाद दूसरे line पे यहां पे चले आते है पूरी break हो जाए line मतलब यह पूरा बदल जाता है फिर alt enter में तो यह होता है B, manual line break जो होता है उसकी shortcut की alt enter होगा अब देखो दो चीजे हो सकती हैं कि अगर आपका shift बाला है जब shift के साथ enter दबाओगे तो एक एक line बन लई है और इसके साथ बनाओगे तो इसके साथ जादे जादे line है अब किसको ले रहा है ऐसा नहीं, line break तो यहाँ भी हो रहा है shift enter के साथ भी आपका एक line break होता है लेकिन एक line गई तो दूसरे line पे आ जाता है अब यहाँ पर क्या होना चाहिए और alt enter के साथ भी ऐसा हो रहा है यह भी मज़ब get जादे हो रहा है अब depend करता है कि इन दोनों में से क्या होगा ठीक है, दोनों में line break का concept तो आई है अरे यह line छूट गया और दूसरे line पे आ है तो यह भी line break कहलाएगा और यहाँ पे है और यहाँ पे चले है तभी line break कहलाएगा तो वो depend करता है आपका कि यह question थोआ मुझे ऐसा लग रहा है ठीक है दोनों है मेरे recording shift enter और alt enter इससे depth जादे हो रहा इससे line के gap में single line की gaping आ रहा है ठीक है चलो बिवादित हो सकता है यह आ जाओ इसलिए इस बिवादित हो सकता है इसके दोनों क्योंकि line break दोनों को कहा जाएगा अब यह तो single line बोलता है यह more than one line बोलता देखो इस वाले में question में मैं का बता हूँ अगर आपका बोलता more than one line तब आपका alt enter हो जाता और single line बोलता तो आपका safe enter हो जाता तो हो सकता है यह तो question type करने वाला कुछ छोड़ दिया हो तो इसलिए इसको अभी रोग देते हैं क्योंकि जब तक question नहीं होगा कुछ उड़ गया वाई typing में आजाओ essential business letter element include the जो आपके business letter element होता उसमें क्या included था data line and inside address, message, signature block, all of the above सब कुछ होता है ठीक है इसमें क्या था all of the above signature वाला भी होता है, message भी होता है, address भी होता है आपका insert date, format page number and insert auto text और button on the किस toolbar में होता था पहले के toolbar formatting में होता था क्यों कि insert date और formatting नहीं किस में होगा अगर date और आजाए तो यह किस में होता है date और page number क्योंकि यहां से मुझे अंदाजा लगा कि page number आपका है, date है, insert है तो अगर पहले नहीं था तो यह header footer पहले भी होता था तो page number आपका formatting में नहीं होता है, formatting में maximum text की formatting होगी ठीक है, text की formatting का मतलब होता है, text को bold, italic, ठीक है, underline यह सब जो होती formatting में होता है, लेकिन header और footer के अंदर क्या आता है, date डालना, ठीक है format page number यह पूरा एक साथ है format और page number, and insert auto text और buttons अंदा, header and footer d नहीं होगा, edit में नहीं होगा header and footer होगा, इसको ध्यान रखो what is gutter margin, यह question कई बार पूछा है और आप लोगों से भी मैंने पूछ दिया है देखो, gutter margin, margin that added to the left margin when printing, margin that is added to the right margin when printing, नहीं, right में नहीं होता है किस में होता है margin that is added to the binding side of page simple सी बात, left right नहीं जाएंगे जिदर से हम bind करेंगो page को यह आपका answer सही होना चाहिए जिदर से binding होती है na page की उधर की जो margin छूटती है binding के लिए उसी को बोला जाता है gutter margin which of the following statement is not true you can type text directly into powerpoint slide but typing in the text box is more convenient more insert menu choose picture and the file to insert your image into the slide you can view your powerpoint presentation in normal slide sorter and slide show view you can show or hide task pen from view toolbar जल्दी से बताओ इसमें से कौन सा सही है आपका नहीं सही है इसमें से कौन सा सही नहीं है you can type text directly into powerpoint slide but typing in text box is more convenient देखो आप direct जो है आप नहीं कर सकते हो powerpoint में आपको क्या करना पड़ेगा जो space दिया रहता उसी में कर सकते हो तो पहला ही आपका true नहीं है बाकी सब true है हमेशा text box type का जो बना रहाता ना ऐसे नहीं देखे होगा आपको बिना इसके कैसे आप कर सकते होगे text box ही होता है अगर वो delete मार दो तो आप type नहीं कर पाऊगे to add a header or footer to your handout you can use the little master the slide master the handout master तो क्या करोगे the handout master करो the handout master ये भी आजाओ when you create a first presentation file in ms powerpoint what will the default file name default file name जरूर याद रखना word का default file name document one होता है excel का default file name book one होता है और presentation का default file name presentation one होता है ठीक है ये भी question हो चुका है in powerpoint themes could be form under the themes किसके अंतरगत आता है design type के अंतरगत आता है ये भी question करा चुके है what are firewall ये भी हो चुका है आप लोगों से में लग रहा है use the address translation into the network layer use store the network interface card congestion control hardware and software dead side between the user computer and external computer क्या इसका सही answer होगा firewall का firewall क्या होगा hardware और software dead sits between a user computer and an external computer देखो firewall मैंने पढ़ाते समय बताया है कि firewall जो है वो hardware और software दोनों form में होता है सूपर कंप्यूटर की तरफ जाओगे तो यह hardware में भी बनने लगता है अभी हमारे system में एक तरह से hardware और software के बीच में जो एक तरह से आता है वो आपको connect करने के लिए वो आपका क्या है firewall ही होता है hardware और software के फॉर्म के है इसमें भी आपको correct बताना है कौन सा है जैसे WLAN is a wide area network a hub send incoming data package to the correct device on a network an IP address is assigned to device at a manufacturing stage a network interface card is needed to allow a device to connect a network router inspect a data packet and receive over the internet इसमें से आप से पूछ रहा है क्या option सही है देखो कौन सा option सही है बोला है सही है कि नहीं सही है option जो दिया है इसमें से कौन सा आपका सही है आजो डबलू लेन बोला है यह आपका वाइड एरिया नेटवर्क वेन नहीं बोला है डबलू लेन बोला है डबलू लेन का मतला होता है wireless local area network ठीक है तो यह आपका क्या हो जाएगा गयलत इसका फॉल फॉर्म दिया है हब सेंड निंकमिंग डाटा पैकेट टू दा करेक्ट डिवाइस ओने नेटवर्क ठीक है हब थोरी किसी डेटा पैकेट को भेजता है भाई डेटा पैकेश तो सिस्टम तो सिस्टम जाता है हब तो कनेक्शन का काम करता है यह भी गलत और आई-पी ठीक है आई-पी एड्रेस इस एसाइं टुए डिवाइस एड़ दा मैनुफेक्टरिंग स्टेज नहीं यह आपका जो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड है वो आई-पी एड्रेस जो हैं वो प्रोवाइड कर आते हैं उसके बास से आपका आजाओ एन नेटवर्क यह आपके कंप्यूटर में जो लेप्टॉप होता है उसमें लगा होता है इस निदेट टुए डिवाइस टू कनेक्ट टू द नेटवर्क जो भी आपका नेटवर्क उससे वार्लेसली कनेक्ट होने के लिए नाइसी होता है यह एकदम सही बात है राउटर इंस्पेक्ट नहीं है हब इंकमिंग डेटा पेकेट नहीं हब ने हब का सिर्फ काम होता है कनेक्शन बनाना है हां मैक एड्रेस होता है विच अथब जाएंग करने के लिए बता तूसमें सेंड कелिए एसम थीप के लिए पो पीर इन वीच इयर ऑफ़मेशन टेक्ड सेट वाज एकट वाес Strategy और羅 इन इंडिया 2F और जिन हो जाएगा information जो एक्ट आया था वो यही था incognito mode in browser जो incognito mode होता है browser में आपका is used for save cookies, private browsing, hide for internet service provider and public browsing किसले use होता है देखो incognito mode में जो भी आप search करोगे उसका कोई history नहीं रहता उसकी cookies नहीं बनती है तो यह एक तरह से private browsing होता है कोई भी आप चीजे आप इतना email में login करोगे तो उसमें save नहीं होता है ठीक है पूरा का पूरा clear रहता है तो private browsing इसका answer correct हो जाएगा आजाओ दो बार एक question पूछ लिया गया टीम बर्नर ली कौन सी which of the following types of read-only memory can be erased by exposing it to an electric charge and can be reprogram किस वाले memory को हम लोग electrically erase कर सकते हैं और फिर उसको reprogram कर सकते हैं RAM तो होता नहीं है P-ROM जो एक बड़ प्रोग्राम कर दिया गया तो यह भी नहीं होगा E-P-ROM यह क्या है E-P-ROM का मतलब हो गया यहां पर E का मतलब क्या है E-E-P-ROM होगा या E-P-ROM होगा हाँ यहां जो एरेज है E-Risable programmable read only memory है और यहां पर electrically erisable फिर प्रोग्राम कर सकते हैं तो दियो होगा electrically जो E-Raised होगा वो लिए होगा वन किलो बाइट इस इक्वल टू एक के बी जो होता है वो किसके बराबर होता 1024 बाइट के बराबर होगा ठीक है 1024 बाइट के बराबर होगा और जहां 1024 ना मिलेगा वहां पर आप 1000 मार देना ओने प्रोक्स ठीक लास्ट प्रस्ट इने computer system software interpreter is used to translator of low-level language नहीं high-level language को बाले नन अब दीस तो आंसर क्या होगा high-level language को translate करने के लिए यूज होता है तो यह आपके questions answer रहे हैं जितने maximum हो सकते थे देखो repeat होने लगे हैं question वो मैंने आपको करा दिया बाकी आप लोग अगर उसको आप अच्छे से पढ़ लेते हो तो मुझसे नहीं लग रहा है कि आप लोग गलब करके आओगे ठीक है कोई समस्य है कोई दुख हो एक तीसरी PDF लगा दी गई हो उसको देख लेना कल यह वाली जो PDF है इसमें जो repetition है उसको हटवा के मैं इस question को भी लगवा दू अगर पूरी class की हो यह की हो तो मेरा मानना है कि आप 20 questions का आराम से पहुंच जाओगे